हम्म अच्छी आ रही है, थैंक यू। नहीं नहीं, परफ्यूम सीए में लगा, सीए लगाना है। लाइव चालू हो गया, देखना हो गया। Hello guys, welcome in our audit discussion. I am CA Kapil Goyal and today is our lecture number 3 for CA Inter Audit and Ethics. स्वागत है सभी बच्चों का आज के इस लाइव क्लास के अंदर, फेस टू फेस क्लास में। और जो जीडीपीडी वाले बाद में देख रहे हैं भाई, आपका भी स्वागत है। आप लेट लतीफ हो लेकिन कोई बात नहीं, आप भी स्टूडेंट हो इसलिए आपका भी स्वागत है आज के लाइव लेक्चर के अंदर। क्या हालचाल आप लोगों का? बढ़िया जी। ये एक दिन का ब्रेक बड़ा गंदा सा लगता है ना, है ना, कि क्यों है हमारे बीच ये ब्रेक, ये दूरी अच्छी नहीं लगती। ऐसा आपको भी लगता है, मुझे ही लगता है? कोई बात नहीं बेटा, जल्दी दूरियां खत्म हो जाएंगी। लो जी, लास्ट लेक्चर के अंदर प्लीज एक बार स्क्रीन लेके आइएगा भाइयों। लास्ट लेक्चर में कोई बताएगा हमने क्या क्या कर लिया? देखिए एक बार फटाफट से रिकैप करते हैं। पीछे वालों सब ठीक हो आप लोग? बिल्कुल, एक ही बच्चा बोल रहा है यस सर, बाकी ठीक हो भाई आप लोग? और उनकी बहनों, चलो उनसे ही पूछ लेते हैं, आप सब ठीक हो? <laughs> लो जी लो, I hope you all are doing good. ठीक है, बहुत अच्छे से, क्या बात है, तालियां बजाएंगे सीए अमन अब्रोल के लिए। बहुत बढ़िया जी अमन, बहुत बढ़िया कार्ड बनाया आपने। दिस वाज आई एक्सपेक्टिंग कि सभी स्टूडेंट बनाकर लाएंगे, बट आपने सुना कि मैंने बोला था कि चलो बना के लेके चलते, बहुत बढ़िया लिखा है आपने। सभी स्टूडेंट अपनी डेस्क पे अपना नाम कार्ड जरूर रखेंगे, नेम का कार्ड जरूर रखेंगे। लो जी, एक बार फटाफट से रिकैप करता हूं, आप फुल स्क्रीन पे आप मुझे लेकर आ सकते हैं विपिन भाई। <clears throat> सबसे पहले जब भी हम किसी क्लाइंट को स्टार्ट करते हैं, आप भी रिकैप करवाइएगा मेरे साथ साथ, तो आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट का AUDIT स्टार्ट कर देते हो या सबसे पहले हम कोई दूसरा स्टेप करते हैं? सर स्टेप नंबर वन के अंदर वी डू, एक काम करिए, कोई भी एक स्टूडेंट आए यहाँ पे और पूरा अपन डिस्कस करते हैं। कोई आएगा? रुक जा, हाँ तुम आ जाओ, चलो भाई माइक देना, देखेगा। और आज आपकी क्लास में एक मेहमान भी आने वाले हैं, मैंने बताया था ना, तो आप उनसे भी मिलेंगे।
लड़कियां फिदा ना हो जाएं बस उन पर, क्योंकि हर हर क्लास में यही होता है, सर उसका नंबर दिलवा दो प्लीज। नंबर नहीं देता हूं मैं, सुनिएगा ध्यान से बेटा। स्टेप माइक को पास रखना। स्टेप वन क्या होता है हमारे AUDIT के अंदर, ये बताइएगा।
सर सबसे पहले तो अपन लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को छूते नहीं है क्योंकि वो मैनेजमेंट
इधर आ जाओ। अब एक काम करेंगे प्लीज भाई, सुनिएगा ये क्या बोल रहे हैं। सबसे पहले
अपन फाइनेंशियल अपन जाते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का AUDIT करने, बट अपन उनको छूते नहीं है क्योंकि वो एक तो मैन
छूते नहीं है, ठीक है, हाँ, ठीक है, ठीक नहीं, ये कह रहा है सर शिष्य तो आपका ही हूं, तो ऐसे ही वर्ड निकलेंगे।
कबीर सिंह थोड़ी है सर,
हाँ ठीक है, छूते नहीं आगे।
मतलब छूते नहीं है उनको क्योंकि वो मैनेजमेंट के द्वारा बनाए जाते हैं। तो अपन लोग पहले सबसे पहले मैनेजमेंट की चीज़ों को चेक करते हैं जिसको अपन वॉक थ्रू कहते हैं। उस पर जैसे अपन लोग जाते हैं तो अपन लोग जो काम करने का मैनेजमेंट का तरीका होता है अपन उसको देखते हैं। उसमें सबसे पहले अपन लोग मैनेजमेंट का प्रोसीजर चेक करते हैं। अपन ने अब हाँ मतलब अंडरस्टैंड करते हैं, सॉरी प्रोसीजर को अंडरस्टैंड करते हैं।
प्रोसीजर अंडरस्टैंड करते हैं बेटा, चेकिंग वर्ड अपने को यूज, ठीक है। हम्म
उस अंडरस्टैंडिंग में अपन लोग जो जो मतलब मेनली जो हाई ज़्यादातर जो रिस्क होते हैं अपन वो देखते हैं और उन रिस्क को कंट्रोल कर मतलब उनको चेक करने के लिए कंट्रोल देखते हैं उनके।
बेसिकली वॉक थ्रू में तीन चीजें अंडरस्टैंडिंग की जाती है, क्या क्या? प्रोसेस, रिस्क एंड रिस्क को कम करने के लिए control.
प्रोसेस
At the time of walk through आप लास्ट डिसीजन मेकिंग में क्या देखते हो? वॉक थ्रू का लास्ट स्टेप आप क्या करते हो अंडरस्टैंडिंग के बाद?
अंडरस्टैंडिंग के बाद अपन लोग ये देखते हैं कि जो कंट्रोल्स हैं उनको डिजाइन किस हिसाब से करा जाता है।
डिजाइन इफेक्टिवली, डिजाइन एडिक्वेटली किया है या नहीं, क्योंकि अगर कंट्रोल का डिजाइन ठीक है तो हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे जो कि कौन सा होगा? Test of control.
control
Second step रहेगा हमारा टेस्ट ऑफ कंट्रोल। अच्छा एक बात बताइएगा, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आप सभी भी आंसर दीजिएगा, क्या हम क्लाइंट के हंड्रेड परसेंट कंट्रोल्स को चेक करेंगे?
तो सर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए रेलेवेंट होंगे अपन उनको चेक करेंगे।
किन कंट्रोल को जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए रेलेवेंट कंट्रोल होंगे उन कंट्रोल्स को हम लोग चेक करने वाले हैं। ठीक है जी, आपने कंट्रोल्स की चेकिंग स्टार्ट की, मान लीजिए कोई एक कंट्रोल फेल हो गया, अब क्या करने वाले हैं आप लोग?
ठीक है, अपन लोग अदर कंट्रोल चेक करेंगे जो उसके रिगार्डिंग होगा कि जैसे फोर फाइव सिक्स आपने एग्जांपल दिया था जैसे <clears throat> और सब जो सबसे पहले होता है जो सिक्स है जो कि अपन लोग जहाँ पे सी एफ ओ होता है या फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं जिनका चेकिंग होता है वहाँ पे जैसे अपन लोग को उनकी साइन नहीं मिले तो अपन लोग हो सकता है कि उस टाइम पे वो बिजी था, आपने एग्जाम्पल दिया था, या फिर उनकी जो मम्मी थी वो उनकी डेथ हो गई थी।
ठीक है, हाँ हाँ हाँ, तो आपने यहाँ पे पॉइंट ऐड करना है कि first will discuss with the management the reason of control failure.
Management
If the reason is justified we will document it and will will move forward. Otherwise अगर आपको रीजन जस्टिफाइड ना लगे तो जो आपने पहले बोला वो आएगा कि सर हम अदर कंट्रोल्स देखेंगे, जिसको टेक्निकल भाषा में मैंने क्या नाम दिया था, कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल्स देखेंगे, या फिर कुछ स्टूडेंट इसे बोल देते हैं अल्टरनेटिव कंट्रोल्स भी हम इसमें देख लेंगे, लेकिन जो सही वर्ड है वो क्या है, compensating control is the correct word to use here for the controls.
control compensating control
आपको कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल मिल जाते हैं जो कि उस रिस्क को कम कर रहा है, we will test them. अगर वो ओके निकल जाते हैं सारे, बहुत अच्छी बात है।
बहुत अच्छी बात है।
अदरवाइज अगर कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल भी खराब है तो क्या करेंगे आप?
अपन लोग अपन लोग उसको भी पहले डॉक्यूमेंट करेंगे और उसके हाँ उसके बाद
डॉक्यूमेंट करेंगे, ठीक है, रीजन डॉक्यूमेंट हाँ ठीक है, आप सही बोल रहे हो, रीजन डॉक्यूमेंट
उसके बाद अदर जो और, और जो डिटेल होगी उनकी चेक करेंगे जो कंट्रोल्स के रिगार्डिंग होगा।
कंट्रोल फेल हो गया, मैं कह रहा हूँ कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल फेल हो गया।
सर हाँ। ठीक है।
फाइनली एक रिस्क के अगेंस्ट को ये कंट्रोल था वो फेल हो गया, दूसरा कंट्रोल भी फेल हो गया। अब आपके दिमाग में क्या आता है, what will be your third step?
ठीक है। अपन अ, क्या क्या उसके बाद अपन सब्सटेंटिव प्रोसीजर यूज़ करते हैं।
मैंने कहा कंट्रोल फेल हो गया, इसके बाद मैंने आपको ये बताया था कि अगर इस तरह से कंट्रोल फेल हो जाए तो मैंने कहा था अब हम लेकर आएंगे रिपोर्ट को, किसको कहां पे डाल देंगे हम, रिपोर्टिंग के अंदर।
AUDIT
मैंने AUDIT रिपोर्ट नहीं बोला बेटा, मैंने हमेशा वर्ड क्या यूज किया है, रिपोर्ट। कोई ना कोई एक रिपोर्ट में जरूरी है जाएगा। एक और आप लोगों ने ऐड करवाया था रेजिग्नेशन। हालांकि एक कंट्रोल फेल होने पे आपको लगता है कि आप रिजाइन करके चले जाओ, तो वो रेजिग्नेशन तो बहुत ही एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन हो जाएगी, अदरवाइज हाँ रिपोर्टिंग यहाँ पे ठीक है। अब अगर सब पॉजिटिव रखें, कंट्रोल आपने सब चेक किया, सब सही मिला, तो यहाँ पे भी हम एक डिसीजन मेकिंग करेंगे। उसमें क्या निकालते हो आप, कंट्रोल टेस्टिंग के बाद क्या निकल के आता है?
अपन लोग कंट्रोल टेस्टिंग के बाद अपन जो जैसे अपन लोग की जो कंट्रोल्स हैं वो सारे सही निकल गए।
हाँ तो एक रिस्क निकलता है, वो रिस्क कौन सा होता है?
हाँ। अपना अ, क्या कहते हैं कंट्रोल रिस्क
Control risk. Control के बाद कौन सा रिस्क निकलेगा? या तो वो क्या होगा, लो या मीडियम या फिर हाई होगा।
कम होगा मीडियम या हाई
इसके बाद मैंने एक रिस्क आपके साथ और डिस्कस किया था, कौन सा रिस्क था वो बताओ?
इनहेरेंट रिस्क
इनहेरेंट रिस्क था। इनहेरेंट रिस्क किससे रिलेटेड होता है?
कंपनीज के अंदर से होता है।
बिजनेस से रिलेटेड, मैनेजमेंट से रिलेटेड, जो कि हमेशा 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 हर ऑर्गेनाइजेशन में आपको मिलेगा।
होता ही होता है।
तो वो रिस्क भी हम लोग क्या करेंगे, एसेस करेंगे। तो आपने दो तरह के रिस्क निकाल लिए, कौन कौन से risk?
कंट्रोल रिस्क और इनहेरेंट रिस्क।
Control risk, inherent risk. Now we are at this step number 3, और वहां पे हम कौन से स्टेप पे, 3 नंबर पे हम क्या करते हैं? पहले पे वॉक थ्रू हो गया, दूसरे पे टीओसी हो गया, तीसरे पे क्या करते हो?
अपन लोग उसमें अ, क्या कहते फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेकिंग करते हैं।
फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग करते हैं, नंबर की चेकिंग करते हैं। हमारे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में परचेज था जिसके अंदर लैक्स ऑफ ट्रांजेक्शन्स थी, तो 10,000 का वैल्यू था, 4 लाख ट्रांजेक्शन्स थी आपके एग्जाम्पल में।
हाँ। टू हंड्रेड कर टेन लाख कर टेन थाउजेंड करोड़ के ट्रांजैक्शन वो थे उसमें अमाउंट अमाउंट था फोर लाख के ट्रांजैक्शन थे।
तो यहाँ पे आप लोगों ने बताया कि सर अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आकर सैंपलिंग करना पड़ेगा।
करना पड़ेगा।
And for that sampling we want to use a software, उसको क्या बोलते हैं?
ऐसे आई आई आइडिया।
आइडिया। केपीएमजी में आइडिया। आइडिया को आप 4-5 चीजें देते हो, वो कौन-कौन सी होती है?
सबसे पहले तो अपन लोग ये देखते हैं कि अपन लोग डाल चीज की चल रहे हैं जैसे परचेज हो गया।
हाँ, परचेज का डेटा दिया आपने।
उसके बाद अपन ने उसकी मटेरियलिटी सेट कर दी। हाँ परचेज का डेटा।
परचेज का डेटा देते टाइम आप कोई टेस्टिंग करोगे डेटा के ऊपर? कौन सी टेस्टिंग थी वो?
हाँ कि वो कंप्लीटनेस आईपीए
आईपीई टेस्टिंग। सर हम आईपीई टेस्टिंग करेंगे, ये देखेंगे कि डेटा जो है आपका वो कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रिलायबल एंड रेलेवेंट है।
कंप्लीट है एक्यूरेट है।
बिल्कुल ठीक, आगे चलो। आपने भैया डेटा डाल दिया, अब क्या करोगे आप?
उसके अपन लोग ने मटेरियलिटी डाल दी उसके अंदर।
मटीरियलिटी। मटीरियलिटी क्या होती है?
मतलब कि
एक ऐसी ट्रांजैक्शन जो आपके लिए बड़ा ही वैल्यू रखती है, एक ऐसा नंबर जो हमारे लिए बड़ा ही उस नंबर के अंदर अगर इस तरह की गलतियां मिले, मतलब मटेरियल मिस्टेक्स, अगर मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स हैं, तो उससे किसी भी स्टेक होल्डर का डिसीजन क्या हो सकता है, इन चेंज हो सकता है।
चेंज हो सकता
तो दैट इज मटेरियल। तो कौन सा एक स्टैंडर्ड था जो हमें बताएगा कि आपको किसी S A three twenty, S A three twenty हमें बताएगा कि आपको किसी भी कंपनी की मटेरियलिटी कैसे कैलकुलेट।
ऐसे थ्री ट्वेंटी चेक करनी
तो आइडिया को आपने डेटा दिया, मटेरियलिटी दी, और तीसरे नंबर पे क्या दोगे,
अपन लोग उसको रिस्क देंगे उसके अंदर, और एक कंट्रोल
एक इनहेरेंट रिस्क, और पांचवी एक और एडिशनल चीज आप दे सकते हो, दैट इज मिनिमम सैंपल।
में जैसे हाँ।
ठीक है जी, आपने आइडिया को डेटा दिया, आइडिया आपको क्या निकाल के दे देगा, उस सैंपल को आप किसे भेज दोगे, हम उन सैंपल्स को सेंड कर देंगे किनको जी, क्लाइंट्स को।
सैंपल क्लाइंट्स को।
क्लाइंट को आपने रेलेवेंट पर्सन को सैंपल्स दे दिए, अब क्लाइंट आपको उनके क्या देगा, डॉक्यूमेंट, एविडेंसेस। यस और नो?
हाँ।
आप उन एविडेंसेस में क्या चेक करते हो?
सी वो
सीवोप। सीवोप नहीं बोलते बेटा, आपने टेक्निकल वर्ड बोलना है क्या, अजर्शंस।
assertions, assertions,
हम क्या टेस्ट करेंगे?
assertions,
अब आप बोलो सर कौन कौन सी assertions, then you can say कौन सी, सीवोप।
C C वो completeness,
C stands for completeness, A V C E A C E A A A accuracy, V valuation,
accuracy, valuation, V O A accuracy, valuation, O से अपना ऑब्लिगेशन, राइट, हाँ, प्रेजेंटेशन
obligation, right and obligation, and P से ये अजर्शंस हमें चेक करनी है। मैंने आपको एक और एड ऑन बात बताई थी कि ऐसा जरूरी नहीं है कि जो सैंपल निकलेंगे उन सबसे हमारी सारी अजर्शन चेक हो जाए, इसीलिए हम क्या करेंगे, सैंपल को चेक करेंगे प्लस अदर AUDIT प्रोसीजर्स, इनसे हम सभी अजर्शन पे कंफर्ट लेने वाले हैं।
मिलेंगे असर्शंस
दोनों ही अगर प्रोसीजर को मैं टोटल कर दूं, मतलब सैंपलिंग को मैंने बोला था TOD, that is test of detail, और अदर AUDIT प्रोसीजर दोनों को टोटल कर दे तो इन प्रोसीजर्स को क्या, substantive audit procedures.
सब्सटैंटिव प्रोसीजर, हाँ, details, substantive procedure
Substantive audit procedure से हम सभी अजर्शन पे कंफर्ट लेंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो हम बोलते हैं हमारे परचेज का एरिया क्या हो गया, कंप्लीट हो गया।
complete
यहां तक हमने डिस्कस किया था। अब आप जा सकते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप आए, ठीक है, बहुत अच्छा आपने पार्टिसिपेट किया, सभी लोग तालियां बजाएंगे।
sir.
अब एक और बात देखिएगा, ये दोनों ही क्लास के लेक्चर वन का और लेक्चर टू का हैंड रिटन नोट्स, मैंने लेक्चर टू में लैपटॉप सही से काम नहीं करा था, दोबारा से सही से थोड़ा फ्रेम करके आपके लिए Telegram पे डाला था, स्क्रीन प्लीज। तो आपको ये Telegram पे मिल गए थे, आपने अपनी नोटबुक में बनाया सेम कॉपी पेस्ट? नहीं? अच्छा जी, कितने स्टूडेंट्स ने बना लिया? ये पूरा मैं आपके लिए शेयर कर चुका हूं। कितने लोगों ने बना लिया? अच्छा, बाकी सब स्टूडेंट्स भी प्लीज बना लीजिएगा। डिटो कॉपी पेस्ट, आप अगर कुछ एड ऑन करना चाहें कर सकते हैं, माइनस कुछ मत करना। दो स्पाइरल आपको बनाने हैं, फर्स्ट क्लास में बताया था मैंने, दो स्पाइरल अब आपके पास हमेशा होने चाहिए, एक राइटिंग प्रैक्टिस का, दूसरा नोट्स का। मुझे बच्चे एक्सक्यूज देते हैं सर दूर दूर से आते हैं, वजन उठाकर लाना पड़ता है। स्कूल जाते थे, आपका बैग कितना भारी होता था आपको याद है? तब जब वहां पे आपको कभी दिक्कत नहीं हुई उस वजन उठाने से, तो सीए कोर्स में आपको दिक्कत क्यों होने लग जाती है?
नहीं होती ना? नहीं होनी चाहिए। वो इसलिए क्योंकि मैं कभी भी आपके नोट्स देख सकता हूं कि बेटा चलो आज आप अपने नोट्स दिखाओ, तो आप ये नहीं कहेंगे सर नोटबुक घर पर है। इसका मतलब ये है कि आप घर पर हो, आप यहां क्लास में नहीं हो। यहां तक किसी स्टूडेंट को कुछ पूछना है अभी तक? मटीरियलिटी बेटा एक ऐसी चीज है, दो एग्जांपल दिए थे शायद आपने मिस कर दिए वो। मटीरियलिटी एक ऐसा नंबर है जिससे किसी एक यूजर का कोई डिसीजन चेंज हो जाए। अब रिलायंस के यूजर का डिसीजन एक अलग अमाउंट से चेंज हो सकता है और एक छोटी कंपनी के यूजर का डिसीजन किसी एक अलग अमाउंट से चेंज हो सकता है। तो मटीरियलिटी हर कंपनी की अलग अलग होती है, कैसे निकालनी है वो हमें एक नया स्टैंडर्ड है, जैसे आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है ऐसे ही हमारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड है। कौन सा स्टैंडर्ड है? 320, वो हमें बताएगा मटीरियलिटी को कैसे कैलकुलेट करना है। यहां तक सबको क्लियर है भाई? मैं हर क्लास के साथ साथ पूछूंगा, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है? हाँ जी। नहीं, जरूरी क्यों नहीं है? आप एक बात बताइएगा, आइडिया ने कितने सैंपल निकाले थे आपके लिए? 300। क्या सर जरूरी है मैं 300 को चेक करूं? शाम को सर एक मीटिंग है मेरी, मैं 200 करके काम चला लूं? वाई? आपको एक सॉफ्टवेयर बोल रहा है these are the 300 relevant sample जो कि उस अकाउंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो सैंपल आप कैसे छोड़ सकते हो? आप एक सैंपल भी नहीं छोड़ सकते। ठीक है जी, चलिए जी आगे बढ़ेंगे। आज मैं थोड़ा सा थ्योरेटिकल कंटेंट करवाऊंगा आपको, फिर बीच में प्रैक्टिकल आएगा, फिर थ्योरेटिकल आएगा। जो हमारा चैप्टर 1 है, मैंने जो फाइल ये चैप्टर 1 की पीडीएफ मिल गई सभी को, Telegram पे शेयर्ड है, अभी मत निकालना, कोई कोई जरूरत नहीं है, क्लास के बाद आप आराम से Telegram चैनल से ले लेना। ये अभी ड्राफ्ट फाइल है, इसके साथ लिखा हुआ है ड्राफ्ट। ड्राफ्ट का मतलब ये होता है कि अभी चैप्टर फाइनल, तो आप सिर्फ पढ़ाई करने के लिए इसे यूज करेंगे अभी। तो लीजिए, जय श्री गणेश बोलते हुए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आपने डेफिनेशन रीड किया था लास्ट क्लास में, एक बार दोबारा रीड करेंगे मेरे लिए। क्या बोलता है? An audit is an independent examination of financial information of an whether profit oriented or and irrespective of its size or legal form, when such an examination is conducted with a view to express an opinion thereon. Sir याद करनी है क्या ये? नहीं बेटा, इसको रीड करना है। मैं हर कंसेप्ट के साथ बताऊंगा। आर और एल, एल का मतलब लर्न करना है, लेकिन एल का मतलब ये नहीं है कि एज इट इज लर्न करना है। कीवर्ड हाईलाइट करवाऊंगा, बस वो कीवर्ड आपको पता होने चाहिए, लैंग्वेज आप अपने हिसाब से फ्रेम कर लो। ठीक है, कुछ बच्चे जैसे मुझसे पूछते हैं कि सर ओन्ड लैंग्वेज या बुक लैंग्वेज, आपके मन में आता है ये सवाल? हाँ, कि सर ओन लैंग्वेज में लिखूं या बुक लैंग्वेज में लिखूं? भाई तू इंग्लिश में लिख, और वो कीवर्ड यूज करते हुए लिख। पाजी कह रहे जी मैं तो सरदार हूं, खर्चा वर्जा करके हम बात करते हैं, तो लिख दूं अपनी ओन लैंग्वेज में, लिख दोगे पाजी? नहीं जी। एज इट इज आपने बुक को भी कॉपी नहीं करना। एज इट इज अगर मैं मान लो मैं हरियाणा से हूं तो मैं अपनी वाली पे आ गया तो पेपर चेक करने वाला तो वैसे ही सो दे देगा। तो आपने ना अपनी भाषा भी यूज नहीं करनी, और आपने किताब की तो आप लिख ही नहीं पाओगे, तो आपने बैलेंस करके चलना है। नॉर्मल इंग्लिश लिखनी है, बिल्कुल जनरल भाषा, कीवर्ड जो है बस उसके साथ आपको लैंग्वेज फ्रेम करनी है। हमारे पास एक, एक और कैटेगरी का बच्चा है, वो कहता है सर मेरे को इंग्लिश भी नहीं आती है, तो मैं क्या करूं, मैं वो व्हाट्सएप मैसेज की तरह लिख दूं एम ए आई? <laughs> नहीं बेटा जी, आपके लिए अब एक नया काम है, जिन बच्चों का इंग्लिश में हाथ तंग है, कि आपने ना हर कंसेप्ट के नोट्स बनाने ही बनाने हैं, ठीक है। जिस तरह से मैं बताऊं, सिर्फ हेडिंग और सिर्फ पॉइंट, ताकि आप पेपर में लिख पाओ। अदरवाइज आपको कंसेप्ट तो आता होगा बट आप उसे लिख नहीं पाओगे। आपको पता सब है, लिखो, बट आपको ग्रामर ही नहीं आती, तो आप फ्रेम नहीं कर पाओगे। तो ये आपको अपने अंदर एक सॉफ्ट स्किल इंप्रूव करना पड़ेगा, एक लैंग्वेज को अपने अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, इंप्रूव करना पड़ेगा। चलिए जी, पहला ही वर्ड क्या आता है, an audit is an independent examination. ये इंडिपेंडेंट क्या है आप बताइए मुझे, हैंड रेस करके आपने अपना जवाब देना है। व्हाट इज इंडिपेंडेंट, कोई बताएगा? हाँ जी, जिस भी कंपनी का वो AUDIT कर रहा है उसमें उसका किसी भी तरह का इंटरेस्ट नहीं है, ये बोल रहे हैं। ठीक है जी, वो इंडिपेंडेंट है, उसका किसी भी तरह का फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं है। और बताइए। अनबाइस्ड है सर। अनबाइस्ड क्या होता है भाई? अच्छा, और कुछ? अनबाइस्ड का मतलब क्या है? ये निकाल दूं क्या मैं? बड़ी गर्मी सी लग रही है, निकाल दूं? भाई मैं सिर्फ ऊपर का निकाल रहा हूं, इतना फील मत लो। ओए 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 ओए, मोटा पेट नहीं दिखा रहा मैं। क्या आप बोलो भैया, आज तो बनिए का पेट देखेंगे। <laughs> हाँ जी, क्या कह रहे हैं, क्या बोल रहा है मेरे भाई? लो जी, क्या कहता है, an audit is an independent examination. यहां इंडिपेंडेंट क्या है जी? आपने कहा जी कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, और, और बताओ, मैं आप ही की बातें लिख लेता हूं आराम आराम से। फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, आपने कंसेप्ट खत्म करना है फिर मैं स्टार्ट करूंगा। हाँ बेटा बोल, सुन रहा हूं। किस तरह का दबाव?
देखो ये मैंने कहा ना, ये हमारी इंग्लिश तंग है, तो भाई ने क्या कहा, पेपर में मैं क्या लिखूंगा, किसी तरह का दबाव नहीं होना चाहिए। भाई मेरे को थोड़ा सही करना, स्क्रीन से हटाना नहीं, स्क्रीन से हटाने का मतलब इधर साइड। आपने पहले कहा फाइनेंशियल इंटरेस्ट, हाँ जी, कोई कुछ लिखेगा नहीं साथ साथ, ठीक है। हाँ जी, दबाव मतलब इंग्लिश में बोल थोड़ा इसको, इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। और बाइसनेस, और कुछ रिलेटिव। तो आप ये कहना चाह रहे हो कि आपको अपना काम अपने हिसाब से करना है, अकॉर्डिंग टू योर जजमेंट करना है, यस और नो। आपने मैनेजमेंट के हिसाब से किसी भी तरह का कोई काम नहीं करना है। दूसरा, आप ये कहना चाह रहे हो कि आपका किसी भी तरह का कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आप कहां पढ़कर आए हो, कहां पढ़कर आए हो, लॉ में पढ़कर, पढ़कर आए हो लॉ में, लॉ में। अरे सर मैंने तो लॉ ही नहीं पढ़ा, वापस चला जाऊं क्या? ना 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 ना, इतना कोई दबाव नहीं अपने को, फीस दे दी तूने, लॉ का कोई लेना देना नहीं है, नहीं भी पढ़कर आए हो तो अपन कंसेप्ट एक्सप्लेन करेंगे। देखिए आपको पता है कि हम फाइनेंशियल पे साइन करने वाले हैं, और जैसे ही चार्टर्ड अकाउंटेंट फाइनेंशियल पे साइन करता है, अपनी AUDIT रिपोर्ट बनाता है, तो इसका मतलब ये है कि उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट की क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है। यस और नो? जो उसको यूज करने वाले हैं, users of the financial statement, क्या अब वो इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे रिलाय करेंगे, ट्रस्ट करेंगे, उनका रिलायबिलिटी और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया इसको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ने क्या किया है, AUDIT किया है। अगर वो और फिर उस यूजर को बोला जाए कि तेरा कॉन्फिडेंस बढ़ गया, वो कहेगा हाँ जी। क्यों? क्योंकि एक सीए ने साइन किया है। फिर बाद में ये बोला जाए कि वो सीए ना उसी कंपनी का दामाद था भैया, उन्होंने उसी की कंपनी की बेटी के साथ क्या कर रखी है, शादी कर रखी है, तो उसका विश्वास टूट जाएगा। अगर वो उसे बोला जाए कि ये अकाउंटिंग का जो तू AUDIT कर रहा है, ये अकाउंटिंग भी उसी सीए ने की है, मतलब बनाया भी उसी ने है, चेक भी उस, तो उसका कॉन्फिडेंस रहेगा। तो इसीलिए एक रूल बनाया गया इंडिपेंडेंस, कि भैया आप अगर इस किसी भी कंपनी का AUDIT कर रहे हैं तो आपका उस कंपनी के साथ किसी भी तरह का लेना देना अदर देन दिस AUDIT, क्योंकि अगर आप किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन करते हो, किसी भी तरह के रिलेशन फॉर्म करते हो, उस कंपनी के शेयर्स में डील करते हो, या उस कंपनी का कोई कंसल्टेंसी बिजनेस आप साथ साथ कर रहे हो, तो ऐसा हो सकता है कि आप बाइसनेस में काम करो। हाँ या ना? अगर मान लीजिए कंपनी कहती है कपिल साहब आप हमारा स्टैट AUDIT कीजिए, मैंने कहा बिल्कुल करेंगे, कितने पैसे दोगे? उसने कहा आप हमारी स्टैट AUDIT की फीस 20 लाख रुपए लेना। मैंने कहा जी बहुत अच्छी बात है। कुछ टाइम के बाद मेरे को वहां पे कोई मिसस्टेटमेंट्स मिलती है। मिसस्टेटमेंट का मतलब समझ रहे हो, कुछ डिफरेंसेस मिल रहे हैं, जैसा होना चाहिए था वैसा।
कंपनी कहती है यार मैटर सोल्व करो ना, मैंने कहा कर देते हैं, पचास लाख लगेंगे। उसने कहा यार हम तो सारा काम एक नंबर में करते हैं, तुम्हें पचास लाख दो नंबर में कैसे दें? समझ रहे हो मेरी बात भाई? ये दो नंबर और एक नंबर समझते हो? ये वो वाला एक नंबर दो नंबर नहीं है जो आप रोज, एक नंबर का मतलब व्हाइट मनी, दो नंबर का मतलब ब्लैक मनी। वो कह रहा है यार हमारा तो पूरा बिजनेस ही एक नंबर में कर रहे थे, ठीक है हमने थोड़ी गड़बड़ की हुई है, लेकिन तुम पचास लाख मांग रहे हो, हम तुम्हें कैसे दें, हमें तुम्हें, हम तुम्हें ब्लैक मनी कैसे दें? मैंने कहा एक काम करो, ब्लैक में मत दो, व्हाइट में दो। AUDIT फीस तो बीस लाख है, एक काम करो तुम मुझसे कोई कंसल्टेंसी ले लो और मैं तुम्हें उस कंसल्टेंसी का बिल कितने का दे देता हूं, पचास लाख का अलग से, तो तुम मुझे पचास लाख दे दो। उसने कोई गड़बड़ की यहाँ पे? नहीं, लेकिन हमारा आईसीएआई कहता है दिस इज रॉन्ग, आप AUDIT के पैसे ले रहे हो कितने, और आप दूसरा जो काम कर रहे हो उसके पैसे ले रहे हो कितने, पचास। इसका मतलब बेटा कहीं ना कहीं तुमने कहां गड़बड़ की होगी, AUDIT के अंदर गड़बड़ की होगी, इसलिए तुम उसका दूसरा काम नहीं कर सकते। और अगर कोई ऐसा काम है जो अलाउड है, कुछ काम ऐसे होते हैं जो मैं स्टैट AUDIT के साथ साथ कर सकता हूं, जैसे कि टैक्स AUDIT, तो उनकी जो फीस है ना वो हमेशा मेरी स्टैट AUDIT से क्या रहेगी, कम रहेगी। ये सब रूल्स क्यों बनाए गए बताओ, ये सब रूल को क्यों बनाए गए? टू प्रोटेक्ट द इंडिपेंडेंस, कि भैया इंडिपेंडेंस हमेशा क्या रहे, सिक्योर रहे, कभी भी कोई फ्रॉड ना हो, कोई दिक्कत ना हो, इस वजह से ये सारे रूल्स बनाए गए हैं। लेकिन साथ ही साथ ना फिर आईसीएआई को एक और चीज नजर आई। आप लोग लॉ पढ़कर आए हो, आपके टीचर ने बताया होगा दिस इज लॉ, बट उन्होंने ये भी बताया होगा कि इसको ब्रेक कर देते हैं लोग, हाँ या ना? तो इसका मतलब अगर इंडिया में कानून है तो उसको कानून को कैसे तोड़ना है, और वो भी लीगली, उसमें भी आप बहुत होशियार हो। जैसे कि एक कंपनीज एक्ट के अंदर एक रूल आता है बेटा कि ऑडिटर ना कंपनी के शेयर होल्ड नहीं कर सकता। अगर आप करते हो होल्ड तो आप उस कंपनी के ऑडिटर नहीं बन सकते। ऐसा नहीं है कि सीए शेयर नहीं, चार्टर्ड अकाउंटेंट खरीद सकता है, बट अगर आप उस कंपनी का AUDIT कर रहे हो तो आप नहीं ले सकते। यस और नो? मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, हम हमारी गर्लफ्रेंड को खरीदवा देंगे। क्यों? गर्लफ्रेंड कब से रिलेटिव हो गई? साले चतुर, गर्लफ्रेंड कब से हुई? नहीं हुई ना, खरीदवा देगा ना। या फिर तू कह रहा है ठीक है रिलेटिव की डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है, उसमें जो नहीं आ रहा होगा हम उससे खरीदवा देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं बोलूं कि दिस इज इंडिपेंडेंस, आप कहोगे ओके आई एम इंडिपेंडेंट। आप क्या बोलोगे? Okay ji I am independent but still I am not, क्योंकि आप उसे ब्रेक कर रहे हो। तो आप मुझे एक बात बताइएगा भैया, फुल स्क्रीन आप एक काम करो मुझे ले आओ दो मिनट के लिए। आप एक बात बताइएगा, क्या अगर मैं सिर्फ रूल बना दूं और आप उन रूल्स को फॉलो कर लो तो आप इंडिपेंडेंट कहलाओगे?
बताओ। नहीं। अभी आप सिर्फ लॉ पढ़कर आते हो, लॉ कहता है ये प्रोविजन पूरा करो and you are complied with the situation. Even law में एक और चीज पढ़ाई जाती है, अगर मान लीजिए आप होल्डिंग कंपनी के सब्सिडरी में अगर आपको ऑडिटर बनना है, वहां पे कोई आपका रिलेटिव है तो आप ऑडिटर बन सकते हो अकॉर्डिंग टू लॉ, लेकिन in real life the answer will be no, क्योंकि हम सिर्फ लॉ नहीं देखते रियल, रियल लाइफ के अंदर, हम सिचुएशन देखते हैं क्या है, जिसको आप सब्सटेंस ओवर फॉर्म बोलते हो। अगर वहां पे मुझे नजर आ रहा है कि भैया ये बंदा तो इंडिपेंडेंट, तो वो फिर वो काम नहीं कर पाएगा। तो आपने मुझे बताया कि भाई साहब सिर्फ लॉ की रिक्वायरमेंट पूरा कर देना इंडिपेंडेंट नहीं है, तो फिर क्या है इंडिपेंडेंस? क्या है फिर इंडिपेंडेंस? क्या कोई मुझे बोल सकता है ये तीन काम कर लो आप इंडिपेंडेंट हो? नहीं। इसका मतलब इंडिपेंडेंट को डिफाइन करना पॉसिबल है क्या? आप बताओ, आप बोलो कि सर ये चार रूल फॉलो कर लो आप इंडिपेंडेंट हो, तो फिर इंडिपेंडेंस कैसे इंश्योर किया जाए? आप बताइएगा, सोच कर बताइएगा, फिर इंडिपेंडेंस कैसे इंश्योर किया जाए? हम्म, किसकी जजमेंट? एक ऑडिटर को इंडिपेंडेंस इंश्योर करना है, कैसे करेगा? देखिए, क्या ये मानते हो अगर मुझे इंडिपेंडेंट रहना है तो ये भी मुझे डिपेंड, डिसाइड करना है कि क्या मैं इंडिपेंडेंट रहना चाहता हूं, और नहीं भी रहना है तो कोई मुझे रोक नहीं सकता। आईसीएआई ने मिनिमम गाइडलाइंस दे दी कि आप इनको फॉलो कर लो तो आप टेक्निकली इंडिपेंडेंट हो, बट आप एक्चुअली रहना चाहते हो या नहीं वो किस पे डिपेंड करता है? आप पर ही डिपेंड करता है। तो इंडिपेंडेंस जो एक कंसेप्ट है ना, इसको डिफाइन करना possible, it is a concept of mind, it is a concept of mind and appearance. किताबें बंद रहेंगी सबकी अगर किसी के पास कुछ है तो। माइंड कैसे जी? अगर मैं अपने माइंड से हमेशा इंडिपेंडेंट रहना चाहता हूं, सारा काम सही तरीके से करना चाहता हूं, ऑनेस्टी के साथ करना चाहता हूं, तो क्या कोई मुझे रोक सकता है क्या? नहीं। I am independent. Yes और नो? यस और नो? एक होता है you should be independent in appearance. सुनिएगा, एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं इसके लिए। मान लीजिए आप चार लोग या छह लोग, आठ लोग सीए बन जाते हो, ठीक है जी, और दो चूजे चले गए आप में से, जैसे अमन भाई, भाई तुम कैसे कैसे इशारे करते हो यार, वो कह रहा है मोबाइल तो ऐसे भी हो सकता है ना। देखिए आप मान लीजिए अमन और प्रिया ये चूजे हैं, मतलब ये आर्टिकल्स हैं, और यहाँ के आठ लोग सीए बन गए। फ्राइडे का माहौल है, they are working with the KPMG, cyber hub में इनका ऑफिस है, बिल्डिंग नंबर एट में, बिल्डिंग नंबर टेन में।
फ्राइडे मतलब एक पार्टी वाली इवनिंग, इन्होंने क्लाइंट का काम खत्म किया और ये मचान पे जाके बैठ जाते हैं। आप लोग फेमिलियर है व्हाट इज मचान? नहीं? मचान बेसिकली जैसे आप साइबर हब वगैरह से बाहर निकलोगे, गुड़गांव में एक नया कंसेप्ट चलता है, बाहर ठेका, साइड में काइंड ऑफ रेस्टोरेंट जिसमें अच्छा म्यूजिक होता है, ओपन टाइप होता है, ठीक है, जैसे नाइट राइडर बड़ा फेमस है वहां पे। तो ये वहां पे जाके बैठ गए, बढ़िया म्यूजिक चल रहा है, इन्होंने बढ़िया बियर वियर मंगवाई, खाना वाना मंगवाए, आराम से खाना खा रहे हैं ये, और उन्हीं के साथ पार्टनर भी बैठा हुआ है, मैनेजर भी बैठा हुआ है, चूजे भी बैठे हैं और सीनियर्स भी बैठे हुए हैं। थोड़ी देर के बाद ना एक चूजा भड़क जाता है, ये क्या है, क्या मतलब गाली वाली भी निकलती है उसके साथ, दारू पी रखी है ना उसने, कि भैया हमें सिर्फ दस हजार दे रहे हो भैया, इस सीए को कुछ नहीं आता है, इसको तुम डेढ़ लाख रुपया दे रहे हो, ये काम सारा मुझसे करवाता है, ये क्या है। फिर थोड़ी देर में सीनियर का भी दर्द भटक के निकल के आता है कि भैया देखो हम रिलायंस का AUDIT कर रहे हैं, उस पे तो उन्होंने फिक्स एसेट्स में ये किया हुआ है, अभी वो सबवे को एक्वायर कर रहे हैं, फलाना फलाना, वो सब बातें कर रहे हैं। साइड में मेरे जैसा कोई एक इंजीनियर बैठा हुआ था जो बेसिकली बड़ा ही इंटरेस्टेड होता है स्टॉक मार्केट के अंदर, and I also deal with the Reliance, ठीक है। तो जैसे ही मैंने देखा भाई रिलायंस का कोई डिस्कशन चल रहा है और कुत्तों के जो होते हैं ना पट्टे, वो ऑलरेडी उनके गले में पड़े हुए थे, तो मैंने ऐसे नजर हिलाया, अच्छा केपीएमजी मतलब ये कौन है साले, ऑडिटर हैं, हाँ या ना। तो मैंने इनके पट्टे देखे, मैं गया, मैंने कहा एक्सक्यूज मी। अब भंड होते हैं उस टाइम सब भाई लगते हैं, हाँ तू मेरा भाई है भाई बैठ जाओ, अरे बैठ यार तू दारू पी भाई आज तू। वो बैठ जाता है आराम से, उन्हीं का खाना खा रहा है, उन्हीं की दारू पी रहा है उस टाइम। वो कहता भाई क्या हुआ, बड़े दुखी लग रहे हो। अरे यार रिलायंस कंपनी ने यार सब एक्वायर कर रहे हैं, उनकी वैल्यूएशन गलत है, ये गलत है, वो गलत है। ऐसे वो दो तीन घंटे मजे करता है। जाते टाइम बिल आता है, जनरली कंपनी, हम तो क्लाइंट पे डालते हैं सारा बिल, मजे हमने किए, बिल बेसिकली मैं पे कर रहा हूं लेकिन एक्चुअली मैं नहीं पे कर रहा, कल पे कर कौन करेगा, क्लाइंट। वो कहता है रुक जाओ आज बिल तुम्हारा भाई पे करेगा, इंजीनियर, जिस साल जो साला रिक्शे से आता है, उसने बिल पे किया। मैंने कहा क्या बात है। और फिर वो कहता है कितने बड़े जुजू थे, मेरे को कितनी बढ़िया इंफॉर्मेशन देकर चले गए ये लोग इंडिपेंडेंट, जबकि इन्होंने कोई गलत काम नहीं किया। किया क्या कोई उन्होंने गलत काम? दे आर एक्चुअली इंडिपेंडेंट, उन्होंने कोई भी कंपनी से फायदा नहीं उठाया, बट उनको देखकर कोई भी एक पर्सन ये कंक्लूड कर सकता है क्या भैया कि ये लोग इंडिपेंडेंट नहीं है। इसीलिए ऑडिटर को बोला जाता है कि आप अगर इंडिपेंडेंट रहते हो तो आपको इंडिपेंडेंट रहना है किससे?
अपने माइंड से कि भाई मैं भी किसी तरह का कोई गलत काम, क्योंकि इंडिपेंडेंट को डिफाइन करना तो पॉसिबल, और आपने इंडिपेंडेंट रहना है किस तरह से अपने अपीयरेंस में। दो चीजें, independence of mind and independence in appearance. अगर आप ये दो तरह से इंडिपेंडेंट रहते हो तो आप इंडिपेंडेंट हो, अदरवाइज आप इंडिपेंडेंट नहीं हो। प्यारा सा एक छोटा सा कंसेप्ट रीड करेंगे आपके साथ, ठीक है? देखेगा, बुक किसी के पास नहीं है, ये पीडीएफ मैंने डाल दी है, प्लीज आप इसकी समरी या इसको अपने कॉपी पेस्ट कर लेना नोटबुक के अंदर। <clears throat> स्क्रीन दिख रही है सबको? अभी चेक करो please. Screen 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 नहीं आ रही क्या? देखना यार। <clears throat> रिस्टार्ट करोगे? <clears throat> सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ेगा क्या आपको? तो फिर आगे के कंसेप्ट करवा दूं तब तक, है ना? क्या कह रहे हो? अभी नहीं यार, देखो यार जल्दी हो जाए तो बताओ। <clears throat> नहीं वो फिर क्लास में रिकॉर्ड होना चाहिए ना सब, अगर दिल है तो, पर्सनल प्रोफेशनल व्हाटएवर। हाँ नहीं नहीं वो नहीं, और कुछ कुछ भी पूछ लो यार, ताकि आप लोगों का टाइम स्पेंड हो जाए, फालतू की बातें नहीं। आ गया, थैंक यू। वो आप स-, आशीष कालरा सर से पूछोगे, वो उनके सब्जेक्ट से रिलेट करके बताएंगे। मैं अगले टीचर का मजा नहीं खराब करूंगा ना यार। लो जी लो, स्क्रीन दिख रहा है आपको, प्लीज देखिएगा, बहुत तसल्ली से पढ़ेंगे हम, ठीक है। ये आपके फाउंडेशन में भी था ये कंसेप्ट, इंडिपेंडेंस का कंसेप्ट कहीं नहीं पढ़ा आज तक। लो जी कोई बात नहीं, तसल्ली से रीड करेंगे। हेडिंग क्या है? Independence of auditor. भाई मैंने ध्रुव ऐड बंद कर दी थी, शायद ना हुई हो तो बाद में देखते हैं, अभी लीजिएगा। सबसे पहले हम कहते हैं मीनिंग क्या है। अगर एक जो बुक्स में लिखा गया मीनिंग है वो क्या है, देखिए क्या कहता है, to define independence precisely is not possible. सबसे पहले इसने बोल दिया इंडिपेंडेंस को डिफाइन करना प्रिसाइसली पॉसिबल नहीं है, since independence is a state of mind and personal character. ये बात याद रहेगी। आगे कहता है according to the guidance note of the ICAI. सबसे पहले तो डिस्कस कर लेते हैं sir what is this guidance note. पहले आपके सिलेबस में था बट आईसीएआई ने अभी हटा दिया, तो मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना के दे दिए, आपको स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग बनाकर दे दिए हैं, और भी बहुत सारे गाइडेंस हमारे लिए है, जैसे डीटी के रूल्स, आईडीटी के रूल्स, जीएसटी के रूल्स। क्या आपको लगता है कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट जब सीए बन जाता है, हम ही लोग कंपनी में काम करते हैं और हम ही उन कंपनीज का क्या कर रहे हैं, AUDIT भी कर रहे हैं। तो एक सीए को जब कोई नया लॉ आता है, जब कोई नया रेगुलेशन आता है, तो उसे दिक्कत फील होगी कि इसे कैसे अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, दिक्कत होगी या नहीं होगी। तो आईसीएआई की काउंसिल क्या करती है, जो आईसीएआई है वो क्या करता है, एक गाइडेंस लेकर आता है कि इस फिक्स एसेट्स को, मान लीजिए कोई नया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आया, आपको इंप्लीमेंट कब करना है, कैसे करना है, हम आपको एक गाइडेंस दे देते हैं। उस गाइडेंस को आप लोग फॉलो करो और अपने काम को कर लो। These are the best ways of doing work. अगर मैं किसी गाइडेंस नोट को फॉलो नहीं कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है बताओ। आईसीएआई कह रहा है मैं आपको बेस्ट तरीका बता रहा हूं इस काम को करने का, आप कह रहे हो नहीं नहीं गाइडेंस है, नाम में ही क्या है गाइडेंस, तो मैं मानू या तो अगर मैं आईसीएआई की गाइडेंस को नहीं फॉलो कर रहा हूं तो आप बताओ इसका मतलब आपके पास कोई ना कोई बेटर वे होगा ना काम करने का, तो वो आपको डिफाइन करना होगा कि we are not following this guidance note because we have followed this method, जो भी बेस्ट मेथड है।
तो आईसीएआई गाइडेंस नोट इशू करता रहता है। तो आईसीएआई ने इंडिपेंडेंस के ऊपर भी गाइडेंस नोट दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि अभी अभी हमने डिस्कस किया ना, सिर्फ लॉ में इंडिपेंडेंस को डिफाइन कर देना इंडिपेंडेंस नहीं हो पाएगा। तो आईसीएआई ने कुछ कंडीशंस और दे दी है वहां पे कि भैया अगर आपका कोई भी रिलेटिव, कोई भी किसी भी तरह का इंटरेस्ट, चाहे किसी होल्डिंग की सब्सिडरी या किसी भी तरह की कंपनी में क्यों ना हो, जहां पे आप कंट्रोल कर सकते हो, जहां पे सामने वाला आपको कंट्रोल कर सकता है डायरेक्टली, और तो भी आप ऑडिटर नहीं बन सकते। तो बेसिकली जिस तरह की सिचुएशन लॉ में कवर नहीं थी वो हमारे कहां पे कवर हो गई, कहां पे कवर हो गई? गाइडेंस नोट में। तो क्या कहता है, according to the guidance note of the ICAI, एक लाइन ली हमने वहां से, independence of auditor. Independence imply that the judgment of a person is not subordinate to the wishes or direction of another person who might have engaged him. जिसने आपको काम दिया आप उसके हिसाब से किसी भी तरह का काम नहीं करोगे। ये बड़ा छोटा सा एक सिंगल लाइन हमने कहां से ली, guidance. It's it plates that independence, repeat line है, is a condition of mind and personal character and should not be confused with the visible standards of independence. भैया ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, you want to be independent. और देखिए जो वर्ड मैं हाईलाइट कर रहा हूं इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई समरी बना रहे हो तो बस उसमें ये वाले वर्ड्स जाने चाहिए, बाकी कंटेंट आप स्किप कर सकते हैं। अब आते हैं व्हाट इज इंडिपेंडेंस। पहला है इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड। क्या कहता है? द स्टेट ऑफ माइंड। मैं पहले इंग्लिश रीड करूंगा, यू हैव टू डिसाइड कि आपको समझ आई या नहीं आई। The state of mind that permit the provision of an opinion without being affected by influences, allowing an individual to act with integrity, exercise objectivity and professional, professional skepticism, skepticism and professional skepticism. And रुक जाते हैं यहाँ पे, आपको तीन वर्ड दिखे यहाँ पे। Number 1 integrity, number 2 objectivity, number 3 skepticism, professional skepticism. What is integrity? Honesty, आप नीचे लिख सकते हो ऑनेस्टी। ऑब्जेक्टिविटी, ऑब्जेक्टिविटी आपको अपना काम अपने हिसाब से करना है, किसी दूसरे के हिसाब से नहीं करना है, इन्फ्लुएंस नहीं होना है, आपकी अपनी जजमेंट आपकी जजमेंट है। यहां पे ऑब्जेक्टिव का मतलब ये नहीं है कि आप अपना ऑब्जेक्टिव अचीव करें, यहां पे ऑब्जेक्टिव का मतलब है कि जो काम जिस तरह से होना चाहिए उसी तरह से आपने करना है, किसी दूसरे के हिसाब से नहीं करना। And third word is professional scepticism. What is this scepticism? हमारे एक बहुत अच्छे टीचर हैं, वो अपनी क्लास में बोलते हैं, हम इस वर्ड को बोलते हैं स्केप्टिसिज्म। और वो आदमी पता है कौन है? वो चलो चल के बोलता है ऐसे, कौन?
विजय सारडा जानते हो आप लोग? एक मेरे बहुत अच्छे प्यारे दोस्त हैं, जब मैंने उनको पहली बार मैं पढ़ा रहा था वो मेरी क्लास में ऐसे ही एक स्टूडेंट की तरह बैठे हुए थे मेरे दूसरे बैच में। मैंने बोला प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म, वो आदमी नीचे लेट गया। मैंने कहा भाई क्या हुआ? कह रहा पता नहीं मेरे दिमाग में क्या आ रहा है। एक्चुअली पागल है वो। इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड। दोबारा अब इस लाइन को दोबारा पढ़ना तीनों। Now what is professional scepticism? In audit professional scepticism का मतलब है कि आपको ना हमेशा क्वेश्चंस पूछने हैं। इसको आप दूसरी भाषा में बोल सकते हो क्वेश्चनिंग माइंड। कैसा माइंड? Questioning mind. क्लाइंट आपको कुछ बता रहा है, सुन लो, सिर्फ सुन के ये मत बोलो हाँ भाई सही है। आपने हमेशा क्या कोशिश करनी है, उसमें क्वेश्चन पूछने हैं। आपने अपने दिमाग को चलाना है, क्वेश्चनिंग माइंड होना चाहिए आपका। कैसा माइंड होना चाहिए? तो इस लाइन को दोबारा पढ़ेंगे एक बार, इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड को, और अब आपने बताना है कि अब आपको समझ आई गया। The state of mind that permit the provision of an opinion without being affected by influences, allowing an individual to act with integrity, objectivity and क्या हो रहा है भाई आज ये, and professional skepticism। हाँ स्केप्टिसिज्म। यार भाई आप ये केबल में कोई दिक्कत है क्या है? फिर से चला गया, आ रहा है टचवुड। देखो जी, किसी को समझ आया लैंग्वेज? देखिए कहता है कि एक ऑडिटर को ना हमेशा माइंड से इंडिपेंडेंस रहना चाहिए। ऐसा अगर होता है तो क्या होगा? The state of mind that permit, permit होगा आपको क्या जी? The provision of an opinion, कि आप क्या दे पाएंगे एक, without being affected by influences, आप किसी भी इन्फ्लुएंस से इफेक्ट नहीं होंगे। यहां कहता है अलाउिंग एंड, यहां पे ये इंडिविजुअल कौन है? ऑडिटर। अलाउिंग एंड इंडिविजुअल यहां पे कौन है? ऑडिटर को अलाउ किया जाएगा to act with integrity, exercise objectivity and professional. ये तो था माइंड। अब बात करते हैं इन अपीयरेंस। कह रहे हैं अपीयरेंस में जो आप मचान पे जाके बैठते हो, क्या बैठना चाहिए आपको? बिल्कुल बैठो, लेकिन जो रिलायंस का डिस्कशन कर रहे थे वो करना चाहिए नहीं। तो अपीयरेंस में क्या कहता है? The avoidance of facts and circumstances that are so significant. क्या कह रहा है? अवॉइड करो वो सारे सर्कमस्टांसेस, वो सारे facts that are so significant that a third party, और थर्ड पार्टी कौन था हमारे केस में? इंजीनियर, वुड रीजनेबली कंक्लूड, वो कंक्लूड कर देगा, would reasonably conclude an auditor integrity, objectivity and professional skepticism had been compromised. कि मतलब आप इस तरीके की सारी सिचुएशन को अवॉइड करो कि कोई भी थर्ड पार्टी आके बोल देगा कि भैया ये बंदा ईमानदार, ये बंदा क्वेश्चनिंग माइंड तो बिल्कुल भी ना ही अपना काम अपने हिसाब से कर रहा है। तो ऐसे सिचुएशन को क्या करना चाहिए आपको? अगर आप अवॉइड करते हो यू विल बी इंडिपेंडेंट। समझ आए दो वर्ड आपको, बड़े बेसिक से थे। आगे क्या कहता है? Independence of auditor.
has not only to exist in fact, सिर्फ फैक्चुअल इंडिपेंडेंट नहीं होना है आपको, but also appears to so exist to all reasonable. ये नहीं होना चाहिए आपने, कंपनी ने आपको बोला कि आपने शेयर नहीं खरीदना है, आपने कहा ठीक है मैं नहीं खरीदूंगा, अपनी गर्लफ्रेंड को दिलवाऊंगा, ऐसे नहीं। फैक्चुअल इंडिपेंडेंट नहीं होना है कि जो लो है उसके हिसाब से तो आप इंडिपेंडेंट हो बट एक्चुअल में इंडिपेंडेंट, ऐसा भी नहीं करना है। आगे क्या कहता है, the auditor has to conduct himself in such a way that no reasonable person can doubt his objectivity and integrity. ऊपर वाले से ही लाइन को दोबारा निकाला हुआ है। In fact the word independent as a prefix in audit proposition, कह रहा है इंडिपेंडेंट जो हमारे, हमारे AUDIT को पता है क्या बोला है, हमारी रिपोर्ट को क्या बोला जाता है, इंडिपेंडेंट ऑडिटर रिपोर्ट। हमारे वर्ड इंडिपेंडेंट जो है, जब तक ये वर्ड नहीं लगेगा हमारे साथ तो क्या हमारी वैल्यू निकल कर आ रही है? नहीं ना। तो क्या कहता है, in fact the word independent as a prefix in audit proposition in itself enshrine the concept of independence of auditor and thus consider fundamental concept in the theory of auditing. मतलब इंडिपेंडेंट होना हमारे काम का कैसा कंसेप्ट है जी, फंडामेंटल है। अगर आप इंडिपेंडेंट नहीं हो तो आप AUDIT कर ही नहीं सकते, अगर आप कर रहे हो तो उसका कोई वैल्यू नहीं है। The relationship between the auditor and the client should be such that firstly he himself is satisfied about his, he मतलब himself satisfied about his client and that is understood by others, and then it is understood by others that the independence of auditor is not affected. एक बात बताइएगा, अगर आप किसी क्लाइंट को एक्सेप्ट कर रहे हो एज एन ऑडिटर, तो क्या ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है पहले ये चेक करना कि आप इंडिपेंडेंट हो, या क्लाइंट की बनती है ये चेक करना कि आप इंडिपेंडेंट हो? पहले मेरी बनती है बेटा, पहले खुद की बनती है कि मैं इंडिपेंडेंट हूं या, ये चेक कर लो, उसके बाद क्लाइंट एक्सेप्ट करो, अदरवाइज नहीं। तो ये समझ आया आप लोगों को? ये बड़ा बेसिक था। अब आपका क्वेश्चन आएगा, सर कंटेंट बहुत ज्यादा है, याद क्या करना है ये भी तो बताओ। बेटा देखो, सबसे पहली बात तो इस कंसेप्ट के साथ मैं आर लगा रहा हूं, तो आर का मतलब तो क्या निकल कर आया, रीड निकल कर आया कि आपने रीड करना है। लेकिन इसी में ही कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको याद करनी है। ये दो लाइनें, मतलब सिर्फ और सिर्फ दो ही लाइनें हैं अगर आप देखोगे तो। एक तो independence of mind and appearance, इनके साथ मैं क्या लगा रहा हूं, लर्न। आपने ये दो पॉइंट सिर्फ वन वन लाइनर क्या करने हैं, याद करने हैं। कोई डाउट? ये आपका करेक्ट इनकरेक्ट में भी आ सकता है, इंडिपेंडेंस कंसेप्ट को डिफाइन भी कर सकता है, किसी तरह से भी एग्जाम में फोर मार्क का क्वेश्चन आ सकता है। जो आपने रीड किया हुआ है उसमें से जो दिमाग में है वो लिखना, जो मैंने लर्न करने के लिए बोला है वो तो आपने मैंडेटरीली लिखना ही। अब कीवर्ड क्या है कोई बताएगा मुझे?
Integrity, objectivity, professional scepticism, these are the fundamental principle of auditing. ये आपने हमेशा फॉलो करने हैं, ईमानदार आपने हमेशा रहना है, अपने काम को हमेशा अपने हिसाब से करना है, क्वेश्चनिंग माइंड रहना है। दीज आर फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, ये आपने कभी भी छोड़ना नहीं है। तो ये दो बातें आपने याद करनी है, ठीक है। आगे चल सकते हैं। कह रहे इंडिपेंडेंस सिर्फ माइंड और अपीयरेंस से नहीं रहना है। सिंस इंडिपेंडेंट इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके लिए कंपनीज एक्ट में भी प्रोविजन बनाया गया है। कंपनीज एक्ट जब आप पढ़ोगे तो वहां पे एक चैप्टर आएगा बाकायदा आपका, अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर से रिलेटेड बात करेगा, रोटेशन ऑफ ऑडिटर का कंसेप्ट आपको पढ़ाया जाएगा। वहां पे भी कंपनीज एक्ट ये सारे कंसेप्ट क्यों लेकर आई? बिकॉज आपने रीजन पढ़ा, आप सेक्शन पढ़ते हो तो आपने रीजन देखा, भाई रीजन क्या है किसी कंसेप्ट का, किसी सेक्शन का रीजन क्या है, रोटेशन ऑफ ऑडिटर का रीजन क्या है, क्यों लाया गया? To maintain, to ensure independence. कि भैया रोटेशन ऑफ ऑडिटर के अंदर क्या होता है, एक ऑडिटर किसी एक फर्म का, अगर मैं इंडिविजुअल हूं तो फाइव ईयर के लिए AUDIT कर सकता हूं, अगर मैं सीए फर्म हूं तो फाइव फाइव ईयर टेन ईयर्स के लिए AUDIT कर सकता हूं और उसके बाद मुझे जाना होगा। ये रूल क्यों लेकर आए? क्योंकि आपका इंडिपेंडेंस इंश्योर किया जा सके। अदरवाइज तो होता क्या है, क्या होता तो उससे होता क्या, उससे रिलेशनशिप बन जाते, आपकी ट्यूनिंग अच्छी सेट हो जाती और आप उसमें फिर फ्रॉड कर सकते थे, सेम लाइक सत्यम और बाकी जब, सब जगह जहां होते हैं। समझ आया जी? तो कह रहा है सिर्फ independence of mind and appearance तो है ही है, लेकिन इंडिपेंडेंस इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके लिए कंपनीज एक्ट में भी प्रोविजन बनाया गया। क्या कहता है? Law also make an attempt to ensure auditor independence. For instances बता रहा है क्या, द कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर कुछ स्पेसिफिक प्रोविजन दिए हुए हैं। ये एग्जांपल है सिर्फ, आप बहुत ज्यादा पढ़कर आते हो। कहता है ऑडिटर को राइट टू एक्सेस दिया गया है to the books of account and other document. ये राइट क्यों देना पड़ा? इंडिपेंडेंस के लिए। अगर राइट नहीं होता तो मैनेजमेंट अपने हिसाब से काम करता। कह रहे प्रोविजन दिया गया है disqualification of certain person to act as an auditor, कि ये लोग सेक्शन 141 अगर आपने पढ़ा हो तो, कि these people will not act as an, वो क्यों दिया गया? क्योंकि इंडिपेंडेंस इंश्योर करना था। प्रोविजन दिए गए हैं related to appointment, removal to ensure the independence of auditor. तो जो आप कंपनीज एक्ट के अंदर ऑडिटर के कंसेप्ट पढ़ते हो वो सब क्यों है बेटा? ताकि क्या इंश्योर किया जा सके, इंडिपेंडेंस किया जा सके। इतना ही नहीं, अभी आपने किसकी बात करी? कंपनीज एक्ट की। इतना ही नहीं, हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट सुना है आपने, द CA एक्ट, उसके अंदर बकायदा प्रोविजंस बनाए गए हैं जिसको हम professional ethics, code of conduct के नाम से जानते हैं। वहां पे भी ये बताया गया है कि एक सीए क्या-क्या कर सकता है और क्या-क्या नहीं कर सकता है। सीए फाइनल में AUDIT के अंदर आप एक चैप्टर पढ़ोगे प्रोफेशनल एथिक्स, उसमें भी ये बताया गया है कि अगर आप इंडिपेंडेंट नहीं हो और अगर आपने किसी कंपनी का AUDIT एक्सेप्ट कर लिया तो क्या होगा, क्या होगा? तो आपको पेनल्टीज लगाई जाएगी। वो सारी पेनल्टीज आप कहां पढ़ोगे? CA फाइनल AUDIT के अंदर एक पूरा डिटेल चैप्टर आएगा प्रोफेशनल एथिक्स, वहां पे आपको डिटेल में बताया जाएगा कि इंडिपेंडेंट रहना कितना तो CA एक्ट में भी इंडिपेंडेंस को कवर किया गया है, पढ़िएगा। Various provision in the schedules to the Chartered Accountant Act 1949 on misconducts are also an attempt to protect the independence, to protect the independence of auditor and to give the professional competence. तो इंडिपेंडेंस कहां कहां डिफाइन हुआ पहले तो आप ये बताओ। सबसे पहले तो भैया इंडिपेंडेंस की एक जनरल डेफिनेशन, मीनिंग, फिर उसके बाद इंडिपेंडेंस निकल कर आया कहां से? गाइडेंस नोट ऑफ आईसीएआई, जो कि कहता था आप, आपका अपना जजमेंट आपके हिसाब से होना चाहिए, किसी दूसरे के विशेष के हिसाब से नहीं होना चाहिए। दो, तीसरा नहीं, दूसरी के अंदर आया इंडिपेंडेंस क्या है आपका? Independence of mind and independence in appearance. फिर फोर्थ निकल कर आया क्या? Independence define in Companies Act. And fifth निकल कर आया कहां पे? आईसीएआई के चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के अंदर। भाई आज ये क्या दिक्कत है, पढ़ा पाऊंगा नहीं पढ़ा पाऊंगा मैं? हम्म, पता नहीं यार क्या हो रहा है आज ये। चार्जर लगाए सही से चेक करो, देखो यार।
चले जी आगे चलें। तो पांच तरह से आपने इंडिपेंडेंस देख लिया, एक बार रिपीट कीजिए वापस से। सबसे पहले इंडिपेंडेंस का एक जनरल डेफिनेशन, दूसरा guidance note of ICAI, independence of mind and appearance, उसके बाद आपने कहा कंपनीज एक्ट, और उसके बाद आपने कहा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट भी भैया प्रोटेक्ट करता है इंडिपेंडेंस। यहां तक किसी को कोई डाउट भैया नहीं? क्वेरीज मैं आखिरी में लूंगा, वहां से कोई एक स्टूडेंट हैंड रेस कर रहे थे तो प्लीज मैं क्वेरी आखिरी में लूंगा, तो आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं कि आपके माइंड में क्या चल रहा है, क्योंकि जब मैं बाद में पूछता हूं तो आप बोलते हो सर भूल गए। ठीक है, आगे ये तो था इंडिपेंडेंस। अब हमें आईसीआई कहता है कि भैया सिंस इंडिपेंडेंस इतना इंपॉर्टेंट है तो जब भी आप किसी क्लाइंट को एक्सेप्ट करते हो तो मेक श्योर कर लो यू आर इंडिपेंडेंट। हम आपको कुछ चीजें बता रहे हैं कि अगर इनमें से कुछ भी है तो आप या तो पहले उसको रेक्टिफाई कर लो, या फिर आप कोशिश करो कि आपको क्लाइंट एक्सेप्ट नहीं करना है। इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस। क्या बोलते हैं बेटा? थ्रेट टू इंडिपेंडेंस, जिसके अंदर पहला थ्रेट आता है सेल्फ इंटरेस्ट, जिसमें नाम से क्लियर हो रहा है क्या कि अगर आपका ऑडिटर का कोई सेल्फ इंटरेस्ट है किसी क्लाइंट के अंदर तो आपको वो क्लाइंट एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल बताना बेटा कोई, जैसे कि मान लीजिए मैंने क्लाइंट को किसी तरह से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फाइनेंस किया हुआ है, तो क्या मेरा कोई इंटरेस्ट है? डेफिनेटली इंटरेस्ट है। मैंने लोन दिया हुआ है, मैंने, मेरा कोई अनड्यू डिपेंडेंस है क्लाइंट की फीस पे। भाई मैं एक नया चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, मेरे को अदानी साहब कहते हैं कि आ जाओ जी, हम आपको हमारी कंपनी का क्या दे रहे हैं, AUDIT दे रहे हैं अदानी का। मैं नया नया सीए बनाऊं, क्या मैं अदानी का AUDIT कर सकता हूं? यस, मैं एलिजिबल हूं। वो कहते हैं तुम्हें पचास करोड़ AUDIT फीस दी जाएगी। मैंने कहा क्या बात है, जिंदगी में अब कुछ और करना ही नहीं है। उन्होंने पचास करोड़ रुपए AUDIT फीस दी, मैं इंडिपेंडेंट सीए की तरह वहां पे चला गया। अदानी साहब कहते हैं ठीक है, ये हमने एक पावर प्लांट बनाया है, कैपिटलाइज कर दे, हम कैपिटलाइज कर रहे हैं, तू साइन कर, ओके कर। मैंने पीपीएनई देखा और पीपीएनई कहता है the asset can be capitalize when it is, when it is, अरे भाई एसेट को कैपिटलाइज कब करते हो? ऐसे देख रहे हो, कब करते हो? एसेट कैपिटलाइज कब होती है?
When it is ready to use. कुछ ही बच्चे होश में, बाकी तो सब कह रहे हैं कब कॉमेडी स्टार्ट होएगी, सुबह से कॉमेडी नहीं आई। हाँ या ना भाई? जब एसेट रेडी टू यूज होती है, पुट टू यूज होती है, तब आप क्या बोलते हो? कैपिटल। लेकिन आप देख रहे हो इंड एएस के हिसाब से तो यार अभी एसेट ये कंप्लीट ही नहीं है, तो इसका मतलब ये कैपिटलाइज नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा मैं साइन नहीं करूंगा। उसने कहा ठीक है, अगली बार से तू AUDIT नहीं करेगा। अब बताओ मैं साइन करूंगा या नहीं करूंगा? क्यों करूंगा जी? क्योंकि मेरा डिपेंडेंस है उस क्लाइंट की फीस के ऊपर, मेरा इतना बड़ा इंटरेस्ट है कि अगर मैंने उसको लूज कर दिया तो मेरे पास इतना बड़ा रिवेन्यू नहीं आने वाला है। समझ में आया? तो मेरा एक फाइनेंशियल इंटरेस्ट चला गया, हालांकि कोई फ्रॉड नहीं है, लेकिन वो इंटरेस्ट इतना बड़ा है कि आप चाहकर भी क्या नहीं रह पा रहे हो, इंडिपेंडेंट नहीं रह पा रहे हो। आपने बिजनेस रिलेशनशिप बना लिए किसके साथ? क्लाइंट के साथ। आप AUDIT पे गए, आपने कहा जी AUDIT, मान लीजिए पावर प्लांट का AUDIT कर रहे हो आप, और आपके घर का काम है, मान लीजिए शुगर मिल है आपके पिताजी की, तो शुगर मिल में जो वेस्ट होता है उसे क्या बोलते हैं? बगास बोलते हैं, ठीक है। आपके पिताजी का काम है बगास को बेचने का। आपने पावर प्लांट में जो परचेज डिपार्टमेंट का हेड था वहां गए, बगास किस रेट पे खरीद रहे हो? भाई बॉयलर में जलाते हैं ना बगास को बिजली बनाने के लिए। अभी किसी को नहीं समझ आ रहा होगा, कोई बात नहीं। एक्स कंपनी को एक मटेरियल चाहिए जो आपके पिताजी बनाते हैं, सिंपल कर लेते हैं एग्जांपल, हमारे से खरीद लिया करो। वो कहता है जी ऑडिटर साहब आपसे भी खरीद लेंगे, रेट बताओ। तो आपने इस तरह के बिजनेस रिलेशंस बना लिए, तो क्या आप इंडिपेंडेंट रह पाओगे? नहीं रह पाओगे। आप क्या सोच रहे हो, आप अभी AUDIT करने आए आज, आप क्लाइंट के सीएफओ को बोल रहे हो यार बिग फोर में तो मैं थक चुका हूं काम कर करके, बिग फोर में मुझे तुम्हारे यहीं ना नौकरी दे देना, मुझे अपने यहां पे क्या दे देना। तो आप अगर इस तरह की बातें करोगे तो आप इंडिपेंडेंट रह पाओगे? क्योंकि आप फ्यूचर का क्या देख रहे हो, वहां पे एम्प्लॉयमेंट देख रहे हो, तो आप इंडिपेंडेंट नहीं हो। या फिर ये वैसे सही बताऊं ये एग्जांपल गलत है क्योंकि ये लीगली भी अलाउड नहीं है, अब फाइनल में आएगा ये contingent fees for the audit engagement. Contingent fees का मतलब क्या है कि आप जब क्लाइंट पे जाते हो तो आपको बोला जाता है कि आपकी AUDIT फीस 20 लाख रुपए रहेगी, लेकिन मैं कहता हूं आप एक काम करना, प्रॉफिट का 5% दे देना। तो आप प्रॉफिट बढ़ाना चाहोगे कम करना चाहोगे? तो क्या आप इंडिपेंडेंट हो? तो इसने एक एग्जांपल दिया है फाइनेंशियल इंटरेस्ट का कि आप उस तरह के भी फाइनेंस, लेकिन ये लीगली अलाउड नहीं है। हमारा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट बोलता है कि आपकी AUDIT फीस कंटीजेंट नहीं हो सकती। तो ये कुछ एग्जाम्पल दिए आपको सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट के। पहली लाइन पढ़ेंगे, It may occur as a result of the financial or other interest of a professional accountant or of a relative. Relative का या आपका किसी भी तरह का फाइनेंशियल इंटरेस्ट है तो एक थ्रेट रहता है आपके ऊपर, कौन सा? सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। तो आपने कोशिश करनी है कि आपने इस तरह के कोई भी काम क्लाइंट के साथ नहीं करने। समझ आया? दूसरा, self review threat. Now what is this self review threat? For this I need two student. Number one, Kashish, Kashishka, Kashika और बहन हो क्या दोनों? अच्छा, तभी मैं कहूँ नाम भी ट्विंस जैसे लग रहे हैं। नहीं तो फिर तुम दोनों को नहीं, एक ले लेते हैं यहाँ से रशिका और एक ले लेते हैं सचिन गोयल, ठीक है। अमन ले लेते हैं, सचिन छोड़ देते हैं। अरे तेरा Instagram पे नाम अलग है साले, तू डबल करता है, क्या करेगा इसका? हाँ, तेरा घर का नाम चोमू नहीं है, साहिल। गोलू होता है घर का नाम, साहिल कौन रखता है? एक नाम सचिन है, दूसरा नाम घर का नाम साहिल है, कौन रखता है भाई ऐसे नाम? है? लाडो हो सकता है, मारुति हो सकता है, और कुछ हो, घर के नाम तो ऐसे ही होते हैं ना। तेरा साहिल, हाँ, और दादी ने ना रखा कुछ? अरे मेरा पप्पू। <laughs> सुनिएगा, एक है अमन और एक है रशिका, दोनों सीए बन गए भैया, ठीक है जी। रशिका कहती है यार मैं सीए बनने के बाद ना बड़ी सॉर्टेड जॉब लूंगी, मैं रिलायंस में ज्वाइन कर लिया इसने, मुंबई बैठी आराम से रिलायंस इंडस्ट्रीज में। अमन कहते हैं यार भैया अपन ने तो पहले बिग फोर जाके थोड़ा सा काम सीखना है, इतनी जल्दी सेटल डाउन नहीं होना। अमन ने केपीएमजी ज्वाइन कर लिया। दोनों फ्रेंड थे, दोनों एक ही क्लास में थे, दोनों अलग अलग कंपनी को ज्वाइन कर चुके हैं। अमन जो है वो रिलायंस का ऑडिटर भी है। अमन AUDIT करने जाता है, जब क्लाइंट प्लेस पे जाता है तो क्लाइंट की खातिरदारी भैया, वो जो रसिका है वो बाहर क्यूबिकल्स देखे आपने, सिंपल एक लंबा लाइन है जिसपे इधर भी एम्प्लॉय है उधर भी एम्प्लॉय है, उधर बैठ के पीपीएनई का काम कर रही है। पीपीएनई मतलब प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट देख रही है वो। और जो अमन आता है भैया, जैसे ही ऑडिटर की टीम आती है वो एक अलग ही चलती हुए दिखते हैं उनके लिए भैया बढ़िया अपने खुद के कैबिन है जिसके अंदर कॉन्फ्रेंस हॉल उनको मिला हुआ है और सीएफओ उनके पीछे पीछे चल रहा है। रसिका कहती है यार सेम क्लास थी हमारी, तो सब कुछ सेम था, पैकेज भी मोटा मोटा सा हमारा क्या है, लेकिन साला उसकी तो लाइफ ही अलग है। वो फोन पे मुझे ऑर्डर कर रहा है कि चल रशिका एक पिज्जा ले आ, और मेरे को मजबूरन उसके लिए पिज्जा ऑर्डर करना पड़ रहा है। वो लाइफ देखती है, उसको फैसिनेशन होता है थोड़ा सा कि यार ये तो अच्छी लाइफ है, हाँ या ना। ऑडिटर अंदर AUDIT कर रहा है बढ़िया मजे से, और अमन को एक दिन पीपीएनई चेकिंग में गुस्सा आ गया कि कोई चीज गलत थी। वो बाहर आया, 25 लोगों के सामने उसने रशिका को डांट दिया, क्या सीए हो तुम लोगों को काम नहीं करना था, क्या कर रहे हो ये वो फलां। और वो दोनों दोस्त भी थे लेकिन काम में प्रोफेशनल थे। रसिका कह रही है यार ये तो आज डांट के चला गया।
AUDIT खत्म हुआ जैसे तैसे करके, रसिका अपना काम कर ही रही थी। उसने अमन को कहा, अमन यार मैं जॉब चेंज करना चाहती हूँ। उसने कहा क्या करना है बता। अब वो पर्सनल लाइफ यार देखना अगर केपीएमजी में कोई वैकेंसी हो तो। उसने कहा ठीक है जब आएगी तो मैं पक्का बताऊंगा। छह महीने के बाद कोई वैकेंसी निकलती है, उसने रशिका को फोन किया कि भाई देख अगर तू आना चाहे तो आजा, वैकेंसी है। उसने अप्लाई किया, सिलेक्शन हो गया ना। और रशिका कहां पे है? केपीएमजी। अब अगला साल फिर खत्म हुआ। अब अब कहां जा रही है क्लाइंट दोबारा, टीम कहां जा रही है? क्लाइंट प्लेस रिलायंस इंडस्ट्रीज पे जाते हैं। इस बार रशिका भी कहां पे है? AUDIT टीम में है। और अब साथ आ रही है ऐसे। वो सीएफओ जो रशिका को रोज डांटता था वो देख रहा है ये कहां से आ गई। मतलब बाकी जो एम्प्लॉय बैठे हैं वो कह रहे अरे रशिका ऑडिटर, इस निकम्मी को कैसे रख लिया किसी ने। मतलब समझो इत, इस तरह के रिलेशन थे वहां पे। अब भैया रशिका भी कॉन्फ्रेंस रूम में बैठी है, पहले तो सीएफओ का गुस्सा उतारती है। बेटा बिग फोर में ना सिर्फ फर्स्ट नेम से बोला जाता है, ठीक है, हम कभी भी सर वर्ड यूज नहीं करते। तो बोलती है विवेक इधर आओ। सीएफओ पचपन साल का आदमी, ये तेईस साल की, विवेक इधर आओ। वो कहता है यस मैम प्लीज। और वो बेचारा क्या बोल रहा है, मैम कॉफी ऑर्डर करो पहले तो बाद में बात करेंगे। वो कह रहा है yes ma'am please, anything else. तो वो सीएफओ है बेचारा। रशिका को बड़ी खुशी हुई कि चलो पूरे दो साल की सारी गालियां खत्म। अब रशिका पीपीएनई चेक कर रही है, जिसका काम किसने किया था? रशिका नहीं किया था। अब उसकी ट्रेनिंग हो चुकी है बिग फोर में, उसे चीजें पता चल गई हैं कैसे AUDIT करना है। अब जब वो AUDIT कर रही है तो कह रही है काम किसने किया है, कितना रायता फैला रखा है, कौन थी वो नालायक, डेटा उसका है। वो बाहर जाती है, कह रहे कौन है, कि कौन कर, कह रहे कोई सचिन आया है नया सीए। वो बाहर जाती है, इधर आ, क्या कर रखा है तूने ये। सचिन मान लो रैंकर वैंकर था कोई, वो कहता है मैडम रशिका मैं ठीक कर रहा हूं, कोई ना मेरे से पहले थी बावली, वो पीपीएनई को इन्वेंट्री में पास करके गई है। I am doing it ma'am, very soon I will I will give you the proper data. लेकिन जब रशिका कॉन्फ्रेंस रूम में बैठ के पीपीएनई देख रही थी तो वो समझदार थी कि पूरे ऑफिस को पता है पीपीएनई किसने किया हुआ है, मैंने किया हुआ है। तो एक बात बताओ, वो अपना ब्लंडर वो पूरी AUDIT टीम में ये बताना पसंद करेगी देखो मैं कितनी होशियार एम्प्लॉय थी यहाँ की, या वो ये कहेगी कि PPN is absolutely fine, all the assertions are satisfied, everything is documented and let's move on. <laughs> क्या वो ये करेगी?
तो क्या यहाँ पे कोई सेल्फ रिव्यू थ्रेट है क्या कि मैंने मेरा ही काम किया हुआ उसे मैं ही रिव्यू कर रहा हूं? हो सकता है रियल लाइफ में ऐसा, तो ऐसा काम आपको करना चाहिए। मैं कभी हो सकता है डायरेक्टर था किसी कंपनी में, अब मैं उसका ऑडिटर बन गया, मैं किसी सीनियर पोजीशन में था, एग्जांपल रशी का बेटा तुम नहीं भूल पाओगे कंसेप्ट, अब वो दोबारा उसका AUDIT, तो ये क्या है, एक थ्रेट है। ऐसा आपने कभी भी नहीं करना है। पढ़िएगा, self review threat, it may occur, समझ आया concept, when a previous judgment needs to be re-evaluated by the professional accountant responsible for that. जो जजमेंट ली गई है, जो काम किया गया है, वही उसे क्या कर रहा है, री-इवैल्यूएट कर रहा है। Instances where such threat may arise, example दे रहा है, when an auditor having recently been a director or senior officer of the company. Example please लिख लीजिएगा इसके साइड में, in our case Rashika and Sachin. And when auditor perform service that are themselves subject matter to audit. Auditor कोई ऐसी सर्विस दे रहे हैं क्लाइंट को जो कि अलाउड है, नंबर वन, और दूसरा स्टैट ऑडिटर उसका क्या करेंगे, AUDIT करेंगे। मतलब मैं ही क्लाइंट को सर्विस दे रहा हूं और बाद में मैं ही उसे क्या करूंगा, तो आपको लगता है मैं उसमें कमी निकालूंगा, तो this is an another example of self review threat. किसी को समझ आया बेटा सबको? बड़ा प्लेन वनीला था। तीसरा आता है advocacy threat. Now what is this advocacy threat? Advocacy से एक नाम झलक कर आ रहा है क्या, एडवोकेट। एडवोकेट, वकीलगिरी, एडवोकेट। आपको कोई लेना देना नहीं है किसी चीज से, यू आर इंडिपेंडेंट, ठीक है। चलते फिरते बोल रहे हो क्रिश एक काम कर, मैं रिलायंस का ऑडिटर हूं, मतलब इसने एडवाइस मांगी नहीं है, रिलायंस के शेयर खरीद ले, ये मेरा रिलेटिव है क्या, घंटा, मैं चलते फिरते एडवाइस दे रहा हूं। विपिन भाई आईटी, तुम्हारी सैलरी कितनी है, कहां है सर, रिलायंस के शेयर खरीद ले, तेरी जितनी सैलरी है दस लोगों से उधार ले, शेयर खरीद ले, पक्का सर। विपिन सौ टका मैं बोल रहा हूं, मैं कौन, ऑडिटर, कंपनी में बहुत प्रॉफिट है, आज ही जितने भी तुम्हारे यहाँ एम्प्लॉई है सबसे उधार ले बीस बीस हजार रुपए, शेयर खरीद ले। इस भाई ने शेयर खरीद लिए, इसने मुझसे मांगी थी एडवाइस, मैं AUDIT करने गया, मैंने देखा यार कंपनी में तो बहुत लॉसेस हैं, कंपनी का शेयर प्राइस तो बढ़ना तो छोड़ो नीचे ही आने वाला है। तभी मेरे दिमाग में आता है कौन, विपिन। अब ये बताओ, जो मैंने पहले किसी को एक सलाह दी थी, क्या वो सलाह कॉम्प्रोमाइज हो रही है? क्या उस सिचुएशन को बचाने के लिए कि भाई इस आदमी को बचाया जाए, मैं गलत काम कर सकता हूं? हाँ या ना? तो आपने ना कभी भी कंपनी के किसी भी शेयर में डील नहीं करना है, क्योंकि ऐसा हो सकता है आप जो बोल रहे हो वो कॉम्प्रोमाइज हो जाए। नई कंपनीज के लिटिगेशन वाले मैटर्स में जाके आपको कभी कुछ अपना ओपिनियन रखना है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है वो भी क्या हो जाए, कॉम्प्रोमाइज हो जाए। इसका भी एक एग्जांपल दे देता हूं। क्लाइंट के पास एक जीएसटी डिपार्टमेंट से नोटिस आ गया, आ सकता है? क्लाइंट ने आपको बोला कि यार कपिल साहब प्लीज डिपार्टमेंट में जाके एक रिप्लाई दे आओ। सीए को बोलते हैं बेटा, कंपनी वाले बोलते हैं। मैंने कहा अभी चले जाते हैं। मैं गया, वहां पे बैठा हुआ है दीपक, ये अपना ही स्टूडेंट किसी टाइम का। मैंने कहा दीपक तुम यहाँ? हाँ सर मैंने जीएसटी डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिया था। सर वो कंपनी ना ना कुछ गलत बुकिंग की हुई है, कुछ गलत रिवेन्यू बुक किए हुए हैं, जीएसटी का रिकंसिलेशन सही नहीं हो रहा है, फाइलिंग सही नहीं है, अमाउंट सही नहीं है। मैंने कहा सब सही है यार। वो कह रहे सर पक्का? अरे ऑडिटर हूं भाई मैं। तो वो कहता है ठीक है सर आप बोल रहे हो तो मान लेता हूं। लेकिन जब बाद में मैं जाके चेकिंग करता हूं, मैं देखता हूं यार वो बंदा जो बोल रहा था वो मेरी सिचुएशन क्या हो रही है, तो ऐसी सिचुएशन में आपको, ऐसी सिचुएशन में आपको लगता है मैं सही काम कर पाऊंगा, तो these risk are advocacy risk. आप कहीं पे किसी एक पोजीशन को क्या कर देते हो, प्रमोट कर देते हो, और जो कि बाद में क्या हो जाती है, कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। पढ़िएगा, it may occur when a professional accountant promote a position or opinion to the point that subsequent objectivity may be compromised. Further future में जाके वो क्या हो जाती है आपकी, कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, जैसा आपने सोचा था वैसा नहीं होता है। For example an auditor dealing with the shares और security of the audited company और become the client advocate in litigation and third party dispute. तो जो भी आप ओपिनियन रख रहे हो ना किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, वो सब्सिक्वेंटली क्या होती है बेटा, कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। तो आप उस सिचुएशन से बचना चाहोगे और आप किसी अपने काम को गलत कर सकते हो। समझ आया? <clears throat> For example an auditor dealing with share और security of the audited company, जो कि मैंने इसका एग्जांपल लिया था शायद क्रिश का, और become the client advocate in litigation, जो कि मैंने अभी टैक्स का एग्जांपल लिया था, एंड थर्ड पार्टी डिस्प्यूट। ठीक है, अगला क्या है, फैमिलियरिटी थ्रेट। नाम से ही पता चल रहा है आप क्या बना रहे हो, फैमिली रिलेशनशिप। मैंने तो पहले ही बताया है कि आप लोगों के आधे से ज्यादा रिश्ते कहां पर होते हैं, क्लाइंट प्लेस पे होते हैं, एक्चुअली में होते हैं। मेरे कम से कम अगर मैं बारह लोगों की बात करूं तो छह लोगों की शादी क्लाइंट प्लेस पे हुई है। आप लोग AUDIT करने जाते हो, जाते हो या नहीं जाते हो?
आपको अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस टू पर्सन दिया जाता है। बेटा ये अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस टू पर्सन पहली बात सिर्फ बात करने का है। आप बोलो कि भाई शादी करवा दो, तुम बोलते हो पटवा दो, ऐसे नहीं चलेगा कि भैया आपको अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस किस चीज का दिया गया है, आप किसी से मिल सकते हो, बात कर सकते हो, अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस है। सर ये कहीं लिखा है? हाँ लिखा है, देखना पसंद करोगे? दिखा देंगे, क्लास के अंत में दिखाएंगे, ठीक है। तो आपको अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस दिया है। ऐसा हो सकता है कि आप पहले साल जा रहे हो, आप देख रहे हो, दूसरे साल आपने देखा कि अच्छा ये बंदी ना परचेज देखती है, तो आपने पहले ही अपनी पूरी टीम में सेटिंग करके तुम्हारा भाई कौन सा एरिया करेगा इस बार, परचेज करेगा। दूसरे साल आप परचेज करते हो और जानबूझकर बहुत सारी गलतियां निकालते हो। वो बंदी कहती है सर छोड़ दो, सर छोड़ दो। आप कहते हो हाँ छोड़ रहे हैं अब इस साल तो आपको <laughs> अगली बार से इस तरह की गलतियां। तीसरे साल आप फिर से परचेज करते हो और आप बंदी पकड़ लेते हो। आप कहते हो मैडम आप बड़े पसंद हो, आपका काम बहुत अच्छा है, मैं इसी तरह से AUDIT करता रहूंगा। तो ऐसा हो सकता है कि क्लाइंट प्लेस पे आप जब जाओ तो आपकी इतनी अच्छी दोस्ती हो जाए कि आप रिलेशनशिप फॉर्म कर लो, हाँ या ना? तो आप इंडिपेंडेंट हो। चौथे साल, चौथे साल क्या हो रहा है? नहीं नहीं शादी नहीं हो रही, शादी करते तो ऑडिटर खत्म, फिर तो आप सेक्शन में गए। आपने कहा देख पांच साल तक कोई शादी नहीं, क्योंकि अपने को कंपनीज एक्ट को भी फॉलो करना है। उसने कहा कोई बात नहीं, आप इंडिपेंडेंट रहो। चौथे साल आप जा रहे हो, अब वो बंदी और भी लापरवाही से काम कर रही है कि एक आएगा पप्पू, अगली बार फिर से गलती मिल रही है, तो आप कह रहे हो क्या किया है, कह रहे कोई बात नहीं अपने आप ठीक कर ले, ठीक भी आप ही कर रहे हो। पांचवें साल के बाद आप शादी कर लेते हो, तो आप इंडिपेंडेंट रहे क्या? आप पहले साल से ही इंडिपेंडेंट नहीं थे, सही बताऊं तो तीसरे साल से नहीं। वो पहले भी बोलती ना देखो कितनी अच्छी दिन है, आप कहते बहना रात के नौ बज रहे, दिन का है, लेकिन आपको लगता हाँ बहुत अच्छा दिन है, देखो कितना अच्छा। तो आपको समझना पड़ेगा कि आपने कौन से थ्रेट से बचना है, और आपकी एज में सबसे ज्यादा मेरे को लगता है थ्रेट ही यही है। कौन सा? फैमिलियरिटी थ्रेट और सेल्फ एविडेंट। कह रहा है इस थ्रेट को ना पहचानने की जरूरत ही नहीं है, ये तो क्या है, सेल्फ एविडेंट है। आपको दिखे ना दिखे फील जरूर हो जाएगा कि यार मैं ना इंडिपेंडेंट नहीं हूं, कोई बचा ले बस मुझे। तो क्या कहता है, are self evident and occur when चूजे चूजी ना निभा निभी नहीं, चूजे चूजी फॉर्म रिलेशनशिप। कब होता है बेटा ये? When auditor form relationship with the client when they end up. इसमें सारे लिख देते यार, Being too sympathetic to the client interest, जैसा आप बोलो वैसा कर दूंगा क्योंकि मेरा आपके अंदर क्या है, प्यार है जी। This can occur in many ways. कुछ एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल ये बताने की बात कर रहा है। Close relative of the audit team working in a senior position on the client company, आपके चाचा काम कर रहे हैं, ठीक है। Former partner of the audit firm being a director और senior employee of the company. देखो सेम एग्जांपल मैंने आपको कहा दिया रिव्यू थ्रेट में, वहां आप काम रिव्यू कर रहे थे अपना, लेकिन अभी मान लो रशिका जो है उसके तो दोस्त है ही ना वहां पे, तो फैमिलियरिटी थ्रेट भी तो इसके साथ चल रहा है ना कंटिन्यू में। तो आप पहले वहां पे क्या थे, डायरेक्टर थे या सीनियर एम्प्लॉय थे। Long association between specific auditors and their specific client counterpart, समझ आए भाई? पांच साल दस साल तक AUDIT करते हैं, पहले साल भी आठ लोग जा रहे थे, दूसरे साल भी जा रहे हैं, अब आठों ने तीसरे साल एरिया भी डिवाइड कर रखे और वहां के काउंटर पार्ट्स भी डिवाइड कर रखे हैं। देख भाई एक्स से मैं बात करूंगा, तू सिर्फ वाई से करेगा, तो डिवाइड कर रखा है उन्होंने। क्या कह रखा है, long association between specific auditor, कि सचिन तू सिर्फ एक्स से बात करना, तो इधर भी आपने डिसाइड कर लिया और काउंटर पार्ट पे भी कर लिया, and their specific client counterparts and acceptance of significant gift और hospitality from client company is director और एम्प्लॉय। ये बहुत ज्यादा होता है, इस पे हम लोग बहक जाते हैं। मैं तो हमेशा बहक गया। मेरा पहला क्लाइंट था Jindal steels and power limited, पहला नहीं था शायद दूसरा या तीसरा था, अंगुल उड़ीसा। कोई है उड़ीसा से? नहीं? आप कहां से हो बेटा? उड़ीसा से हो। मैं अंगुल सुना है आपने? हाँ। <clears throat> हम लोग अंगुल में AUDIT कर रहे थे in the year 2010 I think, आज से तेरह साल पहले। मैं बड़ा बच्चा था, ठीक है, क्या एज रही होगी यार मेरी, अब मैं वही उसी से मैं भी वैसे ही निकाल रहा हूँ, उन्नीस साल, अट्ठारह उन्नीस साल का शायद मैं रहा हूँ, ठीक है। बाईस साल का मैं सीए बन गया था, तो मैं वैसे रिवर्स कैलकुलेशन कर रहा हूँ। तो हाँ, आर्टिकलशिप अठारह उन्नीस साल का मैं वहाँ पे आर्टिकलशिप कर रहा था। <clears throat> तो भैया वहां पे साहू करके एक फाइनेंस हेड थे। अब यार अट्ठारह साल का बच्चा कोई है हमारी, तुम्हारी एज क्या है? अट्ठारह। देखो इसी तरह का, जेब में पैसे है नहीं, पोपट, आर्टिकलशिप मिल गई बस बढ़िया। आप सब सत्रह अट्ठारह के ही होंगे ना, तो चार महीने बाद आप भी तो आर्टिकलशिप में जा रहे हो। <clears throat> आपको क्लाइंट पे पहुंच गए आप, आपको बढ़िया गाड़ी दे दी गई है, बढ़िया ड्राइवर दे दिया गया है, क्लाइंट आपको बढ़िया फ्री का खाना खिलवा रहा है, बढ़िया गेस्ट हाउस मिल गया, आपको तो लगता है आपकी जिंदगी यही है, कुछ और चाहिए ही नहीं होता। मैं कुछ चाहिए होता है? कपड़े का बिल हम खाने का बनवा लेते थे।
तो क्लाइंट पे ना बहुत अच्छी अच्छी एसेसरीज होती है जेएसपीएल की, डायरीज, पेन और भी बहुत अच्छी अच्छी। तो साहू मेरे पास आया और एक डायरी ले आया मेरे लिए कि सर ये डायरी आप सब लोग एक एक तो देते ही है ना क्लाइंट वाले काम करने के लिए। मैंने देखा यार ये तो बहुत सुंदर है। उस टाइम पे मतलब वो चीज बड़ी अच्छी लगी। फिर मैं उस टाइम पे एरिया देख रहा था लोन्स का, उसमें एक कंसेप्ट होता है बैंक गारंटी, अगर आप लोगों ने सुना हो तो। तो मैं बैंक गारंटी देख रहा था और कुछ बैंक गारंटी एक्सपायर्ड थी। मैं छोटा तो था लेकिन वो बोलते ना बड़ा धमाका, मैं उस पर बड़ा बरसा हुआ था कि सालो तुम कैसे काम कर रहे हो, ये ऐसे थोड़ी ना होता है, वैसे थोड़ी ना होता है। तो वो क्या बोला उसने मेरे को, कपिल साहब आपको कुछ चाहिए, कुछ भी मैं आपकी खिदमत कर सकूं। तो, तो उसने क्या किया, एक हैम्पर बनाया बढ़िया सा गिफ्ट का, जिसमें बहुत सारी एसेसरीज, बुक्स और इस तरह की, जो उसे लगा कि यार ये इसके यूजफुल चीज भी है और इसको पता भी नहीं चलेगा कि मैंने इसको रिश्वत दे दी। वो एक दिन भैया मेरे को दे देता है, Kapil this is for you. मैं खुश हो गया, मैंने कहा क्या है दिखाओ भैया, इतना सारा सामान। मैं बड़ा खुश हो गया। मैंने कहा सबके लिए? कह रहा नहीं, this is only for you. मैंने कहा बड़ा बड़ा अच्छा आदमी है तू तो यार, I love you. Bank guarantee खत्म। बोला सर वो बैंक गारंटी यार कर लेंगे, तू अपडेट कर ले यार। समझ आया? तो आपने ना इस तरह के गिफ्ट एक्सेप्ट करने हैं, कर लेना, ठीक है। आप इंडिपेंडेंट नहीं हो लेकिन फिर उस केस में, बट फिर भी कर लेना, लेकिन इंडिपेंडेंट रहना, ठीक है। बहुत बड़ा कांड मत कर देना, पता चले आप कहीं कुछ कोई बड़ा ही गिफ्ट ले रहे हो और आपने क्लाइंट के फाइनेंशियली साइन करवा दिए, आपका पार्टनर जेल जाएगा, पता है आपको। वो कहेगा मेरी टीम तो बहुत अच्छी थी, फिर आप बोलना मैंने गिफ्ट लिया। तो एक्सेप्टेंस ऑफ गिफ्ट भी क्या है, अपने आप में एक थ्रेट है, समझ आया। उसके बाद इंटिमिडेशन थ्रेट। इंटिमिडेशन का मतलब क्या होता है? धमकाना, धमकी। लिख लो हिंदी में इस पॉइंट के साथ क्या, धमकी। भाई अडानी ने आपको काम दिया था, अडानी ने आपको काम दिया था, फीस कितनी थी? 50 लाख। लेकिन आप बड़ा ना सेल्फ वाले बंदे हो कि मैं नहीं करूंगा भैया साइन। पीपीएनई का पुट टू यूज पूरा ऊपर वाले एग्जांपल में मैंने आपको क्या बताया था, आप मान लेते हो, लेकिन आप कह रहे हो ना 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 मैं नहीं करूंगा भैया, this is against our rules. वो कहता है बताऊं तेरे को, साले अगली बार बाहर निकाल देंगे तेरे को, या अभी बाहर निकाल देंगे, मान लो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, यार अप्रूवल वगैरह हम ले लेंगे। तो आपको धमका रहे हैं कि ऐसा कर नहीं तो तू खत्म। तो आप उनकी धमकी में या तो आ जाओगे तो, तो थ्रेट हो गया, नहीं आओगे तो ये सेफगार्ड है। क्या क्लाइंट आपको धमकाए तो आप मान लोगे उसकी बात? नहीं, आपने नहीं माननी है। और आपके राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए आपने कंपनीज एक्ट में देखा होगा कि ऑडिटर को रिमूव करना इजी क्यों नहीं है, कुछ रिमूव करने में किसी की अप्रूवल लेनी पड़ती है सीजे की, तो वो आप भैया धमकाने से बात नहीं बनेगी। This is intimidation threat. अब रीड करते हैं। <clears throat> Which occur when auditor are deterred from acting objectively. Deterred का मतलब क्या है यहाँ पे? रोकना, स्टॉप करना, काम ना करने देना। From acting objectively with an adequate degree of professional. आप क्वेश्चन पूछ रहे हो, चुप कर, कितने क्वेश्चन पूछता है, तो ये नहीं चलेगा भाई, ठीक है। Basically these could happen because of threat of replacement over disagreement with the application of accounting principle और pressure to disappropriate reduce work in response to reduced audit fee. मतलब आपको धमका रहे हैं, चुप कर, इतना पूछेगा तो तेरे को बदल देंगे किसी से, या तेरा काम कम कर देंगे, अभी तू इतना काम कर रहा है ना, अगली बार से तेरे को इतना काम नहीं। तो ये धमकाना हो गया, ये धमकी हो गया, प्रेशर हो गया। तो आप इस तरह से काम मत करना, ये भी क्या है अपने आप में एक थ्रेट है। चलो जी, सभी मेरे साथ रिपीट करेंगे पांच तरह के थ्रेट कौन कौन से थे? Number one self interest threat, number two self review threat, number three advocacy threat, number four familiarity threat, number five intimidation threat. आपको ये पांचों थ्रेट याद करने हैं। याद करने का मतलब ये पॉइंट तो एज इट इज याद करने हैं, ये इसमें आप सेल्फ रिव्यू थ्रेट को किसी दूसरे तरीके से नहीं लिख सकते। पांच पॉइंट एज इट इज याद करने हैं, एग्जाम्पल आपको याद करने हैं, ठीक है। लिखना कैसे है यू कैन डिसाइड. सॉर्टेड है जी। सर अगर इस तरह का कोई थ्रेट हो तो क्या कोई सेफगार्ड होना चाहिए? अगर इस तरह का कोई थ्रेट मिले जब मैं किसी क्लाइंट को एक्सेप्ट करूं तो क्या कुछ सेफगार्ड्स फॉलो करने चाहिए? Definitely yes. जब भी आपको कोई क्लाइंट मिले तो सबसे पहले आपको, आपने इस तरह के मिनिमम नंबर ऑफ AUDIT सुना है आपने, मिनिमम मैक्सिमम, कि आप कितने AUDIT कर सकते हो भाई? मैक्सिमम आपने बेटा सिर्फ कंपनीज एक्ट पढ़ा होगा अभी, राइट? आपके हिसाब से एक ऑडिटर कितने AUDIT ले सकता है? ट्वेंटी। उसके अंदर कुछ एक्सक्लूजन पड़े होंगे आपने, क्या? One person company, small company, private company, paid up capital up to hundred crore, ये आपने पढ़े होंगे, लेकिन ये रूल सही नहीं है, ये आपने लो में नहीं पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा ना। हमारा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट जो है वो कहता है आप तीस कंपनी के AUDIT कर सकते हो, समझ रहे हो मेरी बात? और उसमें भी एक एक्सक्लूजन है, one person company, small company. इसका मतलब क्या हुआ सर, मैं कंपनीज एक्ट को ना फॉलो करूं? नहीं करना पड़ेगा। सर मैं सीए एक्ट को ना फॉलो करूं? नहीं करना पड़ेगा। मतलब क्या निकल के आया, दोनों को फॉलो करो। सीए एक्ट कहता है आप ट्वेंटी कंपनी का AUDIT कर सकते हो, कर सकते हो एक्सेप्ट दीज, मतलब उनका तो कितना भी कर लो, वो तो चाहे हंड्रेड कंपनीज कर लो, प्राइवेट कंपनी बिलो हंड्रेड हंड्रेड करोड़, लेकिन सीए एक्ट क्या कहता है, रुक भाई तू मैक्सिमम कितना कर सकता है, थर्टी। तो इसका मतलब ट्वेंटी तो तू वो वाली रख जो कंपनीज एक्ट में अलाउ है, लेकिन कंपनीज एक्ट के हिसाब से तू प्राइवेट कंपनी कितनी भी कर सकता है, लेकिन सीए एक्ट आके आपको कहते हैं नहीं, तू सिर्फ कितनी और ऐड कर सकता है, दस और ऐड कर सकता है। सर ये सब मुझे याद करना है AUDIT में? नहीं बेटा, मैं सिर्फ आपको लिंकिंग करवा रहा हूं, आपके सिलेबस का पार्ट मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि आप, ताकि अब आपको सिर्फ ये बोला जाएगा सिर्फ किताब में लिखा है उतनी नॉलेज आपको होनी चाहिए, आपको पता तो होना चाहिए ना कि हमारा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के अंदर और भी फर्दर रूल्स आने वाले हैं। समझ आया? तो कह रहे ये सारे रूल्स देख लो, जितने भी थ्रेट है जब भी आप क्लाइंट एक्सेप्ट करो उन थ्रेट्स को कंसिडर करो, अगर कोई थ्रेट है तो उसके अगेंस्ट आप सेफगार्ड ले लो। क्या कहता है देखिएगा, safeguard to independence, the chartered accountant has a responsibility to remain independent by taking into account the context in which they practice, the threat to the threat to independence and safeguard available to eliminate the threats. क्या क्या है देखिएगा, following are the guiding principle in this regard. क्या क्या गाइडिंग प्रिंसिपल है वो आपने देखना है। Number 1, auditor should always be, पहले ही देखो ऊपर से ही सारे पॉइंट निकलेंगे, ये कोई नया कंसेप्ट नहीं है। Auditor should always be and appear to be independent of the entity and they are auditing. तो इसका मतलब क्या है, क्या हो गया, इंडिपेंडेंस ऑफ अपीयरेंस। आपने हमेशा अपने आप को कैसा शो करना है, यू आर इंडिपेंडेंट, बहकना नहीं है। क्लाइंट आपको कुछ दे रहा है आप बहक जाओ, हम लोग बहक जाते थे बट आपने नहीं बहकना है। Auditor should abide himself with the key fundamental principle, जो कि कौन कौन से थे, integrity, objectivity and professional scepticism. नहीं भाई, स्केप्टिसिज्म क्या बोल रहा है, auditor should consider threat to independence before accepting any audit assignment. ठीक है, तीन बेसिक पॉइंट। नंबर 1 क्या कहता है, अपीयर हमेशा इंडिपेंडेंट रहना है। दूसरा, फंडामेंटल प्रिंसिपल फॉलो करना है। तीसरा, before acceptance threat to independence को कंसीडर करना है। Fourth, in case of existence of any threat to independence, आपको क्या मिलता है, एग्जिस्टेंस मिलता है किसका जी, थ्रेट का। तो आप क्या करोगे, या तो उसको सोल्व करेंगे या फिर क्लाइंट एक्सेप्ट नहीं करेंगे। Auditor should not accept the engagement और put in place safeguard that eliminate them. If necessary safeguard cannot be put in place due to circumstance, auditor should withdraw. तो ऐसे केस में आप क्या कर लो जी, छोड़कर चले जाओ, विड्रॉ कर लो। If the auditor is unable to fully implement credible and adequate safeguard, then he must not accept the work. तो आपको काम एक्सेप्ट नहीं करना है। इसी के साथ आपका इंडिपेंडेंस का कंसेप्ट खत्म होता है इंटर का। आपको समझ आया क्या? प्लीज बस मुझे इतना बताइएगा, क्योंकि देखिए एक और बात मैं बोलना चाहूंगा जो कि भाई मेरे को ले आना प्लीज फुल स्क्रीन पे। ऐसे बहुत सारे कंसेप्ट हैं जिनके लिए मैं आपको बोलूंगा ये प्लेन कंसेप्ट है, इसे प्लेन रहने दो, रहने दो। इसका मतलब क्या है, ज्यादा दिमाग मत लगाओ, प्लेन चीज है, थ्योरेटिकल चीज है, थ्योरेटिक थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ो और आगे बढ़ो। प्रैक्टिकल कितना है अब मैं सिखाऊंगा। मैंने आपको इंडिपेंडेंस बता दिया, आपने पढ़ लिया जी, पांच तरह इंडिपेंडेंस को डिफाइन किया गया है, पांच तरह के थ्रेट बता दिए, उन्हीं में से ही निकल के क्या आ गए, सेफगार्ड। अब आपके दिमाग में क्वेरी आनी चाहिए थी, सर रियल लाइफ में इंडिपेंडेंस कैसे इंश्योर किया जाता है, लिखा कहीं? अब सुनिएगा, वो पहले कंसेप्ट करवा दिया, अब रियल लाइफ की बात। बेटा क्लाइंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? एक होती है फर्म, दैट इज केपीएमजी, इंडिया में हम उसको किस नाम से जानते हैं, बीएसआर। ठीक है, ये अलग अलग नाम क्यों है ये भी किसी क्लास में बताएंगे आपको।
केपीएमजी जो है उसके अंदर केपीएमजी के पास रिलायंस इंडस्ट्रीज का AUDIT आ गया, तो क्या केपीएमजी रिलायंस का AUDIT कर रही होगी या केपीएमजी का कोई एक पार्टनर उसका AUDIT कर रहा होगा? केपीएमजी का पार्टनर जो है, केपीएमजी ने किसी एक पार्टनर को असाइन किया होगा कि mister Kapil, you will take care of this Reliance Industries. आपने रिलायंस इंडस्ट्रीज की AUDIT रिपोर्ट को साइन करना है अपने नाम से और हमारी फर्म के नाम से। मैंने कहा जी बिल्कुल करेंगे। जैसे ही कपिल को रिलायंस के लिए असाइन किया गया, रिलायंस का पार्टनर कौन हो गया? Engagement partner Kapil. Engagement partner का मतलब उस एंगेजमेंट के लिए, कल ही मैंने एंगेजमेंट वर्ड यूज किया था ना, उस एंगेजमेंट के लिए who will be the responsible? The assigned partner, in our case mister Kapil Goyal. समझ आया यहां तक? अब इस पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंडिपेंडेंस भी इंश्योर करेगा, सारी लीगल रिक्वायरमेंट भी इंश्योर करेगा, सारे सेक्रेटरियल कॉम्प्लायंसेस भी इंश्योर करेगा, सारा execution, reporting, quality and everything. Who will ensure? The engagement partner. Engagement partner सबसे पहले देखेगा कि वेदर वी आर इंडिपेंडेंट और, तो इसके लिए क्या करते हैं सुनिएगा। रियल लाइफ में क्या होता है, आपके साथ जो होने वाला है वो बता रहा हूं मैं, ये तो थ्योरेटिकल था, what is independence, what are the threats, what are the safeguard, but sir real life में कैसे इंश्योर होता है? आपको सबसे पहले हमारी एक लीगल टीम होती है फर्म में, वो लीगल टीम पूरे एम्प्लॉइज को, पूरी कंपनी के एम्प्लॉइज को एक ईमेल करती है कि भैया हम इस क्लाइंट का AUDIT एक्सेप्ट करने का प्लान कर रहे हैं, इफ यू और your family member, share family member भी होल्ड, अगर आपके पास कोई भी शेयर है इस कंपनी में या इंटरेस्ट है डायरेक्टली, और फिर पूरी लिस्ट होती है उसकी कंपनी की और उसकी सारे एसोसिएशंस की उस कंपनी की, तो आप हमें बताएं। सर मैं, मेरे पास नहीं है तो ना बताएं। बेटा उस ईमेल का रिप्लाई करना ना मैंडेटरी होता है। क्या होता है जी? मैंडेटरी। उसमें वोटिंग बटन होता है, बेसिकली आपको वोट करना होता है। पहला होता है नो एक्सेप्शन। एक्सेप्शन का मतलब समझते हो यार? तू तो हिंदी कर देता है हर चीज। एक्सेप्शन का मतलब क्या है यहाँ पे बताइएगा, कोई बताएगा? एक्सेप्शन का मतलब है यहाँ पे, जैसे मैं कहता हूं नो एक्सेप्शन, तो मतलब मेरे यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, एवरीथिंग इज फाइन। अगर मैं कहता हूं यस एक्सेप्शन नोटेड, इसका मतलब मेरे पास कंपनी के कुछ ना कुछ शेयर हैं जिसकी मैं आपको डिटेल शेयर करूंगा। अब पार्टनर सबसे पहले ये ईमेल भिजवाएगा सभी को। सर सभी तो उस कंपनी का AUDIT कर ही नहीं रहे, बट मेरी फर्म का तो पार्ट है ना। बच्चों की ये क्वेरी भी होती है कि जो सिर्फ टीम है वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए या पूरा ऑफिस इंडिपेंडेंट होना चाहिए? कौन इंडिपेंडेंट होना चाहिए? पूरा ऑफिस। तो उन्होंने रिप्लाई कर दिया नो एक्सेप्शन।
सर मैं तो झूठा रिप्लाई कर दूंगा, दिमाग में आएगा आपके कि मैं तो, मेरे पास शेयर है लेकिन मैं बोल दूंगा नो एक्सेप्शन। बोल दे भाई, पार्टनर को फर्क नहीं पड़ता। बताओ क्यों? क्योंकि उसके पास अब एक एविडेंस आ गया कि आपने क्या सेल्फ डिक्लेयर किया है, मेरे पास शेयर्स। तो कल को मान लो आपके पास शेयर पकड़े गए तो क्या पार्टनर को सजा मिलेगी? नहीं, क्योंकि उसके पास क्या है, एविडेंस। आपका करियर खत्म हो गया, आया ना, क्योंकि आप भी तो क्या थे, चार्टर्ड, आपको ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। और ये चीज हमारी एक दूसरी टीम है, research टीम बेसिकली, जो इसी, और वो बैकग्राउंड में ना कुछ एम्प्लॉइज को हमेशा ट्रैक करके चेक करती है, वो हमें किसी को नहीं पता चलता। बेसिकली बड़े लेवल पे चेक होता है, पार्टनर लेवल पे, क्योंकि एक एम्प्लॉय अगर रख भी रहा है तो वो क्या ही कर लेगा। तो जनरली जो बड़े लेवल के लोग होते हैं उनके बैंक डिटेल्स, उनके पूरा इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो, उनके परिवार का इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो वो टीम पीछे चेक कर रही होती है। तो इस तरह से आप बच नहीं पाओगे। तो पहला समझ आया पार्टनर कैसे इंडिपेंडेंस को इंश्योर करता है, मेल भेजकर, ईमेल भेजकर उसमें मैंडेटरली आपको रिप्लाई करना पड़ता है। इस तरह से पार्टनर के भाई का एविडेंस आ जाता है, वी आर इंडिपेंडेंट। हाँ जी, ये था कि रियल लाइफ में इंडिपेंडेंस कैसे इंश्योर किया जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ पूछना है? अब इंडिपेंडेंस के रिगार्डिंग अगर आपको कुछ पूछना है तो प्लीज पूछेगा। एक्सेप्शन ये कि डिफरेंस, एक्सेप्शन को आप क्या बोल सकते हो, इज इक्वल टू डिफरेंस, कि हाँ भैया जो आपने लिखा है मेरे पास उसका क्या है, डिफरेंस है, मतलब जैसा आप बोल रहे हो वैसा नहीं है। आपने पूछा क्या आपके पास शेयर नहीं है, मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे पास है। हाँ जी, कोई क्वेरी कुछ पूछना चाहोगे बताइएगा। ऑब्जेक्टिविटी का भी पूरा कंसेप्ट आएगा, इसका भी बेसिक मतलब आप ये समझिए कि आपको अपना काम अपने हिसाब से करना है, किसी दूसरे के हिसाब से नहीं करना है, ठीक है। कुछ और पूछना है तो बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं हम। ऐसा कोई रूल नहीं है, पहले ही बोला है, पहली लाइन में बोला है to define precisely independence is not possible. तो आप ये मान के चलो किसी को भी नहीं लगना चाहिए। अगर किसी एक को भी लगता है कि मैं गलत काम कर रहा हूं तो इसका मतलब इंडिपेंडेंट। आप एक बात बताओ, आपने कोई चोरी की, ठीक है, अभी तक सिर्फ आपको पता है आपने चोरी की और आप ईमानदारी का ढोंग कर रहे हो। बेटा बैठो, आप साथ साथ एग्जाम्पल सुनना आपकी क्वेरी का। आपने चोरी कर ली, मोनिका सिंह ने चोरी कर ली, मोनिका आपने मान लो कुछ चुरा लिया, अभी तक सिर्फ आपको पता है आपने चुराया, but you are acting as an independent. But आपको चुराते हुए ना वो सीसीटीवी कैमरा के पीछे एक सिक्योरिटी इंचार्ज बैठा है, सिर्फ उसने देखा है कि आपने कोई ना कोई सामान तो आप मुझे बताओ, क्या आप इंडिपेंडेंट हो या आप ये बोलोगे कि सर मैं तब तक इंडिपेंडेंट हूं जब तक वो सिक्योरिटी इंचार्ज सबको ना बता दे? बताओ कब तक आप इंडिपेंडेंट हो? सर जब आपने चोरी की ना, उसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपका इंडिपेंडेंस क्या हो गया, खत्म हो गया। वहां पे ऐसा कोई रूल नहीं है कि एक को पता चलेगा तब इंडिपेंडेंट हूं या दस को पता चलेगा तब हूं। भैया आप इंडिपेंडेंट नहीं हो, वो आपके माइंड से आपको ऑलरेडी पता चल चुका है। तो भैया कहां पे थे हम? AUDIT की डेफिनेशन पे। कहां गई? AUDIT की डेफिनेशन पे थे। थैंक यू मोनिका इतना ध्यान रखने के लिए। बच्ची कह रही है सर पानी पी लीजिए, डेढ़ घंटा हो गया आपको। लो जी, सही बात थी, थैंक यू। <clears throat> भाई स्क्रीन, हाँ देखिएगा, पहले वापस से आ गए कहां पे, डेफिनेशन पे, जहां से स्टार्ट किया था। क्या कहता है? एन AUDIT इज एन, समझ आया independence of financial information. Information word क्यों यूज किया है मैंने? क्योंकि जो फाइनेंशियल है, मैं बड़े देसी तरीके से बता रहा हूं अभी, वो क्या है, एक आउटपुट है आपका, जो कि बहुत सारे इंफॉर्मेशन को यूज करते हुए एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में, बैलेंस शीट पी एंड एल के फॉर्म में आपके सामने बनकर आया है। तो क्या सिर्फ फाइनेंशियल को देख के मैं बता सकता हूं क्या ये सही है? मुझे उसकी जनरल एंट्रीज पे, लेजर पे और उसके बेस डेटा पे जाना ही पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, आप बताओ? डेफिनेटली। तो वर्ड क्या आया? फाइनेंशियल। और एनी एंटिटी, चाहे आप किसी भी AUDIT, किसी भी एंटिटी का AUDIT क्यों ना करें, दोबारा रीड करते हैं। An audit is an independent examination of financial information of any entity, whether profit oriented और सर इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि अगर एनजीओ है तो उसका AUDIT भी दिमाग खोलकर करना पड़ेगा? यस, उसमें भी आपको सारे रूल्स फॉलो करने हैं। आप ये नहीं बोल सकते सर ये तो छोटी सी कंपनी है तो इसमें अपन जल्दी जल्दी काम कर लेते हैं, ये बड़ी कंपनी है तो इसमें अच्छे से कर लेते हैं। नहीं भैया, आपने काम हर जगह पे अपना पूरा करना है। ये सोचकर काम नहीं छोड़ देना है कि यार ये तो बेकार कंपनी है छोड़ दो, ये छोटी कंपनी है छोड़ दो, ये तो प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रही छोड़ दो। नहीं भैया, आपके जो अपने रूल्स हैं वो आपने पूरा हमेशा फॉलो करना है, and irrespective of its size और लीगल फॉर्म, कोई भी लीगल फॉर्म क्यों ना हो, चाहे लिस्टेड है चाहे प्राइवेट है, जिसके जो रूल्स है सारे फॉलो करने हैं। When such an examination is conducted, why? With a view to express an opinion thereon. हम इस पे क्या एक्सप्रेस करते हैं? ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं। ओपिनियन के साइड में लिख लीजिएगा, will discuss opinion in chapter number nine, nine और टेन, AUDIT रिपोर्ट।
ठीक है जी। अब ये डेफिनेशन एनालिसिस करने की जरूरत है मुझे? आई थिंक नो, क्योंकि जो बातें मैंने बोली है वो सब यहीं पे लिखी हुई है। आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीजें भी ऑलरेडी कवर हो चुकी है। जो AUDIT है वो एक क्या है बेटा, इन सिस्टमेटिक एंड इंडिपेंडेंट वर्क है। इंडिपेंडेंस मींस वो नीचे वाला कंसेप्ट ही ऊपर एक लाइन में लिखा हुआ है, that the judgment of a person is not subordinate to wishes of another person. It required that he should not act under any influence, thus he can work in a completely unbiased. फिर मैंने नीचे वाले कंसेप्ट का रेफरेंस दे दिया कि एक एसए नंबर 220 आएगा, वहां पे डिटेल में दिया हुआ है। हम AUDIT किसका करते हैं जी? फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। Auditor opinion is on financial statement including profit and loss account, balance sheet and notes to account. Financial statement बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? ऑडिटर की, मैनेजमेंट की। The preparation of financial statement as per, यहां मैं रुकूंगा, क्या बोलता है, as per applicable financial reporting framework is the responsibility of management. Sir ये एफआरएफ क्या है? मैंने आपको कल ही बताया था कि जो सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं ये इंडिया के हिसाब से नहीं पढ़ रहे हैं, हम ये इंटरनेशनल लेवल पे पढ़ रहे हैं। या समझो इंडिया में भी तो बहुत सारी एंटिटी है ना, बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, प्राइवेट लिमिटेड है, अलग-अलग एंटिटी है, स्कूल है, एनजीओज है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, सबके फाइनेंशियल बनाने के रूल्स अलग हैं। तो मैं यहां पे किसी एक डेफिनेशन में ये थोड़ी ना लिख सकता हूं स्केड्यूल 3, तो आपको ये लिखना होगा ना एप्लीकेबल लॉ एंड रेगुलेशन। तो फाइनेंशियल के लिए जो वर्ड आता है वो क्या आता है? FRF, applicable financial reporting framework, कि जिस फ्रेमवर्क में जिस तरह से फाइनेंशियल्स जाने हैं उसी तरह से बने हैं, वो आपको चेक करना पड़ेगा। और वो बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? मैनेजमेंट की। ठीक है। Entity, his client can be any entity, whatever is the legal form, it may be proprietorship, partnership, trust or company. The entity may be profit oriented or a charitable one. अब आप एक बात बताइए, क्या ये पॉइंट आपको दोबारा लाइफ में रीड करने की जरूरत है? हाँ, कभी मत करना, ठीक है। ये एक बार बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए जरूरत होती है, दोबारा इसको रीड करने की जरूरत नहीं है। ओपिनियन देखिएगा, हिज ओपिनियन, हिज ओपिनियन मतलब बेटा auditor opinion is on true and fair view of the financial. या वर्ड करेक्ट क्यों नहीं लिखा? क्योंकि वी कांट टेस्ट 100% ट्रांजैक्शन। कर सकते हो क्या? नहीं तो 100% कर सकते हैं, हो सकता है क्लाइंट ने क्या कर रखे हो, फ्रॉड कर रखे हो, तो यहाँ पे word true and correct fair लिखा जाएगा। फेयर का मतलब है कि जिस एफआरएफ के हिसाब से, जिस अकाउंटिंग प्रिंसिपल, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से जिस तरह से काम होना चाहिए था उस तरह से ही मोटा मोटा हुआ है। ठीक है। फॉर दिस फेयर व्यू के लिए, for this it is necessary that, आप कब बोलोगे फाइनेंशियल सही बने हैं? When financial statement have been prepared using acceptable policies which are consistently applied. आपने सुना है the accounting policy should be consistently सुना है ए एस वन ही शायद बोलता होगा। Financial statement have been prepared as per relevant regulations, there is appropriate disclosure of all the material. तो तीन वर्ड बोल रहे हैं यहाँ पे, मैंने हाईलाइट किया हुआ है आपके लिए अलग से कि फेयर व्यू कब बोलेंगे, जब फाइनेंशियल सभी सही पॉलिसीज को फॉलो करके, रेगुलेशंस को फॉलो करके और सारे डिस्क्लोजर्स हैं, तो हम बोलते हैं भैया फेयरली प्रेजेंट है फाइनेंशियल्स। यस और नो? ये भी बड़ी बेसिक बात थी। मैंने अच्छा ऊपर आपको लिखने की जरूरत नहीं है, इस बार हमने बुक में डाल दिया कि भैया डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओपिनियन कहां पर आएगा, एस ए सेवन हंड्रेड सीरीज के अंदर। एक और लाइन है यहाँ पे, इन इंडिया, अब इंडिया की बात कर रहे हैं specially, who will conduct the audit? A company secretary? Who? Oh, chartered accountant. The practicing chartered accountant or a chartered accountant? Practicing chartered accountant, the person who have certificate of practice. In India, audit is to, is to be conducted by a professional having good accounting and auditing background. A chartered accountant having certificate of practice is eligible to conduct audit. ठीक है जी, तो यहाँ पे आप अपनी बुक्स में लाइन लगा लीजिएगा प्लीज। ठीक है, मेरा काम क्या है, आपको उस 1.5 डेज के लिए प्रिपेयर करना कि आप इस कंटेंट को रिवाइज कर सकें। तो प्लीज आज ही से ही ना आपको उस दिन के लिए तैयार होना है। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे पास आते हैं, कपिल सर बताओ 1.5 डेज में कैसे तैयारी करें। मैं कहता हूं तू कहाँ था, लेक्चर 1 2 3 4 जो भी हमने लिए हर क्लास में बताया जा रहा था, कहाँ थे? सर मैं सो रहा था सर। हर लेक्चर में बताऊंगा बेटा, हर लेक्चर में आपको बुक के अंदर मार्किंग करनी ही करनी है, अदरवाइज आपको बाद में दिक्कत आएगी। तो बेटा इसीलिए तो बोल रहा हूं क्योंकि रिकॉर्ड हो रहा है, यूट्यूब पे वीडियो आप देख के दोबारा कर सकते हो, इसका पीडीएफ Telegram पे शेयर कर दूंगा। 5 क्लास में बुक नहीं है आपके पास, 6th क्लास में तो होगी ना, तो ये वाला कंसेप्ट आप स्किप कर सकते हो, कोई डाउट? जहां तक लाइन लगी है ऊपर सिर्फ आपको रीड करना है आर। ठीक है जी, तो आपने अभी तक आपने कोई एक एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से कुछ नहीं किया, ओनली एंड ओनली अंडरस्टैंडिंग। ठीक है जी, आगे चलते हैं। <clears throat> Break. The auditor conducting audit, the person, the auditor who is conducting audit to, should take care to ensure that the financial statement would not mislead anybody. Would not mislead anybody को आप बोलो आई, बोलो love you, I love you. क्या लिखा मैंने? Exam question. आपके पेपर में एक लाइन आएगी कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है they should not mislead anybody. What you will consider to ensure that the financial statement are not misleading. तो यहां पे सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग के प्रोस्पेक्टिव से बात की गई है। ये कह रहा है कि अकाउंट्स कब मैं बोलूंगा, कब मैं बोलूंगा कि कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीडिंग नहीं है।
कब आप बोलोगे कि कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीडिंग नहीं है? बताओ कब बोलोगे? जब sir financial statement is an input और आउटपुट। सर अगर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपनी जनरल एंट्रीज के हिसाब से बने हैं, सारी जनरल एंट्री को कंसिडर करते हुए, तो ये मिसलीडिंग पहला। आप जनरल एंट्री को रिप्लेस कर सकते हो लेजर से। दूसरा सर इसके अंदर कोई भी अनरिकॉर्डेड ट्रांजैक्शंस नहीं है। दूसरा एक दो पॉइंट अभी आप ऊपर पढ़कर आए हो, this financial statement are prepared with the consistent accounting policies with the regulations, हाँ या ना? If there is any change in accounting policy, the accounting policy should be properly disclosed, yes or no? Sir ये तो AS1 की बातें कर रहे हो आप, डेफिनेटली यस। उसके अलावा जो डिस्क्लोजर गए हैं वो एज पर एफआरएफ गए हैं। तो मैंने क्या किया, फाइनेंशियल्स जिस तरीके से बनते हैं सिर्फ उसी चीज को ट्रांसलेट करके बोला वही ये है, यहाँ पे पढ़िएगा प्लीज। तो ये अकाउंटिंग के एंगल से लिखा गया answer. In doing so auditor has to see that the financial, और एक ये है ना ही वर्ड जो है, जहां पे भी आपको ही वर्ड दिखे, मैं कोशिश करूंगा प्रिंटिंग से पहले इसको चेंज, यहाँ पे वर्ड चेंज करके लिखना चाहिए हमें क्या, auditor. In doing so, auditor has to see that the financial statement would not mislead anybody by ensuring, क्या क्या इंश्योर करोगे भाई, दैट, और ये हैं एग्जाम्पल्स। AUDIT जो पूरा गेम है ना, ये गेम है किसका, एग्जाम्पल का। तो आपका जजमेंट है, आप चार एग्जाम्पल है यहाँ पे, आप और चार नए बना सकते हैं। पहला एग्जाम्पल क्या कहता है, the accounts have been drawn up with reference to entries in the books of account. जो एंट्रीज हैं उनसे बनाया गया है। The entries in the books of account are adequately supported by sufficient and appropriate. यहां पे एक वर्ड आपके लिए नया है, सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट। एविडेंस आप समझ जाओगे, हाँ या ना? तो sufficient and appropriate will discuss later on. देखो सबसे पहले कहता है फाइनेंशियल्स बने हो किससे, जनरल एंट्री से। अब जनरल एंट्री क्या, कुछ भी पास कर दे बेटा, एक एंट्री पास कर दे, क्या, purchase account debit to bank 5 crore से कर दोगे आप? क्या कहोगे सर कुछ डॉक्यूमेंट तो दो। तो जो जनरल एंट्रीज हैं उस वो किससे सपोर्टेड है, प्रॉपर एविडेंसेस से। उसके बाद क्या कहता है, none of the entries in the books of account have been omitted in the process of compilation. आपने कोई भी अनडिस्क्लोज नहीं करना। The information convey by the statement is clear and unambiguous. Clear का मतलब क्या है, क्लियर, क्लियर ही वर्ड यूज कर लो आप, अनएम्बिगियस वर्ड को छोड़ सकते हो। क्लियर मतलब यहाँ पे क्लियर क्या डिनोट करता है आपको, आपका स्केड्यूल 3 क्या बोलता है? स्केड्यूल 3 बोलता है कि आपने सबसे पहले non current asset, current asset, दो स्टेटमेंट बनानी है, उसके अंदर ट्रांजैक्शंस को इस तरीके से आपने डालना है। अकाउंट के नाम वहां पे दिए गए हैं। क्या अगर मान लो मैं किसी कंपनी का AUDIT कर रहा हूं, मैं चेंज कर सकता हूं उनको? नहीं। तो जो एफआरएफ की रिक्वायरमेंट है ना, जो नोमेनक्लेचर्स हैं, वही सारे आपने यूज करने हैं, आपको डिफरेंट यूज नहीं करेंगे। द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और आप डिस्क्लोजर करते हो अकाउंट्स में, आर प्रॉपरली क्लासिफाइड।
Are properly classified, described and disclosed in conformity with the accounting standards. The statement of account prepare, आखिरी लाइन अपने पॉइंट से लिख रहा है auditor, the statement of account prepare a true and fair picture of operational result and the asset and liabilities. तो पूरी अगर मैं एक चेन बनाऊं, एक फ्लो बनाए हम, तो फ्लो क्या बन के आ रहा है बताओ। अगर आपसे मैं फ्लो बनवाऊं तो फ्लो क्या बन रहा है इसका? सबसे पहले क्या कह रहे हैं, जनरल एंट्री से क्या बने, जनरल एंट्री से क्या बने, अकाउंट्स, या फिर आप वर्ड यूज कर सकते हो क्या, फाइनेंशियल्स। और उसके बाद क्या कह रहे हैं, जनरल एंट्री के लिए क्या होना चाहिए आपके पास, एविडेंस। उसके बाद क्या कह रहे हैं, जनरल एंट्री क्या नहीं होनी चाहिए, अनरिकॉर्डेड। उसके बाद क्या कह रहे हैं, स्टेटमेंट कैसी होनी चाहिए, क्लियर, सारे डिस्क्लोजर क्या होने चाहिए फाइनेंशियल में। और उसके बाद कह रहे हैं पिक्चर कैसी होनी चाहिए, ट्रू एंड फेयर। हो जाएगा याद? रटने की जरूरत है आपको इस वाले कंसेप्ट को, ये याद करना है, ये पॉइंट आपको याद। कुछ बच्चे ना आंसर तो याद कर लेते हैं, क्वेश्चन भूल जाते हैं, तो आपने क्वेश्चन भी याद रखना है। The auditor conducting audit should take care that the financial statement would not mislead. तो कब फाइनेंशियल आपके मिसलीडिंग नहीं होंगे, क्या देखोगे आप? तब आपने बताना है कि फाइनेंशियल किससे बने हो। एक बार और रिपीट कर लेते हैं, फाइनेंशियल किससे बने हो, और जनरल एंट्री के, के पास क्या है, एविडेंस। कोई भी अनरिकॉर्डेड जनरल एंट्री, सारे डिस्क्लोजर, और फाइनेंशियल्स क्या होने चाहिए, ट्रू एंड फेयर। ऐसा होगा तो क्या होगा, मिसलीडिंग नहीं होगा। और मिसलीडिंग नहीं होगा तो क्या होगा, फाइनेंशियल प्रॉपर होंगे। फिर क्या होगा, जो user of the financial statement है उनका कॉन्फिडेंस, रिलायबिलिटी। आखिरी लाइन पढ़िएगा, auditing provide assurance, it is basic nature lie in, lies in providing assurance to user, providing confidence to user of the financial statement. Such an assurance lends credibility to financial statement. Audited financial statement provide confidence to user that the financial statement reflected in financial statement can be relied upon. बात समझ आई जी? सर ये ऊपर का पैराग्राफ नीचे का पैराग्राफ याद करना है? नहीं, आपने सिर्फ और सिर्फ किस पे फोकस करना है, पॉइंटर पे। समझ आया जी? तो ये था हमारा पहला एग्जाम का क्वेश्चन। मैंने जितना भी कुछ करवाया, कुछ बच्चे पूछते हैं सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो। लो जी, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। इस वीडियो का क्लिप, मैं टाइम तो मेरे पास नहीं है, मैं टाइम भी नहीं नोट कर सकता, मेरे साथ कहीं चल ही नहीं रहा हूं। इस वीडियो का क्लिप ना यूट्यूब से मैं देख लूंगा, चलो, या यूट्यूब पे कोई देख रहा है प्लीज कमेंट कर देना मेरे को टाइम, मैं अलग से यूट्यूब पे डालूंगा। सुनिएगा, अटेम्प्ट है नवंबर 2022, आपके पेपर में क्वेश्चन आते हैं 21, 21। मैंने पहली बार अपनी लाइफ में मई 22 या नवंबर 22 अटेम्प्ट था, मैं ऊपर नीचे हो सकता हूं, मैंने पहली बार अपनी लाइफ में एक लिस्टिंग इशू की जिसको मैंने नाम दिया important question listing for your November 22 exam. पहली बार अपनी लाइफ में। उसके पीछे देने का ना एक लॉजिक था, ऐसे ही हवा में नहीं दी गई थी वो। 21 में से 16 क्वेश्चन आ गए उस लिस्ट में से, 16 बच्चों ने कहा पेपर आपने बनाया है। मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं बनाया, मुझे दिख रहा था ये आ सकती है, ये क्वेश्चन इस बार बहुत सारे चेंजेस हुए थे तो ऑब्वियसली चेंज में से आईसीआई क्वेश्चन पूछेगा। फिर मैंने एक और लिस्टिंग बनाई, important question for your next attempt, क्योंकि मैंने देखा 40 चीजें ऐड हुई थी, 16 आ गई, मेरे पास अभी भी 24 पेंडिंग है, मतलब इनमें से भी 4-5 आएंगे। अगली बार फिर से 7-8 क्वेश्चन आ गए, सेम डिट्टो। फिर मेरे पास 10 कंसेप्ट बचे हुए थे, आया ना। मैंने तीसरी बार फिर बोला important question for your exam, अगली बार फिर 5-6 आ गए। अब मेरे पास सारा पिटोरा था जो खत्म हो गया। मैंने बच्चों को यह बात आकर बोल दी कि अब बच्चों का ना फोकस फिर चेंज हो गया कि यार हमेशा इसे है ना ये क्वेश्चन पूछ रहा है तो इस बार ना पूरा दिमाग इसी पे लगा के जाएंगे। मैंने एक लाइव सेशन लिया, मैंने कहा ये चीज इस बार पेपर में, बच्चे कह रहे हैं साले हम इसी को तो पढ़ रहे थे सुबह से, तुम कह रहा है ये नहीं आएगी। मैंने कहा ये नहीं आएगी, मैं क्लियर हूं, क्या आएगा वो इस बार नहीं समझ आ रहा, बट ये नहीं आएगा। उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, तुम पिछले 3 अटेम्प्ट से भगवान श्री राम बने हो, इस बार पीछे नहीं हट सकते, इस बार भी एक लिस्ट दो। कौन सी लिस्ट? भाई मैंने दिल पे पत्थर रखा, क्योंकि मैं ना देता तो पता है क्या होता, इस बार 400 की जगह 100 बैठे होते। वही बच्चे कहते उसके पास मत जाइए, उस मानस के पास, उसने हमको नहीं दी क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कहां चले जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्टिंग दी गई, बोला भी गया भैया इस बार स्पेशली एक बात बोली कि इस लिस्टिंग को रेफर मत करना, मेरी मेन बुक निकाल लो, जो जो मैंने इंपॉर्टेंट मार्क करवाया ना बुक में जाके इंपॉर्टेंट लिख लो, पूरा पढ़ते हुए चले जाना, जहां वो इंपॉर्टेंट आए उसको थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। वहीं बैठो 2 मिनट, ठीक है। अभी इधर देखो भैया, तो <clears throat> हमने लिस्ट इश्यू कर दी।
मैं ना नटशेल में बोल रहा हूं, एक भी क्वेश्चन नहीं आया नवंबर 23 के अंदर। मजे की बात यह है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ना, जो अच्छे कंसेप्ट होते हैं, 21 में से वहां से 7 क्वेश्चन आए या 6 आए। जो इंपॉर्टेंट चैप्टर होते हैं, जो हर अटेम्प्ट में 15 से 20 नंबर की कवरेज रखते हैं, वहां से 8-8 नंबर का काम आया। कहां से पेपर आया? जहां से 3 नंबर का काम आता है, उससे 12 का आ गया। आया डायरेक्ट। मैं कह रहा हूं इतना प्लेन पेपर आज तक नहीं आया। नवंबर 23 का जितना प्लेन पेपर है ना, मतलब बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन, इतना पेपर कभी आज तक प्लेन ही नहीं आया। लेकिन जो बच्चा सिर्फ और सिर्फ सेलेक्टिव स्टडी करके जाता था कि मैं ये 3 चैप्टर करके जाऊंगा, इनसे तो 40 नंबर का काम आता है, उसने पेपर में देखा होगा इससे तो 15 नंबर का काम आता है, फिर उसने आंखें बंद की होगी, कपिल जी को याद किया होगा और नाम लेके लिखना चालू कर दिया होगा। मतलब पूरे सेशन में, इस 5 मिनट के सेशन में मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं बेटा, क्या समझ आया इससे कि आप अगर सेलेक्टिव स्टडी पे जा रहे हो और सिर्फ इंपॉर्टेंट कर कर जा रहे हो तो किस्मत अच्छी हुई तो लग गए, मतलब पेपर लग गया सही, नहीं तो ना आपने अपना अटेम्प्ट खराब करना है। तो कंक्लूड कर रहा हूं, आप जब भी करेंगे पूरा चैप्टर करेंगे। अगर आपको लग रहा है मेरे बस की बात नहीं है, पूरा चैप्टर छोड़ देंगे, क्योंकि उस टाइम ना एक माइंडसेट के साथ जा रहे हो आप कि भाई इस 10 नंबर को तो मैं इग्नोर करके चलूंगा, फिर वो आएगा भी तो भी आपको दुख नहीं होगा। समझ आ रहा है? क्योंकि आप पूरा छोड़। तो यहां से एक लर्निंग है भैया, जो मैं इंपॉर्टेंट बताता हूं उसका मतलब यह है कि जब आप रिवीजन कर रहे हो ना तो उसमें थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट डाल लो, दो बार राइटिंग प्रैक्टिस कर लो, बाकी को छोड़ना नहीं है, ठीक है? ध्यान रहेगी ये बात। लेक्चर 3 के अंदर है, अलग से भी डाल दूंगा इस बार, क्योंकि नवंबर 23 का बच्चा देखना इस बार 90 मार्क्स भी आएंगे, लेकिन इस बार जिस बच्चे के 60 आ सकते थे उसके 45 भी आएंगे, ठीक है? अभी हम स्वागत करते हैं हर्ष मेहता का, जो कि हमारे बीच में है। माइक दे दीजिएगा प्लीज। AUDIT में इस अटेम्प्ट में इन्होंने 75 मार्क्स स्कोर किए हैं, ठीक है? एक बार इस चीज के लिए भी तालियां। 75 नंबर लेने के लिए AUDIT में भैया हिम्मत लगती है। उसके अलावा he is doing his articleship with PwC। और सबसे अच्छी बात जो मेरे को लगता है ताली का हकदार है ये, इसकी अभी एक मीटिंग चल रही थी, इसने कहा सर मेरी मीटिंग है ऑफिस की। मैंने कहा एक काम कर, तू आजा मेरे ऑफिस में बैठ के अपनी मीटिंग कर, और जब 1 बजे मीटिंग खत्म हो जाए तब आना। तो ही इज जस्ट, तेरी मीटिंग अभी खत्म हुई होगी भाई, तो अपनी मीटिंग खत्म करके आपके लिए आ रहे हैं, आपको क्लास में गाइडेंस देने के लिए। तो इस चीज के लिए भी तालियां आपको। कैसे हो?
बहुत बढ़िया लगा तुम्हें देखकर। क्या पतला हो गया यार तू तो,
वैसे
ऐसा ही है। ये यहाँ पर बैठता था, इसकी सीट बिल्कुल फिक्स थी और हर चीज का बहुत बेहतरीन जवाब देता था। मैं इसे चुप करता था, मैंने कहा हर्ष रुक जा, याद है?
याद है।
मैं कहता था, पिछले अटेम्प्ट में था आपके साथ, मैंने कहा हर्ष रुक जा, पहले पूरी क्लास को सोचने दे। ऐसा नहीं है मैं पूछता नहीं था, लेकिन मैं पूछता था चल अब तू भी बता। तो बेसिकली ना आपको ऐसा बनना है, मैं ये बोलूंगा यार, कभी ये नहीं कि यार कुछ भी बीच में, इसी के क्लास में और भी मानस थे जिससे मैं परेशान भी थे, लेकिन इसने ना अपने एक ऐसा ऐसा प्रेजेंट किया इसने अपने आप को हमारे साथ कि ना ये भाई बन गया है। मतलब इसके रिजल्ट से पहले भी मैं इसके साथ कनेक्टेड था, इसके रिजल्ट के बाद भी मैं इससे अच्छे से कनेक्टेड हूँ और आज भी कनेक्टेड हूँ। और मुझे लगता है ये जो रिलेशन है, जो हमारा बॉन्ड है, मतलब एक स्टूडेंट और एक टीचर का तो ऑब्वियसली था और आगे भी रहेगा, लेकिन उसके अलावा ये बॉन्ड काफी आगे जा चुका है, बहुत आगे बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि ये डिजर्व करता है। तो आपने भी, मैं यही बोलूंगा कि आपके जितने भी आपकी लाइफ में जो लोग मिलते हैं ना, उनके साथ एक बहुत अच्छा रिलेशन बनाना है। कुछ गलतियां करता है, तूने इनको तो बताई नहीं होगी वो गलतियां,
नहीं सर, पिछले बैच में बताई।
हाँ तो इससे पिछले का था ना, कुछ गलतियां भी करता है, भोला है, I think now he is mature enough, दाढ़ी वाड़ी अच्छे से बढ़ा ली है, रियलाइज हो गया था, बहुत अच्छी बात है।
रियलाइज हो गया था सर ये।
तो एक काम करते हैं, मैं आपके बिहाफ पे क्वेश्चन पूछूं कुछ, या आप ही लोग पूछोगे? पहले मैं कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछता हूं, देन लाइव के स्टूडेंट और जो फेस टू फेस स्टूडेंट है वो क्वेरी पूछ लेना। हर्ष, सबसे पहले तो ये बताओ आर्टिकलशिप कैसी चल रही है?
सर अच्छी चल रही है, बस सैटरडे सर संडे भी वर्किंग होता है। हमें लगता है बिग फोर में आर्टिकलशिप लग जाएगी, लाइफ सेट हो जाएगी, वहीं बिग फोर में आर्टिकलशिप लग जाएगी, लाइफ सेट हो जाएगी, वहां से असली प्रॉब्लम शुरू होती है एक्चुअली।
इधर आके बात करो, इधर आ जाओ। हम्म। अच्छा, प्रॉब्लम मतलब क्या हो रहा है तुम्हारे साथ, तुम्हारी जिंदगी में क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं?
सर पढ़ने लिखने का टाइम तो उन्होंने कुछ दे नहीं रखा है, वर्किंग आवर्स कोई फिक्स नहीं होते हैं, बस जाने का टाइम है, साढ़े दस बजे पहुंचना है, आने का कोई टाइम नहीं होता।
ठीक है, ठीक है, हाँ
रात को तीन बजे भी निकल रहे होते हैं, कभी निकलना हो तो छह बजे भी निकल जाओ।
ठीक है, हम्म। तो ये बातें क्या तुमने मेरी क्लास में सुनी थी कि रात को तीन बजे निकलोगे या तुम्हारे लिए सरप्राइज था? ये और बता दो।
सर सुनते वक्त ना लगता है चलो देखा जाएगा, बट जब असली में एक्सपीरियंस करना पड़ता है और डायरेक्टर बोल दे कि आज पूरी रात बैठी है, तो फिर सर ऐसे हिट होता है कि अच्छा रियलिटी चेक मिल गया आज।
हाँ, तो ये बड़ा देखो स्टैट AUDIT का ना एक प्यार है। आप जब भी अपनी फर्म में काम करने जाएंगे तो we don't have any working hours. आप ये मत सोचिएगा कि मम्मी मैं दस बजे जा रहा हूँ, छह बजे आ जाऊंगा। <laughs> ऐसा नहीं है। आप दस बजे जाएंगे, आएंगे कब वो आपको भी नहीं पता। तो हमारे यहाँ कोई वर्किंग आवर्स नहीं है and this is our life.
एक्सेप्ट इट. अगर आप नहीं एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं तो AUDIT प्रोफाइल में, स्टैट AUDIT प्रोफाइल में तो मत आना भैया, अदरवाइज लग जाएगी आपकी।
सर फर्स्ट ईयर फिफ्टीन थाउजेंड।
स्टाइपेंड कितना मिलता है? फिफ्टीन थाउजेंड। और तुम ट्रेवल में बनाते हो? अच्छा, फर्म देख लेगी तुम्हारी ये वीडियो?
<laughs> नहीं सर, आ, हमारा वर्क सारा ऑफिस से ही काम होता है, तो फिर ट्रैवल कुछ है नहीं।
अच्छा, तू क्लाइंट प्लेस पे नहीं जा रहे हो?
मैं तो सर ट्रांसफर प्राइसिंग में हूँ ना।
अच्छा, टीपी में चला गया तू, ठीक है। तो अदरवाइज हम ट्रैवल में भी हमें पैसे मिलते हैं। जैसे केपीएमजी की पॉलिसी होती है, भाई आप अपनी गाड़ी लेके चले जाओ, दस रुपए किलोमीटर ले लो, आप शायद बढ़ा दिए होंगे तेरह चौदह रुपए। आपका चाहे एक रुपए का खर्चा है चाहे पंद्रह का है, हमें कोई मतलब नहीं है। तो वहां पे भी जैसे अगर आप सत्तर अस्सी सौ किलोमीटर गए तो आपको टेन के हिसाब से थाउजेंड रुपीज डेली के अलग से मिल जाएंगे। तो जो एक बिग फोर का आर्टिकल है, तो वो मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर आप एक नॉर्मल लाइफस्टाइल मेंटेन कर रहे हो तो आपका अपने पेरेंट्स के ऊपर से डिपेंडेंस खत्म हो जाता है। तुम्हारा कितना तुम्हारे पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंस है आज के दिन?
घर वाले तो कहते हैं बस कर जा, पर मैं कहता हूँ चलने दो जब चल रहा है।
<laughs> अच्छा, मतलब तुम अभी भी ले रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लूटते रहो,
<laughs>
बहुत अच्छी बात है। चलो, बिग फोर की लाइफ के बारे में समझ आया। टफ लाइफ है बट लर्निंग बहुत है। ये जो आज इतना रो रहा है ना, एक और प्राणी है शुभम, इसका सीनियर था वो, राइट? शुभम है मेरा ये स्टूडेंट फेस टू फेस का ही आपका। वो तो रो दिया कि सर मैं तो छोड़ रहा हूं। दो साल के बाद कहता है मैं जा रहा हूं सर। मैंने कहा क्यों? लग गई सर, इतना नहीं, इतना नहीं कर सकता। मैंने कहा लगा रहे, ये तेरे को तीन, उसकी तीन साल की थी तुम्हारी, तुम बच गए थोड़ा।
दो साल
वो कह रहा है सर नहीं हो पाएगा सर, मर जाऊंगा मैं। मैंने कहा कोई बात नहीं बेटा, तू खून के आंसू पीता रहे और हंसी स्माइल फेस पे रख, जैसे नई नई शादी नहीं होती बेटी की, कि बेटा सास को खुश रखियो बस, ऐसे ही तो खुश रख। जैसे तैसे करके भाई उसके तीन साल निकलवाए। कितने का पैकेज लगाया उसका? तीस लाख का शुभम का।
हाँ थर्टी टू।
थर्टी टू लाख का पैकेज लगाए सीए बनने के बाद शुभम अग्रवाल। बत्तीस लाख बाईस साल का लौंडा कमा रहा है, उतना भी नहीं, उसके सारे मेडिकल एक्सपेंसेस, घर, ट्रैवल, सब कौन देता है? कंपनी। मेरे को कहता है सर आपको कुछ चाहिए हो तो बता देना। तो दिस इज द लाइफ। आपने दो तीन साल जो अच्छे से मेहनत की ना, without any compromise, without any, मतलब एक होता है एक्सक्यूजेस। अब फर्म में एक्सक्यूजेस देने लग जाए, सर हाथ टूट गया सर, दस दिन नहीं आ रहा, तो फिर बत्तीस नहीं मिलेगा, फिर भाई आपको दस लाख ही मिलेगा, क्योंकि आपका तो क्या टूट गया था, हाथ। तो ये है हमारे बिग फोर के आर्टिकलशिप का एक, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं बिग फोर में जाएं या मिडिल, मीडियोकर सीए फर्म में जाएं, मुझे तो प्रैक्टिस करनी है तो मैं मीडियोकर सीए फर्म में जाऊंगा। मैं बोलता हूं घंटे तेरे को बिग फोर मिल रही है, तू जाऊंगा, बात तो ऐसे कर रहा है जैसे बिग फोर वाले ऑफर लेटर देकर बैठे हो कि आओ आप जमाई राजा हो, पहले आप बिग फोर में आओ फिर आप डिसाइड करना। कि जो बोलते हैं ना मैं बिग फोर में जाऊं या मैं मीडियोकर में जाऊं, आई नीड सम गाइडेंस, मैं कह रहा हूं पहले दो ऑफर लेटर हाथ में रखो आप, देन आस्क दिस क्वेश्चन. मैं अपने साथ पांच डायरेक्टर बिठा दूंगा आपको गाइडेंस देने के लिए। जब तक ये गाइड, ये दो ऑफर लेटर नहीं है तब तक ये क्वेश्चन क्या है आपका, बेकार है। अगला भाई आप ये बताओ, इनके लिए जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जब आपकी फेस टू फेस क्लासेस चल रही थी, आपने इस AUDIT जैसे सब्जेक्ट को जो कि इतना डिफिकल्ट माना जाता है, इतना थ्योरेटिकल माना जाता है, इतना बोरिंग माना जाता है, इसको कैसे मैनेज किया, किससे कोचिंग ली, क्या फायदा हुआ, वो टीचर अच्छा खासा पढ़ा पाया आपको, क्या वो प्रैक्टिकल को सिखा पाया आपको? तो थोड़ा मार्केटिंग पे थोड़ा सा दबाव डाला जाए, बताइए।
सर क्लासेस के लिए मैंने क्लासेस सर आपसे ली थी,
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा काम,
ये पहला सही स्टेप था।
ये पहला सही स्टेप था, बाकी सारे गलत थे। तो तुम दूसरे टीचर के नाम नहीं बताओगे। हाँ जी आगे।
सर जो भी टॉपिक क्लास में आप करवाने वाले वो आप बता देते हो कौन सा। क्लास शुरू होने से पहले वो टॉपिक पढ़ लो, क्लास में जब सर पढ़ा रहे हैं तब भी ध्यान से पढ़ लो। मेरे साथ के बच्चे साथ में बैठ के फोन चला रहे होते थे, वो हरकत मत करना। जो सर पढ़ा रहे हैं ना सुन लो, तुम्हें लग रहा है वो कहानियां हैं पर वही कहानियां याद आएंगी जब तुम पेपर लिखने बैठोगे एक्चुअली में, क्योंकि ये
तो ये कहानियां बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, ठीक है, आप अपनी कहानी याद रखना
थ्योरेटिकल चीजें तुम फिर भी भूल जाओगे, बट सर ने जो कहानियां बताई है ना उसको कनेक्ट करके तुम कुछ ना कुछ तो आंसर लिख ही आओगे हंड्रेड परसेंट। फिर क्लास खत्म हो गई है, उसके बाद घर जाके पहले उसको रिवाइज कर लो, उसमें से एक दो क्वेश्चन लिख, लिख के देख लो बस। बट डेली बेसिस पे AUDIT को टाइम देना पड़ेगा, एटलीस्ट डेढ़ दो घंटे अगर तुम AUDIT को डेली बेसिस पे दोगे तो फिर तुम्हारा अच्छे से।
आफ्टर क्लास और विद क्लास,
आफ्टर क्लास सर, क्लास को नहीं गिनते सर।
ठीक है फिर ठीक है। आफ्टर क्लास अगर आपके बहुत ग्रुप चल रहे हैं तो तो मैनेजेबल नहीं है, देखो फिर तो आप थर्टी मिनट्स दो, मोर देन इनफ। अगर आप सिंगल ग्रुप है, आपके तीन पेपर हो चुके हैं, कोचिंग खत्म हो चुकी है, then you can give a proper amount of time, one hour, one and half hour, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा फर्स्ट रिवीजन, मतलब तुम्हें कभी चैलेंज आया इस सब्जेक्ट को पढ़ते टाइम?
सर ये होता था कभी कभी कि जो पढ़ा है वो भूल गया, अब याद नहीं आ रहा जब मैं असली में क्वेश्चन पेपर्स लिखने बैठ गया, तो ये प्रॉब्लम होती थी।
हम्म, ठीक है,
फिर दोबारा जाके रिवाइज किया, एक बार रिवाइज किया, दो बार किया, तीन बार किया, फिर थोड़ा ऐसे लग आने लग गया।
कंफर्ट आता चला गया। तो मतलब ये मानते हो कि कम से कम तीन चार बार रिवीजन करना पड़ेगा?
सर मैंने तो छह बार किया था।
छह बार किया था। Please please note this point, ये आपको याद रखने वाली बात है कि आप पेपर में तब देखो पचास पचपन नंबर तो यार हर कोई ले आता है, ये seventy five, eighty five, ninety marks जिन बच्चों के आते हैं ना, या तो वो दो बार ऐसा अच्छे से रिवाइज करते हैं, लिख के भी देखते हैं, या फिर आप मल्टीपल उसको आधे एक घंटे हमेशा कंटिन्यू रखो। इवन शुभम को भी मैं बुलाऊंगा, ही इज ऑल, अभी तुम तो सीए बनोगे, Shubham is also chartered accountant, final में भी उसके AUDIT के बहुत अच्छे मार्क्स हैं। मैंने उससे पूछा इतने अच्छे नंबर कैसे आए? कह रहा सर आपने पढ़ा दिया, सब समझा दिया, मैंने इस सब्जेक्ट को कभी छोड़ा ही नहीं, क्योंकि मैं हमेशा एक ही बात बोलता हूं, इवन किताब का नाम भी मैंने इसीलिए रखा है ताकि आप भूल ना जाओ, आराधना। कह रहे मैंने सर इस चीज को ना हमेशा फॉलो किया है, मैं अपने बाकी सब्जेक्ट को छह छह घंटे पढ़ रहा हूं, लेकिन मैं AUDIT को एक डेढ़ घंटे रोज पढ़ रहा हूं टिल माय एग्जाम। और यही एक ऐसा चीज है जो आपको सत्तर पिचहत्तर नंबर दे जाता है और आप खुश हो जाते हो। तो देखो यार, मैं तो ज्यादा क्वेश्चन पूछूंगा नहीं, आपके लिए बुलाया है, प्लीज आप ही पूछेगा जो क्वेश्चन आपको पूछना है, और लाइव वालों आप पूछेगा, आ, ताकि मैं आपके क्वेरी को रिपीट कर दूंगा। यहाँ पे कुछ है तो पूछेगा प्लीज। हाँ जी, सिंगल ग्रुप से बिग फोर में तो नहीं होगा, अब आज के दिन तो नहीं होगा, छह पेपर है भैया, बहुत ग्रुप करके ही जाओ आप।
नहीं, मैंने सिंगल सिंगल ग्रुप किया था, मेरे मार्क्स 595, कोई रेफरेंस नहीं हो गया।
मार्क्स 595। हाँ जी, और बताइए।
मेरे को आइडिया नहीं है, मेरे को आइडिया नहीं है कि रेफरेंस से कितनी हेल्प होगी।
माइक थोड़ा पास रखो यार।
मैंने बिना रेफरेंस के हो जाता है। अगर तुम्हारे पास मार्क्स ढंग के हैं और तुम अपने आप को प्रेजेंट करना जानते हो, इंटरव्यू में कैसे प्रेजेंट करते हैं, तो हो जाता है।
आपको गाइडेंस चाहिए। आपका पता है क्वेश्चन हमेशा रेफरेंस क्यों आता है पता नहीं, यू नीड गाइडेंस। इसने ना पहले दिन से इसका रिज्यूम, इसने कभी भी ये नहीं बोला कपिल सर मेरा करवा दो, इसने हमेशा क्या बोला, सर मैंने ये रिज्यूम बनाया है, please suggest the changes required, sir इसको फॉरवर्ड कैसे करना है, सर इस कंपनी का इंटरव्यू आ रहा है क्या जाना चाहिए, क्या प्रिपेयर। तो ऑलवेज ये किस चीज की डिमांड कर रहा है, गाइडेंस की।
गाइडेंस।
इसने कभी नहीं बोला सर आप मेरा करवा दो। हाँ जी, और बताइए, पूछिए बेटा पूछिए।
प्रैक्टिकल पेपर डेफिनेटली टाइम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं क्योंकि आप लिख के सॉल्व करोगे उसमें टाइम लगेगा। बट अगर तुम प्रैक्टिकल को दो घंटे दे रहे हो तो एटलीस्ट आधा एक घंटा थ्योरी को भी साथ में दे दो। थ्योरी को छः घंटे देने का फायदा नहीं होता क्योंकि इतना सारा हम रिटेन नहीं कर पाते। तो मैं तो यही करता था,
शुभम, हर्ष यहाँ पे, यहाँ पे खड़े होकर एक बार रिप्लाई करो।
मैं थ्योरी सब्जेक्ट्स को हाफ टाइम देता था जितना मैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स को देता था। अगर मैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट तीन घंटे पढ़ रहा हूँ तो मैं थ्योरी डेढ़ घंटा पढ़ लेता था। मेक श्योर तुम थ्योरी से शुरू कर लो, मेरे को पता है वो बोरिंग होता है, मुश्किल होता है, बट दिन के स्टार्टिंग में अगर थ्योरी कर ली ना फिर प्रैक्टिकल करना आसान हो जाता है।
ये भी एक अच्छा आइडिया है कि आप पहले थ्योरी कर लो, then move to the practical subject. हाँ जी, दूसरी को।
मैं तो अपना दिन शुरू करता था थ्योरी के साथ। मैं सबसे पहले AUDIT और ईआईएस वगैरह क्लोज कर लेता था, फिर उसके बाद मैं शुरू करता था प्रैक्टिकल।
इनकी क्वेरी थी कि सुबह किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करना चाहिए। हाँ जी, मैं पहले क्वेरी रिपीट करूंगा देन यू आंसर, ठीक है? हाँ जी, क्या कह रहे हो? नोट्स बनाए थे तुमने AUDIT के? AUDIT के या किसी दूसरे सब्जेक्ट के? AUDIT के नोट्स बनाए थे?
सर जो आपने जो चैप्टर्स बोले थे जैसे चैप्टर नाइन, थर्टीन और वो चैप्टर फाइव, उनके नोट्स बनाए थे, बाकी सब बुक से पढ़ा था मैंने।
हम्म, बाकी सब बुक से। तो बेसिकली नोट्स बोल दूं नहीं बनाए थे?
नहीं बनाए थे।
नहीं बनाए थे भाई नोट्स, किताब से पढ़ा था सिर्फ, ठीक है। हाँ जी, वो गलती आर्टिकलशिप से रिलेटेड थी इसकी, वो वो कर लेंगे डिस्कस, जो इसकी गलतियां थी, जिसको बेसिकली एक दो गलती नहीं, वैसे तो सब कुछ एडवाइस लेकर ही कर रहा था ये, लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा होगा शायद इसको भी लगा होगा यार मैं कितने फोन कर रहा हूँ, ऐसा कुछ था क्या?
मेरे को था सर कि ये कॉल खुद ले लेते हैं, कोई बात नहीं, देखा जाएगा क्या होता है।
अच्छा अच्छा, तो बेसिकली सब कुछ ये बहुत अच्छे से डिस्कस करके कर रहा था। एक कॉल शायद इसने अपने आप से ले ली होगी और वो शायद थोड़ी गलत थी मेरे हिसाब से, है ना?
वो जो मेल भेजी
वो बताएंगे क्या गलती थी। हाँ जी, और बताओ। बोथ ग्रुप्स क्यों नहीं दिए पूछ रहे हैं भाई, आपने बोथ ग्रुप क्यों नहीं दिए? हाँ, इसका आंसर ये तो मैं भी जानना चाहता हूँ नालायक, तूने बोथ ग्रुप,
सर मैंने फर्स्ट जब मैंने नवंबर नहीं, मैंने मई ट्वेंटी टू में, हाँ मैंने जब नवंबर ट्वेंटी टू में फर्स्ट ग्रुप, मैंने सोचा तो यही था कि मैं बोथ ग्रुप दूंगा, मैंने सारा प्रिपेयर किया था, मेरा फर्स्ट ग्रुप अच्छे से प्रिपेयर हो चुका था, सेकंड ग्रुप में मैं इतना कॉन्फिडेंट नहीं था। आखिरी के पंद्रह दिन बचे थे, मेरे को ये कॉल लेना था, या तो बोथ ग्रुप ले ले और ठीक ठाक मार्क्स ले आ, या तो फिर एक ग्रुप को ढंग से कर ले, फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट में दूसरा ग्रुप कर लेंगे। मैंने या लास्ट में एक जजमेंट कॉल थी, सब मेरे को यही कहते हैं बोथ ग्रुप देना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, मैंने वो कॉल
हो सकता है इसका डिसीजन अच्छा रहा हो, हो सकता है बोथ ग्रुप फेल हो जाता क्योंकि इसकी तैयारी सही नहीं थी, तो इसने एक अच्छा डिसीजन लिया और मार्क्स बहुत अच्छा लेके आया। ठीक है, हाँ जी। आर्टिकलशिप के इंटरव्यूज के लिए क्या क्या किया और कैसा था तुम्हारा इंटर आर्टिकलशिप का इंटरव्यू, कैसा, क्या एक्सपीरियंस था वो भी बताओ।
सर अभी जब पेपर खत्म हो गए थे सब,
मैं अभिषेक ऑनलाइन की क्वेरी देख रहा हूँ, आप प्लीज भेजिए, मेरे को क्वेरी अभी तक कुछ ऐसी लगी नहीं जो अलग है। हाँ जी प्लीज।
जब पेपर वगैरह खत्म हो गए तो सबसे पहले I T and O C complete करी, फिर उसके बाद पर I T O C के साथ साथ भी ध्यान रखना, AUDIT, I D T और डी टी ऐसे सब्जेक्ट्स को पढ़ के रखना, ए एस वगैरह पढ़ के रखना, नहीं तो प्रॉब्लम होती है। इंटरव्यूज में ए एस पूछे जाते हैं, इंड एस भी कुछ पूछे जाते हैं, और स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग तो सारे के सारे पूछे ही जाते हैं। मेरा इंटरनल AUDIT का राउंड था बीडीओ के साथ एंड वो मेरा क्लियर हो गया था, बट आई डिसाइडेड कि मैं पीडब्ल्यूसी में स्टार्ट AUDIT ज्वाइन करूंगा। तो उसमें सबसे पहले एक ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट था, एंड वो टेस्ट
माइक को ना पास रखना होगा।
ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट था, वो टेस्ट क्लियर करा। एंड मैंने अप्लाई तो नॉर्मल उनके जो लिंक होता है उसी से करा था, जो आपको वेबसाइट पे भी वो सेम लिंक मिल जाएगा, उसके थ्रू ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट दिया, उसको क्लियर किया। देन मेरे को नेक्स्ट राउंड के लिए बुलाया गया। आ, सब कुछ सारे के सारे राउंड्स बिग फोर बिग सिक्स में ऑनलाइन ही होते हैं। देन एक एच आर राउंड था, H R round was typical questions, tell me about yourself, की why C A, why this particular domain, ये सब था। Then there was a technical round जो स्टार्टिंग में एक मैनेजर ने लिया था, तो मेरी मैनेजर ने वो मेरा राउंड लिया था, उसमें सारे के सारे टेक्निकल क्वेश्चंस थे, बेसिक क्वेश्चंस तो थे ही एचआर के, टेक्निकल क्वेश्चंस भी थे, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग थे, 700 की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, 200 इंपॉर्टेंट है, 300 इंपॉर्टेंट है, ये सारी सीरीज के क्वेश्चंस थे। ऑडिट रिपोर्ट से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। फर्स्ट टेक्निकल राउंड क्लियर करने के बाद then there was the director round, और वो भी सारा टेक्निकल ही था एंड उन्होंने भी, uh, स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग के क्वेश्चन पूछे थे, पर उन्होंने इंड एएस से भी क्वेश्चंस पूछे थे। कुछ इंड एएस जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमारे एएस से रिलेटेड है इंटर में, उनसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। वो उस राउंड में मैं भी थोड़ा परेशान हो गया था क्योंकि इंड एएस इतने ढंग से, से आते नहीं थे, बट उन्हें भी ये चीज़ पता होती है कि ये फाइनल में, फाइनल का पार्ट है, इंटर में वो लोग नहीं पढ़ के आए हैं। Then there was a partner round, partner round में भी मेरे से टेक्निकल क्वेश्चंस और एचआर क्वेश्चन सारे पूछे गए थे।
तो बेसिकली आपको बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी आफ्टर योर एग्जाम्स। एग्जाम के बाद आपको इंड एएस पढ़ने पड़ेंगे। इवन अगर आप यूट्यूब पे जाएंगे ना, अभी भी मेरी रिसेंट वीडियो देखेंगे क्योंकि बच्चों के एग्जाम हो गए हैं, तो हमने ऑलरेडी एक वीडियो डाला है कि आपको एग्जाम के लिए कौन-कौन से क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं, तो उसमें हमने ऑलरेडी इंड एएस बताए हैं कि ये तीन इंड एएस आपको पढ़कर जाने हैं। तो वो वाले इंड एएस आप क्या करना, एग्जाम के बाद और रिजल्ट से पहले जो दिन होते हैं उसमें आप तैयार कर लेना, सारा स्किल आपको पता होगा क्या-क्या करना है। हाँ जी, एक लाइव से क्वेरी लेते हैं। ये पूछना था कि आप कितने घंटे पढ़ाई किए थे, इतना कितने घंटे पढ़ते थे और कितने घंटे सोते थे, ये बताओ। ये क्वेरी है अमन की।
सर मैं सर मैं 8 घंटे सोता था आराम से, बस पेपर के टाइम पे मैं स्लीप को सैक्रिफाइस करता था। नॉर्मली मैं 8 घंटे सोता ही सोता था।
ठीक है,
एंड जब पेपर पास आ गए थे तो 10 से 12 घंटे में पढ़ लेता था। नॉर्मल डेज में 7 से 8 घंटे मैं कोशिश करता था 8 घंटे में डेली बेसिस पे पढ़ लूँ। उसके अंदर क्लासेस 3 घंटे की होती थी एंड 5 घंटे की मेरी सेल्फ स्टडी होती थी।
ठीक है जी। तो 8 आवर्स इन नॉर्मल डेज और 10 टू 12 आवर्स एग्जाम के आसपास, स्लीप सेक्रीफाइस नहीं था। आपकी क्वेरी प्लीज। नहीं, ये क्वेरी अभी पर्सनली पूछ लेना तुम, ये सही नहीं रहेगा ना, इस प्लेटफॉर्म पे तुम पूछ रहे हो किसी दूसरे टीचर का नाम जाए, सही नहीं है, ये पर्सनली पूछ लेना ये वाली क्वेरी। हाँ, एक बार एक क्वेरी यहाँ से और ले लेते हैं। तुषार की क्वेरी है कि आपने ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन क्या कोई ऐसी गलती की थी जिसको आपको लगता है यार ये गलती कोई स्टूडेंट ना करे प्रिपरेशन के टाइम पे, वो बताओ प्लीज, सुनिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
सर जनरली सभी बच्चे ना ग्रुप 2 में ना ई आई एस एस एम को ना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते नहीं।
वो हट गया।
ई I S मेरे को मेन प्रॉब्लम लगती थी। मेरे को एग्जाम के दिन भी ये लग रहा था कि मैं ई I S के लिए ढंग से प्रिपेयर होके नहीं गया, वही मेरा पेपर अच्छा नहीं गया था। बट अगर आप अपने प्रैक्टिकल, जैसे ये सब्जेक्ट है, AUDIT सब्जेक्ट है, अगर तुम इसको डेली बेसिस पे अपना सफिशिएंट टाइम दोगे ना तो तुम आराम से क्लियर कर सकते हो, 70 मार्क्स स्कोर कर सकते हो।
उसके अलावा
बट आपको इसको डेली बेसिस पे टाइम देना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं, एक बार पढ़ लिया ना अब इसको साइड में रख दो, अब हम फर्स्ट रिवीजन के वक्त खोलेंगे। ये गलती नहीं करनी है, डेली बेसिस पे टाइम देना है, चाहे वो लॉ है, चाहे वो AUDIT है, चाहे वो एसएम है, इनको टाइम डेली बेसिस पे देना पड़ेगा, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होती है इनमें।
ठीक है जी, कोई नोट बना नहीं रहा होगा, इंपॉर्टेंट बात के आप सुनोगे बाद में भूल जाओगे। आई होप कोई एक स्टूडेंट तो लिख रहा हो क्लास में, जो की बात है, जो ये बोल रहे हैं उसकी एक की बात आपको लिखनी चाहिए, but I am very sure 97% student नहीं लिख रहे होंगे। अच्छा एक और बात बताइएगा, वैभव जैन की क्वेरी है, आपने राइटिंग प्रैक्टिस की थी AUDIT की?
डेली बेसिस पे मैं राइटिंग प्रैक्टिस करता था, 2 से 3 क्वेश्चंस मैं उठा के लिख के देखता था। मैं ऐसा नहीं करता था कि याद करके लिख रहा हूँ, मैंने एक बार आंसर पढ़ लिया फिर उसको मैं अपनी लैंग्वेज में लिख देता था।
लिखो ये पॉइंट, डेली राइटिंग प्रैक्टिस कितने क्वेश्चन की करते थे? 2 से 3 लिखो।
2 से 3 क्वेश्चन।
डेली थ्योरी पेपर रीडिंग, आधे घंटे एक घंटे डेली अपना रीड करते थे थ्योरी पेपर को। उसके अलावा अगली क्वेरी है, आपके मार्क्स कितने थे AUDIT में? शायद 75 थे जो मैंने बता दिए, 75 थे ना।
75 थे AUDIT में।
उसके बाद स्टाइफंड आपको ऑलरेडी बता दिया 15,000 है। इंटरव्यू के क्वेश्चन इन्होंने बताई दिए, इंड एएस से पूछे जाते थे, जीएसटी से, और सारे स्टैंडर्ड पूछे हैं, सारे एएस पूछे हैं। आप सुनिएगा प्लीज ध्यान से। आप जिम के लिए टाइम कैसे निकालते थे? और मेरे हिसाब से उस टाइम तुम जिम जा नहीं रहे थे, मैं तुम्हें अभी देख रहा हूँ और मैं तुम्हें तब भी देखता था। बताओ, जिम जाते थे तुम अपने पढ़ाई के दिनों में?
सर पेपर के टाइम पे छोड़ दिया था 3 महीने के लिए।
और क्लासेस में जब तुम क्लास में आते थे?
स्टार्टिंग में एक दो, एक दो महीने चले गया था, फिर जब पेपर खत्म हो गया फिर दोबारा शुरू कर लिया था।
हाँ, तो पूरा जिम मैनेज किया तुमने? मतलब जब से तुम पढ़ाई, मतलब मैं ये बोलूँ कि एक साल तुमने जिम मैनेज किया था पूरा, या उसमें वन वन ईयर में तुमने कुछ मंथ किया था, कुछ नहीं किया था?
कुछ मंथ किया था, कुछ नहीं, ऑन एंड ऑफ चलता रहता है।
ऑन एंड ऑफ किया था ना? ठीक है, तो भैया जिम ऑन एंड ऑफ किया था, जिस तरह से टाइम मिला कर लिया। बीच में मैं देख कर बता सकता हूँ कि इसने जिम नहीं किया था काफी लंबे समय तक, क्लास के टाइम पे तो नहीं किया था क्योंकि ही वॉज वेरी बल्की, ठीक है, तो now he is like in full shape. लेकिन हाँ, वो पता चल जाता था जिम करता था और अभी छोड़ दिया है। और इंग्लिश कितनी मैटर करती है? शुभम का क्वेश्चन है ये,
इंटरव्यूज में इंग्लिश बहुत ज़्यादा मैटर करती है। बिग फोर में सारे क्वेश्चंस इंग्लिश में ही पूछे जाएंगे, सारे इंग्लिश मैटर करती है, चाहे वो मिड साइज फर्म का इंटरव्यू है, चाहे वो बिग फोर या बिग सिक्स का इंटरव्यू है, इंग्लिश मैटर करती है।
पीडब्ल्यूसी एफ का नाम। इंग्लिश मैटर करती है
सिर्फ इंटरव्यूज में नहीं, जब तुम आंसर्स लिख भी रहे होते हो ना, उसमें भी इंग्लिश बहुत मैटर करती है। अगर इंग्लिश है अच्छी तो ये एक प्लस पॉइंट है, अगर नहीं है इंग्लिश अच्छी तो फिर डेली राइटिंग प्रैक्टिस करके एटलीस्ट जो लैंग्वेज सर ने बुक में दे रखी है ना, उसको रेप्लिकेट करने की कोशिश कर लो, बहुत फायदे में रहो।
अगर इंग्लिश वीक है तो। अगर आपकी अच्छी, आप फ्रेम कर लेते हो लैंग्वेज तो अच्छी बात है, अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो भाई 2 की जगह 3 क्वेश्चन डेली लिख लो आप, ठीक है। और अभिषेक आपकी क्वेरी क्या है भाई? अभिषेक की क्वेरी हो गई। क्वेश्चन प्रिंस मैंने बता दिया आपको, फर्म का नेम पीडब्ल्यूसी है।
इंटरव्यू कहाँ कहाँ दिया था आपने?
मैंने इंटरव्यूज स्टार्टिंग में जब आईटी और ओसी की ट्रेनिंग चल रही थी तब भी मैंने स्मॉल साइज फर्म में इंटरव्यू देना शुरू कर दिया था, बस एक एक्सपोजर के लिए कि इंटरव्यू होता कैसा है। तो मैंने दो तीन स्मॉल साइज फर्म में दिया था, एक नोएडा में थी, एक ग्रेटर नोएडा में थी। देन उसके बाद जब रिजल्ट आ गया तब असली इंटरव्यू शुरू होते हैं। मिड साइज में मैंने लूथरा एंड लूथरा में दिया था इंटरव्यू, एंड हाँ जी, एस एस कोठारी में दिया था, टी आर चड्डा में दिया था, और
जो कि एक अच्छी फर्म है। जीटी।
जीटी में दिया, नहीं जीटी में नहीं सर, बीडीओ में दिया था।
अच्छा, बीडीओ में दिया था तुम।
बीडीओ में दिया था, बीडीओ में क्लियर हो गया था। पीडब्ल्यूसी में स्टार्ट AUDIT में दिया था, एंड देन पीडब्ल्यूसी में ही ट्रांसफर प्राइसिंग में दिया था।
अब इसकी वो गलती बताते हैं, वो गलती क्या थी तुम ही बता दो यार, क्योंकि मैं तो आधे पॉइंट शायद मिस कर जाऊंगा। वो गलती क्या थी प्लीज
सर अभी ना मेरी आईटी की ट्रेनिंग चल रही थी।
सुन लो भाई।
एंड मेरा बीडीओ में इंटरनल AUDIT क्लियर हो गया था।
सिलेक्शन हो गया।
हो गया, मेरे को ऑफर लेटर मिल गया, मैंने हाँ बोल दिया, मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स भेज दिए, दो चार डॉक्यूमेंट्स रख लिए कि मेरा साथ के साथ पीडब्ल्यूसी में स्टार्ट AUDIT में इंटरव्यू चल रहे थे। एंड मेरे वहाँ पे दो राउंड रहते थे, एक डायरेक्टर राउंड रहता था और एक पार्टनर राउंड रहता था।
तो मैंने इसको बोल दिया था कुछ डॉक्यूमेंट अभी तू मत दे, तो इसने कहा ठीक है नहीं दूंगा।
मैंने वो डॉक्यूमेंट्स रोक लिए, मैंने बीडीओ में जो जो मेरा पॉइंट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पर्सन था, मैंने उन्हें बोल दिया कि मैं अपनी आईटी खत्म होने के बाद आपको रेस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स दे दूंगा एंड ज्वाइन कर लूंगा। तो उन्होंने मेरे को मंथ एंड की ज्वाइनिंग डेट दे दी एंड मैंने पीडब्ल्यूसी में बात की तो उन्होंने कहा मंथ एंड तक आपका हो जाएगा सब कुछ यहाँ पे क्लोज, आपके इंटरव्यूज वगैरह हो जाएंगे, हम आपको बता देंगे कि आपका हुआ या नहीं हुआ।
यहाँ पे मेरे को बड़ी हंसी आती है जिसने किया था। ठीक है,
फिर आईटी हो गई, आईटी की ट्रेनिंग वगैरह पूरी हो गई, उनका पेपर वगैरह भी हो गया। नाउ अब मेरा पार्टनर राउंड भी हो चुका है पीडब्ल्यूसी में एंड अब मेरे को बीडीओ वाले कह रहे हैं अब आपका सब हो गया, अब आप मेरे को बाकी डॉक्यूमेंट्स दो और ज्वाइन कर लो।
वीडियो वाले बोल रहे हैं, ठीक है।
बीडीओ ने ये कह दिया। देन मैंने पीडब्ल्यूसी में फोन किया, सर मेरे को बता दो क्या है, फाइनल बता दो, नहीं तो फिर मैं बीडीओ ज्वाइन करूंगा।
और वीडियो भी टॉप फाइव के अंदर आती है, बिग फोर के बाद वीडियो आती है, ठीक है।
देन उन्होंने कहा आपका पार्टनर राउंड हो चुका है, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो चुका है, हम आपको next seven to eight days में भेज देंगे, ऑफर ऑफर लेटर भेज देंगे।
ऑफर लेटर।
मैंने सर से बात की, सर ने कहा बिना ऑफर लेटर के बीडीओ को मना मत करियो एंड मेल पे मना मत करियो, चाहे फोन पे मना कर दे पर मेल पे मना मत करियो। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने उन्हें पहले फ़ोन पे कहा कि अभी मैं थोड़े दिन बाद ज्वाइन करूंगा, मेरी तबीयत ख़राब है, ये वो, एक दो दिन तो मैंने उन्हें कर दिया, पर फिर उन्होंने अल्टीमेटम दे दिया, ज्वाइन करना है तो करो, नहीं तो वील लुक फर्दर। तब फिर मैंने फाइनली ये डिसीजन ले लिया कि बीडीओ को मना कर देते हैं, क्योंकि मैंने पीडब्ल्यूसी से कंफर्मेशन ले लिया था कि हाँ मेरा हो गया। एंड मैंने उन बीडीओ को मना कर दिया मेल पे, पहले कॉल पे मना किया, उन्होंने मेरे को कहा मेल पे मना करो, तो मैंने उन्हें मेल पे मना किया कि मेल पे मना नहीं कर,
और मैंने इसको क्या बोला था, मेल पे मना मत करना, चाहे कहीं भी मना मत कर, करना, डॉक्यूमेंट मत करना।
मैंने उन्हें मेल पे मना कर दिया। एंड मेरे साथ ट्रेजेडी हुई कि जो मेरी वैकेंसी थी स्टार्ट AUDIT की पीडब्ल्यूसी में, वो होल्ड पे चली गई।
मेरे को एचआर का कॉल आ गया कि जो हमारी वैकेंसी थी वो क्लोज पे होल्ड पे चली गई है। नेक्स्ट 20 टू 30 डेज के लिए we can not assure you anything कि आपका होगा या नहीं होगा, वैकेंसी क्लियर होगी नहीं होगी, तो आप अपना आगे देख लो क्या करना है।
कुल मिला के मना कर दिया कि वैकेंसी भैया बंद हो गई, नहीं है।
बंद हो गई।
और कब? जब उन्होंने ये बोल दिया था कि आपका सिलेक्शन हो चुका है, पाँच से सात दिन बाद ऑफर लेटर आ रहा है। मतलब मेरी लाइफ में शायद इसकी किस्मत ही ग्रह सही नहीं थे, ऐसा होता नहीं है 99%, 99% ऐसा कभी किसी के साथ, बट इसके साथ तो हो गया ना, इसको मना कर दिया। अब इसकी हालत देखने लायक थी।
और सर मना भी ऐसे नॉर्मल नहीं किया, पहले मना कर दिया, फिर शाम को कॉल करके कहते हो गया, फिर अगले दिन कॉल आया नहीं हुआ, अब तुम अपना देख लो।
हो गया। <laughs>
ऐसे मेरे साथ 2-3 बार कर दिया अलग अलग एचआरस ने। तो फिर सर ने मेरे को कहा एक मेल वगैरह लिख ले, पीडब्ल्यूसी में बात करके देख क्या होता है उससे। बट फॉर्चुनेटली उसके थोड़े टाइम बाद उस वो ही काफ़ी बेकार फेस था 1-2 हफ्ते बीच में, क्योंकि कहीं वैकेंसीज नहीं है, हर जगह मैं मना कर चुका था इनके चक्कर में।
हर जगह इसका हर जगह सिलेक्शन हुआ, इसने हर जगह मना कर दिया।
चाहे वो मैंने जहां जहां इंटरव्यू दिए वहां पे मेरा सिलेक्शन हो गया, मैंने सबको मना कर दिया कि हम जाएंगे पीडब्ल्यूसी
<laughs> और पीडब्ल्यूसी ने इसको मना कर दिया।
एंड मना। देन 1-2 हफ्ते काफी ऐसे था, मैंने फिर सर को भी रीच आउट किया कि सर आप कुछ करो। सर ने कहा जैसी वैकेंसीज आएंगी तो मेरे को बताइयो, हम कुछ करते हैं। बट फॉर्चुनेटली मेरे को उन्हीं एचआर का कॉल आ गया कि उनके पास वैकेंसी है ट्रांसफर प्राइसिंग डोमेन में।
नहीं, तूने एक चीज मिस कर दी यहाँ पे। इसके बीच में क्या हुआ, ये बोला सर क्या करूं अब मैं, जो मुझे जितना याद है। मैंने कहा एक काम कर, मेरे को रिश्ते नहीं बिगाड़ने कभी भी। अभी मैं आपको यही समझा रहा था ना, रिश्ते बनाने हैं। मैंने कहा तू एक ईमेल लिख, तूने लिखी थी वो ईमेल? मैंने कहा पार्टनर को मार्क करके लिख और उसमें सिचुएशन एक्सप्लेन कर पूरी कि भैया आपकी वजह से मैंने अपना सब कुछ छोड़ दिया है।
डायरेक्टर को मार्क, हाँ जी, हाँ जी।
For you it is very easy to say that the vacancy is close, but for me everything is closed. तो मैंने कहा एचआर को थोड़ा पर्सनल लेवल पे कनेक्ट कर और बोल कि भाई देख मैंने सब जगह मना कर दिया है और ये मेरे आर्टिकलशिप का सवाल है, that is very important for me, तो कोई बात नहीं, वैकेंसी क्लोज हो गई उसमें तू भी कुछ नहीं कर सकता, बट मेरा ना ध्यान रखियो। ये बात तुम्हारी हुई थी इस तरह से? तो इसने पर्सनल लेवल पे बात की फिर।
हाँ सर, मैंने फिर मैंने आपको मेल भी ड्राफ्ट करके दिखाई थी, ये मेल मैं भेज रहा हूँ एंड वो सब हुआ।
अच्छा,
मैंने एचआर को रिक्वेस्ट किया कि जैसे कोई भी वैकेंसी आए ना मेरे को ज़रूर बताना, सिर्फ बताना मत, मेरे को रेफर कर देना, चाहे कोई भी डोमेन है जो भी है, मेरे को ज़रूर बताना कि कोई वैकेंसी आई है। थोड़े दिन बाद मैंने लिंक्डइन पे चेक किया तो ट्रांसफर प्राइसिंग डोमेन में एक वैकेंसी आई थी पीडब्ल्यूसी में। तो मैंने अपने एचआर को रीच आउट किया तो ही सेड कि जो ट्रांसफर प्राइसिंग वाला डोमेन है वो कोई और एचआर देखता है, बट उन्होंने मेरे को उनका नंबर दे दिया, मैंने उनसे बात की एंड उन्होंने मेरा दोबारा सारे इंटरव्यू शेड्यूल करवाए, first round, second round, third round, fourth round, 4 round दोबारा दिए एंड उसके बाद जाके मेरे को ऑफर लेटर मिला फाइनली।
तो देर है बट दुरुस्त है, हो जाता है, इफ यू डिजर्व ना, हो जाता है। और इसकी किस्मत कुछ अलग ही लेवल पे थी।
अब इसका नहीं हुआ, ये सिचुएशन में फंस चुका। मैं मैंने बोला तेरा कितना टाइम है अभी आर्टिकलशिप का? टाइम था हमारे पास एक डेढ़ महीना था।
हाँ, एक डेढ़ महीना आराम से था।
मैंने कहा कोई बात नहीं, तू बिग फोर ही जाएगा, डोंट वरी। इसके लिए मैंने सीनियर पार्टनर को फोन लगाया, याद है तुझे?
याद है सर, ईवाई में
मैंने ईवाई सीनियर पार्टनर को फोन लगाया, जिनको मैं कभी किसी के लिए फोन नहीं लगाता, एक इसके लिए लगाया और एक और स्टूडेंट था मेरा पास में, उसके लिए लगाया था, उसका तो हो गया था। इसके लिए मेरे पार्टनर कह रहा मैं चेक करके बताता हूँ। शाम को मैसेज आ गया, कपिल यहाँ तो सारी वैकेंसीज ऑलरेडी फुल। <laughs> मैंने माथे पे हाथ रख लिया, क्योंकि मैंने अपना एक ही बार में इसके लिए क्या निकाला था, ब्रह्मास्त्र। मैंने सीनियर पार्टनर को ही सीधा फोन लगाया, मैंने कहा सर एक बहुत ही डिजर्विंग कैंडिडेट है, अगर इसका नहीं हुआ ना तो मतलब खुद को अच्छा नहीं लगेगा। उन्होंने कहा वैकेंसी क्लोज्ड। इसके ऊपर तीन बंदे लगा दिए मैंने। अमन के साथ तू पर्सनली कांटेक्ट करा था ना डायरेक्टली अमन सर से?
आपने बात की थी, मैंने शुभम से बात करी थी।
हाँ, मैंने दो तीन बंदे लगा दिए। मैंने कहा भाई कहीं कोई वैकेंसी आए तो देखना। अमन ने डायरेक्टर्स को बोल दिया जो हमारे दोस्त हैं केपीएमजी में, वहां भी वैकेंसी क्लोज। तो मतलब ऐसी किस्मत भी देखो हमेशा नहीं होती कि आप आर्टिकलशिप ढूंढ रहे हो बट उस टाइम पे वैकेंसीज, लेकिन वो कहते हैं ना आखिरी जो फ्रूट था वो इसे मिला। वापस से पीडब्ल्यूसी ने इसको रीच आउट किया या जैसे भी, और आज टीपी में ट्रांसफर प्राइस में काम कर रहे हैं। जो कि एक और मैं बात बता दूं, स्टैट AUDIT में आर्टिकलशिप मिलना इजी होता है, ट्रांसफर प्राइस में आर्टिकलशिप मिलना बहुत टफ होता है। दो प्रोफाइल है, एक तो टीपी और एक मर्जर एंड एक्विजिशन, दोनों ही प्रोफाइल में आर्टिकलशिप नहीं मिलती। और इसकी किस्मत देखो, इसको किसमें आर्टिकलशिप मिली? ट्रांसफर प्राइस में। वहां पे ना, वहां पे ना आर्टिकल्स नहीं रखते, वहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स रखते हैं काम करने के लिए। ऐसे ही, हाँ
ट्रांसफर प्राइसिंग डोमेन में हम सब मिला के पांच आर्टिकल्स होंगे और टीम कम से कम सौ डेढ़ सौ लोगों की टीम है।
देख लो, मतलब समझ रहे हो मैंने बोला वही तो, वहां पे कौन काम करते हैं, तो he is an article but I am very sure he is doing the work of chartered accountants. ऐसे ही एक और स्टूडेंट थी Diksha Goyal, all India rank one. मैंने उनको बोला दीक्षा स्टैट AUDIT में तुम तो जाओगे, sir I will look for merger and acquisition first. मैंने कहा तुम्हें लगता है तुम्हें मर्जर एंड एक्विजिशन में लेंगे? बोले सर मैं ट्राई तो करूं कम से कम। आज केपीएमजी के वो मर्जर एंड एक्विजिशन में काम कर रही है वो लड़की, जो ओ, मतलब समझो ऑल इंडिया रैंक वन को भी जनरली इस तरह के profile merger and acquisition TP के अंदर, इंटरनेशनल के अंदर नहीं लेते हैं जनरली, क्योंकि यार है तो एक इंटर स्टूडेंट ही ना, बट यस डिसाइड करके गई थी कि भाई मर्जर एंड एक्विजिशन में दूंगी, चारों बिग फोर में जो देगा, ऑल इंडिया रैंक वन है, चारों ही फोन करते हैं मैम आप यहाँ पे आओ, तो उसको केपीएमजी ने जो मांगा वो दिया। मैंने कहा यार ग्रेट, मतलब ये भी एक होता है ना मांगना, मतलब इतना कॉन्फिडेंस भी तो होना चाहिए। हाँ जी, कोई दूसरी क्वेरी?
देखो सर, देखो बेटा, मैं ये बोल सकता हूँ, इनकी क्वेरी है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हम किस डोमेन में जाएं। तुम कुछ बोलना चाहोगे प्लीज एक बार बोलिए तुम। हाँ।
सर जनरली जो डोमेन्स हर बंदा ट्राई करता है आर्टिकलशिप में वो stat audit, internal audit, direct tax, indirect tax ही होते हैं। इंटरनल AUDIT और स्टैट AUDIT का मेरे को यहाँ पे पता चल गया था।
चार।
सर ने एक मेरे को काफ़ी अच्छा आइडिया दे दिया था क्योंकि सर की आर्टिकलशिप इंटरनल AUDIT में थी, फिर सर ने स्टैट AUDIT में काम किया था, तो मेरे को आइडिया था कि इंटरनल AUDIT में क्या लाइफ होगी और स्टैट AUDIT में क्या लाइफ होगी।
हम्म। वो आपको भी दिया जाएगा, पूरा एक घंटे का सेशन होगा।
एंड जैसे सर क्लास में हमें रिलेट करके बताते थे प्रैक्टिकल एग्जांपल से, तो मेरे को समझ गया, समझ आ गया था कि ये प्रैक्टिकल एक्सपोजर मेरे को मिलेगा अगर मैं इस फील्ड में जाऊंगा। पर मेरा हमेशा से ना टैक्स में जाने का मन था। मैं सर से भी कहता था, सर मेरे को कहते थे स्टैट AUDIT में कर ले, फिर उसके बाद सीए बनने के बाद देख लियो तेरे को किस, अगर स्विच करना है तो कर लियो।
हाँ। मैं इसको मना करता था टैक्स के लिए।
बट ऐसा हुआ कि स्टैट AUDIT नहीं मिला एंड मेरे को फॉर्चुनेटली टीपी मिल गया, जो कॉर्पोरेट एंड इंटरनेशनल टैक्सेशन से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है।
करेक्ट,
हमारी सीआईटी टीम के साथ बहुत ज़्यादा डीलिंग्स होती हैं, तो मैं एक तरीके से नहीं पर दूसरी तरीके से वहाँ ज़रूर पहुँच गया,
जरूर पहुंच गया, मतलब जो चाहिए था वो इनडायरेक्टली मिल गया थोड़ा सा।
वो मिल गया।
तो ये है। तो आपको किस डोमेन में जाना है बेटा? आर्टिकलशिप में ना हमारे पास बहुत ज्यादा ऑप्शंस नहीं होते until and unless we are a achiever like Diksha, all India rank 1। आपको जहां वैकेंसी दिखेगी ना, अगर आपको लगेगा यार ईवाई इंटरनल AUDIT में हायरिंग कर रही है, इंटरव्यू दे देती हूँ, हो गया, और आपका कहीं नहीं हो रहा है तो आप ज्वाइन कर लोगे। मेरा प्रेफरेंस क्या है, मैं बात करता हूं जनरलाइज, ठीक है, जो एवरेज सब पे लग जाती है। कोशिश करो स्टैट AUDIT में जाने की, मिल जाए तो। उसके बाद अपना इंटरेस्ट, आपका डीटी में इंटरेस्ट है, जीएसटी में है, तो अभी आपको प्रैक्टिकली नहीं पता वहां पे क्या काम हो रहा है। स्टैट AUDIT एक ऐसा डोमेन है जिसमें हम सबको चख लेते हैं, क्योंकि स्टैट AUDIT करने के लिए जो पहला स्टेप होता है ना एरिया करने का, वो होता है वॉक थ्रू। दूसरा क्या होता है? कंट्रोल। इंटरनल ऑडिटर चेक ही क्या करता है? प्रोसेस, रिस्क एंड कंट्रोल। तो कहीं ना कहीं वो इंटरनल ऑडिटर वाला थोड़ा काम हमने कहां कर लिया? स्टैट में। सिंस हम फाइनेंशियल्स देख रहे हैं तो टैक्सेशन भी आ गया, जीएसटी भी आ गया, स्टैट कंप्लायंस भी आ गया, तो आपको टैक्सेशन का नॉलेज भी है। तो स्टैट AUDIT अपने आप में एक ऐसा डोमेन है कि आपने स्टैट AUDIT किया बट आपको लाइफ समझ आ गई, भाई ये तो 10 से 3 की लाइफ है, इसमें तो भविष्य नहीं दे सकता मैं मेरा। तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप कहीं भी जा सकते हो, internal audit, direct tax, GST, उस टाइम पे आप टीपी में आराम से जा सकते हो। जो चीज आर्टिकलशिप में जाना मुश्किल है, सीए के बाद थोड़ी ना है। मर्जर एंड एक्विजिशन कहीं भी चले जाओ, आपको कोई भी ले लेगा, क्यों? क्योंकि आपको किस चीज की नॉलेज है? फाइनेंशियल्स की। लेकिन अगर आप इंटरनल में चले गए तो थोड़ा स्कोप रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। तो कोशिश करो आप हमेशा ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर घुस जाओ, फिर वहां से आप कहीं भी उड़ सकते हो बाद में। हाँ जी, और कोई क्वेरी?
स्टडी के टाइम पे
स्टडी के टाइम में डिस्ट्रक्शन बहुत है आज के दिन, Social Media और भी बहुत सारी। उस टाइम पे तुम डिस्ट्रक्शन से कैसे बचते थे, डिसिप्लिन कैसे रहते थे?
सर क्लास इलेवेंथ के बाद Social Media बंद, आज तक Social Media नहीं चला रहा मैं।
भाई तालियां बजाओ यार, ये तो तुम मेरा भी गुरु निकला यार, आज तक नहीं यूज करता भाई। क्लास कौन सी?
इलेवेंथ।
तो फिर तू क्लास 11 के बाद सोशल Instagram, Facebook,
नहीं, कुछ नहीं, नहीं सर, बस सर व्हाट्सएप, Telegram, वो भी इसलिए क्योंकि क्लासेस वगैरह का होता था उन पे।
भाई के मोब-, तेरा मोबाइल कहाँ है? मैं बाद में चेक करूंगा। भाई के फोन में कोई कि-, तुम्हारे में से ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनके जो आज तक Social Media यूज नहीं करते? एक तालियां, आप सबके लिए तालियां यार, जिन्होंने हैंड रेस किया ना, आप सब लोगों के लिए तालियां, क्योंकि जिनके फोन में Social Media नहीं है। कभी मैंने, मैं Instagram पे फोटोज डालता हूँ, मैं पहले नहीं डालता था, मेरे को टीचर लोग बोलने लगे कि यार Instagram पे ना तुम फोटोज डालो, वीडियोस डालो। मैंने कहा कैसे यार, मैं तो क्लास में खड़ा होकर पहले डिलीट करवाता हूँ। बोले नहीं नहीं, आज का यंग क्राउड ना वही है, तो तुम मत छोड़ो इस चीज को। मैंने कहा डाल देंगे, लेकिन आपने, मैंने कभी भी अपनी क्लास में खड़े होके जब भी ये बोला है ना, मैंने डिलीट करवाया है Instagram. आप पीछे के मैराथन भी देखेंगे तो उसमें भी मैंने यही बोला है कि अगर आज आप मेरे को कुछ देकर जा सकते हो, क्योंकि उस टाइम में ना एग्जाम आपका डेढ़ महीने बाद होता है, अभी आप नहीं कर रहे हो मैनेज हो जाएगा, लेकिन डेढ़ महीने पहले मैं यही बोलता हूँ अगर आप आज मेरे को कुछ गिफ्ट देना चाहते हो, मैराथन बेटा बहुत बड़ा एक एफर्ट वाला काम होता है, तुम आए हो कभी मैराथन में? नहीं ना।
ऑनलाइन देख।
16 घंटे में लगातार पढ़ाता हूँ दो दिन, तो मैं कहता हूँ अगर आपको इन रिटर्न मेरे को कुछ देना है ना तो आज अपने फोन से Instagram डिलीट कर दो, तो हम डिलीट ही करवाते हैं। तो आप प्लीज अगर आप मैनेज कर सकते हो without social media life, that will be great. तो अभी भी नहीं यूज करते?
नहीं सर, मेरे को इंटरेस्ट था ही नहीं, इलेवेंथ में भी था कि क्या है Social Media, टाइम वेस्ट है और कुछ नहीं है सर वो।
बहुत ओनली टाइम वेस्ट है। बहुत बढ़िया भाई, मजा आ गया सुन के। मैं भी आज डिलीट कर दूंगा, मैं फिर टीम को भेजूंगा ये वीडियो डाल दो। मैंने कुछ समय पहले ना Instagram डिलीट कर दिया, Facebook डिलीट कर दिया, यूट्यूब डिलीट कर दिया, मेरे फोन में कुछ भी नहीं, सब डिलीट कर दिया। दो महीने हुआ क्या फिर, अब मेरे को तो यूट्यूब पे मेरा बिजनेस भी है, चैनल भी है, अब मेरे को यूट्यूब पे जाना है। अग्रिमा कहती है स्टूडियो से जाओ, फिर मैं अग्रिमा मैम का फोन लेता था क्योंकि उनके फोन में मेरा लॉगिन था। वो कहती है भैया तुम वापस डालो, क्योंकि हुआ क्या, अब उनका फोन बिजी रहने लगा, मैंने तो काम करना ही है। तो हम भी हमारी लाइफ में कोशिश करते हैं ये रहे कि Social Media ना हो, लेकिन सिंस मेरा तो अब काम ही ऐसा हो गया यार कि मुझे थोड़ा बहुत कंटेंट अपलोड करना पड़ता है। आप लोग अगर हटाएं तो बहुत अच्छी बात है। और कोई क्वेरी तो था ही नहीं भाई
जब रिजल्ट्स आ जाते हैं ना तो लिंक्डइन पे जो लोग ऑलरेडी उन फर्म्स में काम कर रहे होते हैं ना, वो वैकेंसीज के बारे में बता देते हैं। और उस
यार। इवन ना हम लोग भी आपको पूरा Telegram पे लिंक शेयर करते हैं कि भाई वैकेंसी आई है, देखो आज भी आया हुआ है एक, मैंने सुबह डिलीट किया है। सुबह Telegram पे अगर किसी ने देखा हो तो शायद वीडियो का लिंक आया हुआ था, मैंने डिलीट किया है क्योंकि इस टाइम पे ना भैया मेरे को कुछ और डालना है Telegram पे, तो आर्टिकलशिप मेरे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैंने सुबह वो एक पोस्ट डिलीट किया है। हम भी Telegram पे डालते रहते हैं जैसे ही कोई वैकेंसी कहीं पे भी आती है, तो आपको पता चल जाएगा उस चीज के बारे
हाँ, वहाँ पे मेल आईडी होती है, आप वहाँ पे मेल कर दो या फिर जिस कंसर्न पर्सन ने वो लिंक्डइन पे पोस्ट डाला है उनको रीच आउट कर लो कि वो आपको बता दे कि आगे क्या।
में। वंशिका की एक क्वेरी है, those who already given group 1 in November 23, ठीक है, उनका एडवांस अकाउंट अब एग्जेम्प्ट है न्यू स्कीम में, और many AS are not covered in their syllabus, तो उनको इंटरव्यू के लिए क्या वो एएस करके जाने चाहिए?
सर एएस की नॉलेज तो सारे होने चाहिए, चाहे
100%। इसका आंसर बेटा मैं भी दे देता हूँ, सामने इंटरव्यूअर को नहीं पता कौन सा ओल्ड कोर्स था कौन सा न्यू कोर्स है, तो आपने 100% सारे एएस, इवन मैं तो किसकी बात कर रहा था, इंड एएस, तो आप एएस के बारे में पूछ रहे हो, हम आपको इंड एएस करने के लिए बोल रहे हैं। हाँ जी,
सर इंटरव्यूअर को कोई आइडिया नहीं है हमने कौन से एएस पढ़े हैं कौन से नहीं पढ़े हैं, जो हमारे सिलेबस में नहीं है ना वो भी पूछे जाते हैं।
वो भी पूछ लेते हैं वो। हाँ जी बेटा, मैं इनकी क्वेरी रिपीट करूंगा पहले, इनकी अच्छी क्वेरी है। ये कह रही हैं सर हमारी ग्रुप 1 की क्लासेस अब खत्म होने वाली है, ग्रुप 2 की क्लासेस स्टार्ट हो गई है, 6 टू 7 आवर क्लासेस में निकल जाते हैं, उसके बाद एक माइंड पे प्रेशर आ जाता है कि ग्रुप 1 का रिवीजन हो नहीं रहा है, ग्रुप 2 का सिलेबस बढ़ता जा रहा है, तो इस वाली सिचुएशन में कैसे मैनेज करें? तुम आंसर दे पाओगे इसका कुछ?
तो जब मैंने फर्स्ट टाइम बोथ ग्रुप की तैयारी की थी ना, तब मैंने फर्स्ट ग्रुप जब अपना ख़त्म कर लिया था एंड सेकंड ग्रुप जब शुरू किया था, तब मैं ये करता था कि जो क्लासेस हैं मेरी मेरी क्लासेस सारी ऑनलाइन थी, तो मेरे को सात घंटे नहीं लगते थे क्लासेस लेने में, मेरा चार पाँच घंटे में ख़त्म हो जाता था सब कुछ। देन उसके बाद मैं दो घंटे दे देता था उन चीज़ों को जो आज दिन में पढ़ा है ग्रुप टू में, और उसके बाद बाकी जितना टाइम दे सकते हो ग्रुप वन को दे दो। अगर ग्रुप वन को रिवाइज नहीं किया, ये सोचो कि ग्रुप टू के बाद करेंगे, तो ग्रुप वन भी रह जाएगा, ग्रुप टू भी रह जाएगा।
कुल मिला के क्या बोलना चाह रहे हैं यहाँ पे आपको कि आप ना अपना टाइम मैनेजमेंट कर लो भाई। आप एक्स 2 बजे फ्री हो रहे हो, दोपहर में 5 बजे फ्री हो रहे हो, उसके बाद आप एक प्रॉपर रेस्ट कर कर आपने ग्रुप 1 को 2-3 घंटे देने ही देने हैं, ठीक है। 2-3 घंटे दे दो आप, एक एक सब्जेक्ट करके प्रिपेयर कर लो, और फिर जो आप दिन में पढ़कर आए हो वो आपको वो भी रिवाइज करना है। फिर सर ऐसे तो हमारी कोई जिंदगी नहीं रहेगी, तो मैं कब कह रहा हूं रहेगी। अगले 9-10 महीने जब भी आपका एग्जाम है, मई में है तो मान लो 5-6 महीने, नवंबर में है तो whatever, you have to sacrifice.
आपको अपना डे प्लान करना पड़ेगा। यार नौ दस महीने ही तो हैं, या मई में जिनका एग्जाम है उनके लिए तो कितने मंथ हैं, फाइव मंथ्स। कुछ अचीव करने के लिए इतना तो करना पड़ेगा, हाँ या ना? बिल्कुल, हाँ जी,
सर जितनी चीजें छोड़ी जा सकती है ना, सैक्रिफाइसेस कर सकते हो कर लो। अगर मेरे से पूछोगे is it worth it, it is definitely worth it.
कर लो,
अभी तुम जितने सैक्रिफाइस करने कर लो।
लिख लो भाई ये बात, लिख लो ये बात। मैं बोलूंगा तो ना समझ आए, अपने जैसा सामने लड़का देख के तुम समझ जाओ भाई वो भी तो अच्छी।
जब आर्टिकलशिप बिग फोर में लगती है ना, तब सब लगता है कि सब जो था ना वो सब वर्थ इट था।
सुनो ये चीज सुनो तुम भाई, यार छोटा तू मेरा, क्या बोला इसने, जितना भी सेक्रीफाइस करना पड़े अभी, क्योंकि ये क्या है, वर्थ इट है।
कर लो।
ध्यान रखना ये बात, ये छोटी छोटी बातें, सिंगल सिंगल पॉइंटर आप लगा के ना अपने दीवार पे भी रख सकते हो रूम में, क्योंकि ये बातें निकल जाती हैं। नो Social Media, पहला पॉइंट, सेक्रीफाइस वर्थ इट, ठीक है। ग्रुप वन का revision yes two three hours, group two का रिवीजन यस टू थ्री आवर्स, करना पड़ेगा ये। कैसे करना है वो you have to identify, you have to manage. हाँ जी
सर अगर रैंक होल्डर्स कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते? ट्राई तो कर ही सकते हैं ना।
बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। हाँ जी, आ, एक जानवी सिंह की क्वेरी है, हर्ष, आपने सारे सब्जेक्ट की क्लासेस ली थी या कोई छोड़ दिया था?
मैंने सारे सब्जेक्ट की क्लासेस
सारे सब्जेक्ट की क्लासेस ली थी भाई साहब। अगर हम बोथ ग्रुप दे रहे हैं, आईटीओसी रिजल्ट के बाद करनी चाहिए या एग्जाम के बाद? एग्जाम के बाद कर लो, इसमें क्या है।
एग्जाम के बाद ही करनी है। आईटीओसी के लिए अगर तुम ये सोचो रिजल्ट के बाद आईटीओसी करेंगे ना, तब तक सारी वैकेंसीज खत्म, सारी की सारी वैकेंसीज रिजल्ट के बाद आती हैं।
हाँ तो ये भी लिख लो भाई, ये आपके लिए आईटीओसी जो है वो एग्जाम के बाद करनी है। आप रेगुलर कॉलेज के साथ इंटर नहीं मैनेज होगा, आप कॉलेज मैनेज करो आप। शुभम, शुभम की क्वेरी का रिप्लाई मैं कर रहा हूं। अगर आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस मेरा वीक है, सही नहीं है, तो सीए क्वालिफिकेशन के बाद दिक्कत आएगी? आएगी। स्टार्टिंग के एक दो साल आपको थोड़ी दिक्कत आएगी, फिर आप वापस से उसी रेस में उनके बराबर आ जाओगे जो बाकी लोग हैं। तो एक दो साल का इंपैक्ट होता है। आपकी गर्लफ्रेंड है हर्ष? बताओ।
नहीं है सर, नहीं है, गर्लफ्रेंड नहीं।
नहीं है? हाँ जी नहीं है, नंबर मैं भिजवा दूंगा। Himanshu, how you manage family friends and girlfriends while, अच्छा इसकी भी सेम क्वेरी है, दोनों जगह सेम क्वेरी है, इधर भी गर्लफ्रेंड पूछ रहा है, इधर भी गर्लफ्रेंड पूछ रहा है। बताओ भाई, तो गर्लफ्रेंड तो हट गई, ठीक है, family, family friends, parties, relations, मतलब
सर सैटरडे संडे कर लो, जो तुम्हें जाना है, थोड़ा बहुत इधर उधर जाना है कर लो,
अदरवाइज नहीं, राइट? अदरवाइज नहीं, राइट?
अदरवाइज नहीं। आप
तुम्हारे कोई कॉलेज एग्जाम वगैरह आए थे एग्जाम के आसपास, एग्जाम से पहले?
सर मेरे जो मैंने जहाँ से बीकॉम की है ना, वो हम आईसीआई का इग्नू के साथ टाई अप था, तो हमारा ये था कि आप अपना फाउंडेशन और इंटर क्लियर करो, उसके बाद पेपर देना, और एक साल के पेपर दो और डिग्री ले लो।
तो आप भी क्या कर सकते हो, उस आईसीआई का ना एक, एक मेमोरेंडम साइंड है इग्नू वगैरह के साथ, तो आप देख लो, इंटर के बाद आपको वो डिग्री मिल जाती है ग्रेजुएशन की, ठीक है।
मेमोरेंडम साइन हुआ है इग्नू के साथ।
नर्वसनेस बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एग्जाम से पहले नर्वसनेस या प्रिपरेशन के टाइम पे नर्वसनेस, कभी डाउन फील होना, कभी ऐसा लगना यार मुझसे नहीं हो रहा है, मतलब ऐसा कभी फीलिंग आया था?
सर डेफिनेटली आता था, एग्जाम से पहले भी आता था, जिस दिन एग्जाम लिखने जा रहे हैं उस दिन भी लगता था कि शायद कुछ रह गया, अभी और टाइम मिल जाता, इंटरव्यू से पहले भी लगता था। बट जब हम गो थ्रू कर लेते हैं ना उस चीज को, तब लगता है कि नहीं, हमारी जो प्रिपरेशन थी वो सफिशिएंट थी। एग्जाम के बाद बस ये नहीं लगना चाहिए कि थोड़ा सा मैं और बेटर कर सकता था। अभी जितनी मेहनत कर सकते हो ना कर लो।
एक लाइन लिख लो, ट्रू टू योरसेल्फ, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल रहा हूँ, ऑनेस्ट टू योरसेल्फ। इसका मतलब ये है कि आपको जितनी मेहनत करनी है ना भाई, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपके पास ना ये तीन चीजें हो एग्जाम के बाद। मैं तुमसे पूछूं एग्जाम हो गया आपका कि बेटा आपने टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट की थी? नहीं सर वो तो नहीं की। बेटा वो दो तीन क्वेश्चन डेली राइटिंग प्रैक्टिस करनी थी। नहीं सर बहुत ग्रुप की क्लासेस थी सर, बिल्कुल भी नहीं हो पाया। अच्छा तीन बार AUDIT रिवाइज किया, सर कैसी बातें करते हो? बेटा वो मैंने कुछ समरीज बनवाई थी, कुछ चार्ट्स बनवा के दिए थे आपको, वो आपने बनाए? नहीं बुक से पढ़ लिया सर। सब में तो आप नहीं नहीं बोल रहे हो, तो फिर रिजल्ट क्या आएगा? तो आपने अपने आप को हमेशा अपने आप को ना कंप्लीट रखना है। कुछ पेंडिंग करके जाओगे आपके साथ पेंडिंग होगा। हाँ जी,
सर ये ना रियलाइज हो जाता है पेपर देने के बाद, पता चल जाता
हंड्रेड परसेंट हो जाता है, हंड्रेड परसेंट हो जाता है। एक स्टूडेंट कह रहा है सर मेरे को ये प्रॉब्लम आ रही है, मेरा बैकलॉग कवर करने में स्ट्रेस है और आगे का भी करना है, तो कैसे मैनेज करें? अमन,
है। बैकलॉग सबसे पहले क्लियर करो।
बैकलॉग कर लो, बाकी का होल्ड पे डाल लो, आगे का नया मत करो, पहले बैकलॉग क्लियर कर लो, ताकि आप एक स्ट्रेस फ्री माइंड से आगे की पढ़ाई करोगे। ठीक है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए आ रही है। I am हो I am hoping कि आपका फर्स्ट ग्रुप चल रहा है, राइट? मोस्टली स्टूडेंट टैक्स भी चल रहा होगा। तो अभी जो आपको AUDIT के जो टैक्स के जो फिफ्टीन सिक्सटीन डेज लग रहे हैं, कोशिश करो उन पंद्रह सोलह दिन में ना जितना रिवीजन आपको करना है, तभी तो आप AUDIT को टाइम दे पाओगे, पीछे का कवर होगा तो वो आप कर लो। तो जब आप मेरे साथ दोबारा स्टार्ट करो ना जर्नी, और वो हमारी चलेगी अब फास्ट पेस पे, तो तब ना आपके माइंड में ये नहीं होना चाहिए कि मेरा ग्रुप वन का ये पेंडिंग चल रहा है, ग्रुप टू का वो। तो अभी जो बीस दिन आपके पास है, प्लीज अपने आप को थोड़ा सा एक्स्ट्रा पुश करके अपने ग्रुप वन का बैकलॉग, ग्रुप वन के लेक्चर्स जो भी आपको कंप्लीट करने कर लो, ताकि आप एक फ्री माइंड के साथ ग्रुप टू की तैयारी स्टार्ट कर सको। हाँ जी, it is fine to opt for group two first then group one. Yogita Jain, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, ध्यान से सुनिएगा। अगर आप ग्रुप वन देते हैं तो भी उसकी कोई वैल्यू नहीं है, अगर आप सिर्फ ग्रुप टू देते हो तो भी उसकी कोई वैल्यू नहीं है।
आप दोनों में से कोई भी दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे पहले ग्रुप टू दे दो पास कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ग्रुप वन दे दो पास कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आर्टिकलशिप तो आपको कब मिलनी है, दोनों ग्रुप के बाद ही मिलनी है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता इन सब चीजों से। अगर आपको लगता है कि आप एक एक करके दोगे और छह महीना एक्स्ट्रा आप देने वाले हो, इट्स योर चॉइस, बट ये गलत डिसीजन होगा। अगर मुझे बोलना हो आज, इसका केस अलग था, इसके केस में एक ग्रुप के बाद आर्टिकलशिप अलाउड थी। अगर आज मैं बोलूंगा तो मैं बोलूंगा अटेम्प्ट स्किप कर दो भाई, अटेम्प्ट ही आप जब भी दो बोथ ग्रुप दो, क्योंकि आपको नहीं पता आपके किस पेपर में 40, 45, 48 आने वाले हैं और किस ग्रुप में आपके 60, 58, 57 आने वाले हैं, तो आपके दोनों ग्रुप क्लियर हो जाएंगे। और रैंक भी तो तभी आएगी जब दोनों ग्रुप करोगे। हाँ जी, फाउंडेशन के मार्क्स मैटर करते हैं।
इम्पैक्ट पड़ता है फाउंडेशन के मार्क्स का, ऑल्दो सामने से पूछा नहीं जाता, बट जब रिज्यूमे पे लिखे होते हैं ना वो फाउंडेशन के मार्क्स, हर इंटरव्यूअर उसको पढ़ेगा। मेरे 340 मार्क्स थे फाउंडेशन में और मेरे को लगता है उनकी वैल्यू थी
देखो बात समझो, एज ए इंटरव्यूअर भी बता देता हूं, ये एज ए कैंडिडेट बता रहा है, एज ए इंटरव्यूअर बता देता हूं। अगर रिज्यूम पे फाउंडेशन में 280, 290 लिखे हुए हैं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे 240 वाला भी उतना ही सही लग रहा है। रिज्यूम में एक्सेप्शनली लिखा हुआ है 360 या 85% या 80%, तो एक ये अब बिल्कुल ही एक्सेप्शनल हाई मार्क्स हो गए। हाँ या ना? देखो सीए में ना दो ही चीज की वैल्यू है, या तो रैंक या पास। अब पास में आपके 70 है, 58 है, मैटर नहीं करता। ऐसे ही इसके कितने मार्क्स बताए तुमने फाउंडेशन में?
340, 85।
आई थिंक ये रैंक वाले मार्क्स हो गए, एक्सेप्शनली अच्छे मार्क्स हो गए। तो 340 पे ऑब्वियसली नजर जाएगी किसी की भी, आउट ऑफ 400 बाई 340 है तो वो वैल्यू कर गए। अगर आपके 280 हैं, 270 हैं तो ठीक है, दैट इज फाइन। मतलब 220 वाले को स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है कि 280 वाला मेरे से आगे निकल जाए ना भाई, फाउंडेशन की वैल्यू कोई नहीं है। फाउंडेशन आपको इंटर में लाने के लिए हेल्प करता है, हेल्प हो गई। हाँ, 340, 350, 380, 390, 400 है तो वो एक वैल्यू इंपैक्ट करता है। हाँ जी, अगली क्वेरी। हाँ जी, आपको कुछ पूछना है कहीं से भी? हाँ जी, हाँ, लो फील करते हैं पढ़ाई में तो क्या करना चाहिए? क्या ब्रेक लेके बाउंस बैक करना चाहिए?
ऐसे नहीं कि ब्रेक ले लिया एक हफ्ते का, कभी-कभी ऐसा होता था पढ़ने का मन नहीं है, चलो दिन में 8 की जगह 2 पढ़ लिए, 3 पढ़ लिए, पर पढ़ लो जरूर, ये टाइम वापस नहीं आएगा। तुम्हें एंड में लगेगा टाइम कम पड़ रहा है और फिर लगता है कि उस टाइम पे पढ़ लेते। डेली बेसिस पे पढ़ लो, लग रहा है एक दिन का ब्रेक तो एक दिन का ले लो, पर इससे ज्यादा मत करो। मैं तो कहूंगा डेली बेसिस पे पढ़ लो, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम चल रही है इधर पर्सनल लाइफ में या कुछ भी, बट पढ़ लो।
ठीक है जी, छोटा ब्रेक ले सकते हो बेसिकली। एनी अदर क्वेरी?
रिज्यूमे में ऐसा क्या डालना चाहिए कि जिससे सामने वाले की नजर पड़े? देखिए वो डिपेंड करता है आपका पूरा बैकग्राउंड, आप बना नहीं सकते उसे पूरा बैकग्राउंड। मैं बताता हूं मैं किन को इंटरव्यू पे बुलाता था। एक बच्चे ने लिखा हुआ था ट्रेवल्ड 15 कंट्रीज, मैंने कुछ नहीं देखा उसका, मैंने उसको इंटरव्यू पे बुला लिया। और इंटरव्यू में पता है मैं क्या पूछ रहा हूं, भाई तूने सिंगापुर में क्या क्या देखा था बता, तू क्या करने गया था वहां पे, क्या एक्सप्लोर किया, क्या था उस कंट्री में स्पेसिफिक। उसने भाई मेरे को बढ़िया मजे से सब बताया, मैंने कहा सेलेक्टेड। वो ऑलरेडी पास है यार इंटर, उसकी टेक्निकल नॉलेज चेक करने, वो बंदा कितना ओपन है, कितना काम करना चाह रहा है, कितना मेरे को पता था मेरी फर्म में सही काम कर लेगा, मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो आपके इंटरव्यू में, आपके रिज्यूम में जो चीजें आपकी लाइफ की है ना, वो हर एक चीज मैटर करती है। अब आपने कुछ किया ही नहीं आज तक, स्कूल में आपने पार्टिसिपेट नहीं किया, फाउंडेशन में आपने अच्छे नंबर नहीं लेकर आए, ग्रुप वन ग्रुप टू जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं, सिर्फ मैं वही बोल रहा हूँ, ग्रुप वन ग्रुप टू आपने सिंगल सिंगल करके दिया है। तो आपको एक ऐसी चीज बताओ जिसकी वजह से मैं आपको बुलाऊं, कोई नहीं है। तो सबसे पहले तो क्या देखेगा एचआर, बहुत ग्रुप, उसके बाद डेफिनेटली आपकी एक्टिविटीज पे नजर जाती है, आपकी एक्टिविटी पे नजर जाती है। अगर कोई बच-, कोई भी कैंडिडेट लिखता है, जैसे एक मेरे को याद है, एक ने लिखा हुआ था स्विमर नेशनल लेवल के, हमने बुलाया उसको। एक ने लिखा हुआ था मैं नेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे क्रिकेट खेलता हूँ, बुलाया भाई को कि हमारी ईवाई की क्रिकेट टीम में खेलेगा, आया ना। तो आप हर चीज मैटर करती है भाई, कॉपी पेस्ट मैटर नहीं करता कि भाई का रिज्यूम था मैंने पेस्ट कर दिया, वहां बोल ही नहीं पाओगे आप। और कोई क्वेरी? कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी दूसरी स्ट्रीम से हो, साइंस वगैरह से ना, कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ जी, निमोनिक्स बनाए थे तुमने, वो पूछ रहे हैं AUDIT में या बाकी सब सब्जेक्ट में?
नहीं सर।
निमोनिक्स, निमोनिक्स वही होते हैं ना, जैसे सिवोप एक निमोनिक है, तो क्या तुमने निमोनिक्स बनाए?
नहीं सर, मैंने किसी सब्जेक्ट में कोई निमोनिक्स का यूज नहीं।
अच्छा जी, आपका अपना स्टाइल, अगर आपको लगता है कि आपको जरूरत है, मेरा क्या व्यू है इस पे, अगर आपको लगता है भाई मुझे तो बहुत जरूरत है तो आप बना लेना, अदरवाइज हमेशा फ्लो को समझने की कोशिश करना। जैसे आज हमने एक क्वेश्चन किया, कौन सा, मिसलीडिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो अगर आपको फ्लो याद है तो आपको निमोनिक क्या था वो आंसर जरा बताना। फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीडिंग नहीं होंगे, क्या चेक करोगे? जनरल एंट्री से फाइनेंशियल सही बनाओ। फिर दूसरा पॉइंट, जनरल एंट्री के साथ एविडेंसेस हो। तीसरा पॉइंट, जनरल एंट्री कोई भी मिस ना हो। फोर्थ पॉइंट, रेगुलेशन और पॉलिसीज कंसिस्टेंटली अप्लाई हो। फिफ्थ पॉइंट, ट्रू एंड, तो देखो या तो आप फ्लो से याद कर लो, जो कि मेरा एक पैटर्न है, आपको पता होना चाहिए कि फ्लो क्या है। अब कुछ बच्चे होते हैं वो जे या जे, पता नहीं वो कैसे बनाते हैं, वो बना लेते हैं और कहते हैं सुपरमैन।
मैंने कहा सुपरमैन, कह रहे ये आंसर है सर एस, ये <laughs> मैंने ये अपना स्टाइल है, ठीक है। हाँ जी, कोई और दूसरी क्वेरी? फिर मेरे को लगता है ये सौ निमोनिक हो जाएंगे, फिर इनके लिए क्या निमोनिक बनाओ? हाँ जी, कोई कुछ और पूछेगा? बताओ भाइयों। हाँ जी, ये बहुत अच्छी क्वेरी है, चलो तुम बताओ। एग्जाम मेरा जून में है, कितने मंथ पहले लेक्चर एटलीस्ट कंप्लीट हो जाने चाहिए? Four? Single group, single group तो मैं बता देता हूं, महीना डेढ़ महीना।
सर एक्चुअली भी सिंगल ग्रुप में ना और जल्दी खत्म हो जाना चाहिए, कितनी ही क्लासेस हैं
तो, तो सिंगल ग्रुप में फिर हाँ सिंगल तो खत्म हो गया ना आपका, तो बस बोथ ग्रुप कितने पहले खत्म हो जाने चाहिए?
सर। एटलीस्ट मेरे ख्याल से साढ़े तीन चार महीने चाहिए बोथ ग्रुप को अगर ढंग से रिवाइज कर।
आठ में से छह पेपर कर दे, अब छह पेपर हो गए ना।
तीन महीने कह लो सर, आधा महीना।
हाँ पहले मैं बोलता था फोर मंथ्स, लेकिन अभी मुझे लगता है क्योंकि दो मेजर सब्जेक्ट हटा दिया आपके, समझो बात। ई I S S M ना एक कहने को वो सब्जेक्ट नॉर्मल था, लेकिन एक्चुअली एक टेंशन वाला पेपर था। दूसरा एडवांस अकाउंट, अभी फालतू की चीजें हटा के मर्ज कर दिया, तो दो मेन सब्जेक्ट चले गए, मतलब थर्टी डेज का काम चला गया। तो जहां फोर मंथ्स चाहिए होते थे, now today if you will have three months in your hand, more than sufficient है। थ्री मंथ्स ज्यादा है तो मतलब बहुत अच्छी बात है। हाँ जी, और कुछ? नहीं नहीं, फिक्स होता है, स्टाइफंड फिक्स होती है, बिग फोर की सैलरी फिक्स होती है। हाँ सुनिएगा, ये एक अच्छा क्वेश्चन पूछा है, क्या स्टाइफंड पे नेगोशिएशन की थी? बिग फोर में अच्छी बात यह है फिक्स होता है, ये बुरी बात भी है और ये अच्छी बात भी है, क्योंकि बिग फोर में साली सैलरी भी फिक्स होती है कि अगर आप सीए बनकर आए इन हाउस हो तो आपको ग्यारह लाख ही मिलेंगे। अरे भाई मैं रैंक होल्डर हूं, ये नॉर्मल सीए है तो भी ग्यारह लाख मिलेंगे, अगर वो भी उसी फर्म से आर्टिकल है तो। तो आपके पास ना बिग फोर सिर्फ समझो आर्टिकलशिप के लिए है, क्योंकि अगर आपने बिग फोर से आर्टिकलशिप कर ली ना तो चांसेस हैं कि आप सीए बनने के बाद वहां, अब शुभम को पैकेज मिला है तीस लाख रुपए का, उसने पार्टनर को कहा आप तीस दे दो मैं रुक जाऊंगा, उसने कहा भाई हम तो ग्यारह ही दे पाएंगे। क्यों? क्योंकि फर्म की पॉलिसी है। क्या फर्म को तीस दे देने चाहिए? नहीं। बताओ क्यों? क्योंकि बिग फोर के लिए तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की लाइन लगी हुई है। भाई जितने भी मीडियोकर सीए फर्म से काम करेंगे वो कहां जाना चाहेंगे? तो ऐसा तो है नहीं कि सुपर काम करना है कि कोई एक्सी बंदा करेगा वाई नहीं कर सकता। हमारा काम तो ऐसा है कि अगर आपने सीख रखा है कोई भी कर लेगा। तो इसलिए बिग फोर के आर्टिकल्स जनरली सीए बनने के बाद बिग फोर में काम नहीं करते, तो पैकेज फिक्स होते हैं यार। हाँ जी, कोई और क्वेरी?
हाँ चेंज होते रहते हैं, स्टाइपेंड चेंज होते रहते हैं। और कोई क्वेरी पूछनी है बेटा आप लोगों को? एग्जाम से पहले देखो इतनी अच्छी क्वेरीज पूछो ना यार, एग्जाम से पहले कितने टेस्ट पेपर लिख के देखे थे? दो तो मैंने चेक किए थे शायद तेरे।
AUDIT के मैंने तीन लिखे थे, दो आपसे करवाए थे, एक खुद किया था चेक।
हाँ ठीक है।
एंड ई आई एस छोड़ के मैंने हर सब्जेक्ट में तीन चार पेपर लिखे हैं।
देखो मैं आपको बताऊं बात, क्लास में आज भी 400 बच्चे हैं, इसकी क्लास में भी 300 स्टूडेंट थे। मैंने टेस्ट पेपर उस क्लास में पहले बोल दिया था हम चेक नहीं करेंगे, पेपर देंगे, आंसर देंगे, खुद से चेक करना। लेकिन मैंने अपनी क्लास के 25 से 30 बच्चों के इसके बैच के भी पेपर खुद चेक किए थे कि भाई तुम्हारे पेपर में क्यों किए थे, क्योंकि मुझे पता है भाई इसने नहीं पढ़ना, इसने प्रूव कर दिया क्लास में अगले 60 दिन में कि सर मैं तो अपना देख लूंगा, मेरे को तो हुर हुर करने में मजा आ रहा है, मैं जब पास होऊंगा हो जाऊंगा, तो मैं इसके लिए सीरियस होऊंगा। लेकिन मान लो भाई जो है वो बड़ा सीरियस है, मेरे से क्लास के आखिरी में आके अच्छी क्वेरीज पूछ रहा है, लाइव स्टूडेंट का कोई स्टूडेंट मेरे से बहुत अच्छे से कनेक्ट है, अच्छे क्वेश्चंस पूछ रहा है, तो मेरा भी इंटरेस्ट बनेगा ना कि यार मैं स्टूडेंट को थोड़ा वॉच आउट करूं कि सही जा रहा है क्या। एक लड़की है, अब उसका नाम लेना चाहिए नहीं मुझे नहीं पता, आ, ले ले नाम, अभी उसका एग्जाम है, जनरली एग्जाम से पहले स्टूडेंट के नाम नहीं लेने चाहिए, पता नहीं उनका आउट परफॉर्मेंस कैसा रहे, तो वो कभी कभी फिर स्टूडेंट उससे नेगेटिव भी हो सकता है। मैं नाम नहीं ले रहा हूँ बट अभी बता देता हूँ, अग्रवाल है, श्री राम कॉलेज से है, ठीक है, पिछले फेस टू फेस बैच में थी, उसका एग्जाम था इस बार, मैंने कहा नहीं देना। कह रहे सर कैसी बातें कर रहे हो, मैंने कहा नहीं देना, you are not ready for the exam, क्योंकि तुम कहाँ से हो, श्री राम से, तो तुमने ये सोच के कि मैं श्री राम से हूं कुछ चीजें छोड़ दी हैं जो कि करनी चाहिए। वो रैंक का प्लान ही नहीं कर रही थी, बहुत ग्रुप, बहुत ग्रुप निकल जाते उसके। अब एक ऐसी लड़की जिसके ट्वेल्थ में हंड्रेड बाई हंड्रेड है, फाउंडेशन में थ्री फोर हंड्रेड में से थ्री सेवेंटी है, वो रैंक वन नहीं लाएगी तो कौन लाएगा? सोच के बताओ। अगर वो ही नहीं दौड़ेगी, सोचो ना, मैं वही तो कह रहा हूं, रैंक के लिए लोग दौड़ ही नहीं रहे, तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है, जो बच्चे एवरेज है ना वो रैंक स्कोर कर सकते हैं। इसीलिए मैं बार बार आपको रैंक के लिए मोटिवेट करता हूं। मैंने कहा नहीं तुम एग्जाम नहीं दे रही हो, ये चीजें पेंडिंग है, ये तुम्हारा प्लान है, इसके हिसाब से पढ़ाई करो। और and I want to see कौन सी रैंक। अब ऐसे चार बच्चे हैं जिनसे मैंने ये सेम बात बोली है, I want to see rank one, क्योंकि चारों डिजर्विंग है यार पिछले बैच में। अब चारों को नहीं पता कि सर हमारा कंपटीशन करवा रहे हैं, तो ऐसा है, वो हमें पता चल जाता है क्लास में कि आप में से भी कौन बच्चा रैंक लेकर आएगा, मुझे अगले 20 दिन बाद पता चल जाएगा, या कौन लेकर आ सकता है, मैं आपको बता दूंगा।
हाँ जी हर्ष, आ, कुछ क्लोज करना चाहोगे अपनी लाइफ से रिलेटेड, एक फाइनल दो मिनट का मैसेज सबके लिए, कुछ भी जो आपके दिल में है, जो आपकी लाइफ जैसी चल रही है, ऐसी लाइफ के लिए, या आप रिकमेंड करते हो लोगों को कि भाई मेहनत के लिए बेसिकली, मैं तो यही
सर मैं तो इसको क्लोज ऐसे ही करूंगा कि मैं कुछ पॉइंट्स बता रहा हूँ, उनको ध्यान जरूर रखना, ये तुम्हारी इंटर की जर्नी में बहुत काम आएंगी। रिवीजन बहुत मैटर करती है, ठीक है, राइटिंग प्रैक्टिस बहुत मैटर करती है, एंड पेपर के टाइम पे उस चीज़ को ऐसे रिवाइज करना कि तुम डेढ़ दिन में वो सारा का सारा सिलेबस कवर कर पा रहे हो, ये वाली रिवीजन भी बहुत मैटर करती है।
लिख लें।
हमें लगता है पेपर की रिवीजन की टाइम हम पेपर की रिवीजन देख लेंगे, जैसे तैसे करके दो दिन में सब कर लेंगे, बट नहीं हो पाता, उसके लिए भी पहले प्लान करके चलना पड़ता है। एंड अभी जितनी कर सकते हो ना मेहनत कर लो, उसके बाद ये फील नहीं आनी चाहिए कि अगर और मेहनत करता तो शायद और बेटर मार्क्स आ जाते। जैसे सर बता रहे हैं ना कि उस लड़की के फाउंडेशन में इतने मार्क्स थे एंड देन उसके ट्वेल्थ में उसके हंड्रेड थे। मेरे ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड थे एंड अकाउंट्स में नाइन्टी नाइन थे, एंड उसके बाद फाउंडेशन में थ्री फोर्टी थे। मैंने जिन टीचर से फाउंडेशन पढ़ा था वो सब मेरे को कहते थे तेरे को ए I R one लानी है। ये चीज़ ना मेरे दिल में रह गई हमेशा कि मैं इंटर में ना रैंक नहीं ला पाया, मैंने गलती करी बोथ ग्रुप ना देखे। तो अभी जितना कर सकते हो ना कर लो, बाद में ये
और आज ही बता रहा हूँ फाइनल में रैंक आएगी इसकी, मैं तैयार करूंगा इसको, चाहिए खुद को करे या ना करे,
एंड जो अभी सारे टीचर्स बता रहे हैं ना सबकी चीजें फॉलो कर लो। एंड जो जो जैसे जैसे गाइड कर रहा है, अगर वो कह रहे हैं उनकी बुक से पढ़ने तो उनकी बुक से पढ़ो, स्टडी मटेरियल का ध्यान देना है, साथ में स्टडी मटेरियल से कंपेयर कर लो। मैं मेरे को सभी टीचर्स कहते थे कि हमारी बुक कर ले सफिशिएंट है, बट एक बार ना स्टडी मटेरियल से मैच करके देखना हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो तुम खुद देख लो, अगर कुछ रह रहा है तो उसको भी कवर कर लो।
बिल्कुल करना चाहिए।
स्टडी मैट को अच्छे से कवर करके जाना है, रिवीजन करनी है, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, सारे के सारे पेपर लिख के देखने हैं। मैंने कुछ सब्जेक्ट्स में दस पेपर हाथ से सॉल्व करके देखे हैं क्योंकि मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था कि मैं डीटी में अच्छा कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। मैंने AUDIT में सर के पास मैं क्वेश्चन पेपर्स लेके आता था, सर इसका आंसर
हाँ ये ये तो मैं भूल ही गया, ये जो टॉपिक मैं करवाता था ना, ये इसीलिए मैं इंप्रेस हो गया। ये मेरे पास आता था, सर इस वाले क्वेश्चन, मैंने कहा तूने ये कर लिया? कह रहा है हाँ सर। मैं कहता था बाकी साले नालायक मेरा होमवर्क नहीं कर रहे, तू होमवर्क के साथ साथ ये भी कर रहा है। भाई अब दिल आएगा नहीं आएगा आप बताओ। ये एडवांस अगली क्लास में मुझसे आके वो क्वेश्चन पूछ रहा है भाई एग्जाम का, मतलब ऑब्वियसली मैं इंप्रेस हो जाऊंगा यार, कोई भी हो।
पास्ट ईयर के जितने पेपर्स हैं उनके मैं क्वेश्चंस देख लेता था। अगर मेरे को लगता था सर ने जो आंसर बताया और जो इसमें आंसर अलग है तो सर से मैं आके बात करता था कि इसमें ऐसा क्यों हो रहा है।
पेपर मैंने ऊपर ऊपर से बहुत सारे देखे थे, 10-15 पेपर मैंने हाथ से लिख के देखे थे, टाइम बाउंड होके 3-4 पेपर लिखे थे। पेपर अच्छे से लिख लो, अच्छी राइटिंग प्रैक्टिस कर लो, रिवीजन्स कर लो, जो सर बता रहे हैं वो चीज़। अच्छा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो तुम्हें लग रहा है ना स्टैट AUDIT में सबसे ज्यादा वैकेंसीज होती हैं, स्टैट AUDIT के इंटरव्यू कैसे क्लियर करेंगे, मैं बता रहा हूँ स्टैट AUDIT के इंटरव्यूज इनकी प्रैक्टिकल एक्सपोजर से क्लियर हो जाएंगे।
ये मैंने क्लास वन में बोल दिया था ना आपको कि आपका आर्टिकलशिप का इंटरव्यू हंड्रेड परसेंट मेरी क्लास के बाद आपका क्रैक हो जाएगा, इस चीज की टेंशन मत लेना, बस आप इंटरव्यू तक पहुंचने की कोशिश करना।
AUDIT में ऐसा कोई सब्जेक्ट, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा इंटरव्यूअर की तरफ से जो प्रैक्टिकल एक्सपोजर से रिलेटेड है और तुम्हें नहीं आता, वो सब क्लियर करो, सर क्लियर करा देंगे। सारे एक्सपीरियंसेस को ध्यान से सुनना, क्लियर हो जाएगा इंटरव्यू। पर अभी मेहनत कर लो अच्छे से।
मतलब कहानियां ध्यान से सुनना, कुल मिला के बात ऐसी है। ठीक है जी, चलो जी गाइस, आज के लिए इतना ही। Thank you Harsh for coming here.
All the best.
Bye bye guys, take care, keep enjoying AUDIT with Kapil. जय हिंद दोस्तों।